नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, हमारी जो एक सीरीज़ चल रही है जिसमें हम लोग रिलेशंस पे चर्चा कर रहे हैं अनेकों देशों के साथ, तो आज की जो सीरीज़ है, आज का जो विषय है, भारत Pakistan के संबंधों पर हम लोग शुरुआत कर रहे हैं। और भारत Pakistan के संबंधों की जब बात करें तो मैंने हमेशा एक बात कही है कि जब भी आप किसी देश को जानें या किसी देश के साथ हमारी फॉरेन पॉलिसी कैसी है, विदेश नीति कैसी है, संबंध कैसे हैं, तो उससे पहले थोड़ा जानें उस देश के बारे में, उस कंट्री के बारे में। जब तक हम उस देश के बारे में नहीं जानेंगे, उस कंट्री के साथ हमारा एक सही तरीके से नीति क्या होगी, कैसे पॉलिसी होनी चाहिए, कैसी पॉलिसी रही है, फ्यूचर में क्या पॉलिसी होनी चाहिए, आप उसको सही तरीके से बना नहीं पाएंगे, मेंटेन नहीं कर पाएंगे, उसको देख नहीं पाएंगे। तो मेरा हमेशा रहा है कि पहले उस देश के संदर्भ में उस देश की सामाजिक संरचना कैसी है, उस देश की इकोनॉमी कैसी है, उस देश का पॉलिटिकल कैसा स्ट्रक्चर है, कैसा रहा है, वो सारी बातें हमको देखनी होती है। लेकिन जब हम Pakistan के संदर्भ में बात करते हैं तो दोस्तों ये बड़ा ही एक दुर्भाग्य कहिए या कहें कि एक बहुत ही विकट सी स्थिति है कि भारत के संबंध केवल Pakistan के साथ देखें दुनिया में तो वैसे संबंध हैं जैसे 1947 में संबंध थे। कभी भी अगर संबंधों को सुधार करने का प्रयास भी हुआ, लेकिन तब भी क्या वो कभी सुधार हो ही नहीं पाया, बिल्डअप हो ही नहीं पाया। कोशिश की, चाहे हम लोग बात करें लाहौर की, हम लोग बस यात्रा की बात करें, अटल जी का जाना, उसके बाद फिर कारगिल होना, पहले ही बहुत सारे प्रयास हुए। तो दोस्तों ये भारत और Pakistan के रिलेशन कैसे रहे, उतार चढ़ाव वाले नहीं, यहाँ तो हमेशा क्या रहा, खटास ही खटास रही। हम चीन के साथ कह सकते हैं कि उतार चढ़ाव वाले रहे, लेकिन Pakistan के साथ स्थिति एक दो साल की बात भी नहीं, मतलब स्टार्टिंग से ही क्या हुआ कि आपके तनावपूर्ण संबंध रहे। तो ये तनावपूर्ण संबंध क्यों हैं और क्यों रहे, एक ऐसी दुश्मनी। कई थिंकर्स का, पॉलिटिकल स्कॉलर का कहना यह है कि ये एक ऐसी दुश्मनी है कि अगर मुद्दे सॉल्व आउट भी हो जाएं, चाहे सियाचिन का मुद्दा हो, चाहे आपका रन ऑफ कच्छ का मुद्दा हो, चाहे आपका Kashmir का मुद्दा हो, तमाम तरह के जितने भी इश्यूज हैं सॉर्ट आउट भी हो जाएं, यानी कि सोल्व भी हो जाएं, तब भी ये जो दुश्मनी है, तब भी ये दोनों देश के राइवल बने रहेंगे। ऐसा क्यों कहना है पॉलिटिकल स्कॉलर्स का, क्या कारण है, क्या रीजन है? Pakistan के बारे में यह भी कहा जाता है कि जब हम Pakistan के साथ संबंधों को देखते हैं, भारत के संबंधों को, तो ये कहा जाता है कि Pakistan का जो बिहेवियर है, जो व्यवहार है, वो अननेचुरल सा है, अप्राकृतिक सा है। जो यानी कि हम लोग India कितना भी प्रयास कर ले, लेकिन उधर से बदले में क्या हो रहा है कि स्थिति कभी भी बेटर नहीं हो पाती।
कई बार मैं देखता हूं कि कुछ लोग जब भारत के साथ में बात करते हैं कि भारत के साथ दो पड़ोसी Pakistan और चीन, इन दोनों की बात करते हैं, तो वो कई बार ये कहते हैं कि चीन ज़्यादा बड़ा दुश्मन है ना in the comparison of the Pakistan, कि Pakistan का क्या है, Pakistan का क्या है। जबकि मैं ये कहता हूं कि अगर आईआर की समझ हो, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की समझ हो, तो इस बात को अच्छे समझ जाएंगे कि चीन ठीक है, चीन ताकतवर है, हमारा एक प्रतिद्वंदी है, हमारे साथ एक अच्छे यानी कि तनाव को लेकर चलता है। लेकिन आप देखें चीन के साथ हमारे इकोनॉमिकल रिलेशंस हैं, लेकिन स्ट्रैटेजिक रिलेशन नहीं है। Pakistan के साथ ना तो हमारे स्ट्रैटेजिक रिलेशन, ना ही हमारे इकोनॉमिकल रिलेशन। और Pakistan के बारे में क्या है दोस्तों, तो Pakistan के बारे में कहा जाता है कि mad child with loaded gun, कि एक पागल बच्चा जो लोडेड गन के साथ में है, उस तरह का बिहेवियर किसका, Pakistan का है। तो मैं हमेशा ये मानता हूं, समझता हूं, और ये मैं कहता भी हूं, सभी को बोलता भी हूं कि अगर चीन और Pakistan में कंपेयर किया जाए, तुलना किया जाए, तो मेरे चिंता का विषय चीन ताकत के मामले में तो होता है, लेकिन जिसको कहते हैं ना एक मैड चाइल्ड, जो मैंने कहा कि कुछ भी कर सकता है, वो जो एक सेंस आती है, चिंता जो आती है, वो कहीं ना कहीं Pakistan से ज़्यादा आती है। ऐसा क्यों? तो दोस्तों मैं हमेशा कहता हूं कि पहले जानिए उस देश को समझते हैं, उस देश को जानिए। Pakistan के बारे में आज कई लोग पॉलिटिकल स्कॉलर ये कहते हैं कि Pakistan एक रोग स्टेट है, कोई बोलता है Pakistan एक पेरियार स्टेट है, कोई बोलता है Pakistan एक failed state है, यानी फेलियर स्टेट है, यानी बिल्कुल फेल हो चुका है, अपनी सोवरेंटी तक की Pakistan क्या नहीं कर पा रहा है, रक्षा नहीं कर पा रहा है। देखिए, भारत भी एक कॉलोनी बना था ब्रिटिश की, आज़ाद हुआ। आज़ाद होने के बाद आज आप देखें किस प्रकार से हमारे प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि हम आज़ाद तो 47 में हो गए थे, लेकिन एक कॉलोनियल जो माइंडसेट था उससे भी अपने आप को क्या करना है, बाहर करना है, बाहर होना है। और अभी आप जान ही रहे किस प्रकार के एक डॉक्यूमेंट्री आई, किस प्रकार की बातें हुई, लेकिन लगातार भारत का कोशिश क्या है कि जो उस माइंडसेट से बाहर निकलना है, वो नहीं बताएंगे, यानी कि ब्रिटिश नहीं बताएगा या कोई और कंट्री नहीं बताएगा कि हमको अपनी सोवरेंटी, अपने देश को कैसे लेके चलना है, या हमारे देश का सुप्रीम कोर्ट है, विधायिका है, आपका कार्यपालिका है, वो तय करेगी देश कैसे चलेगा कैसे नहीं चलेगा। लेकिन दो देश एक साथ आजाद हुए, भारत और Pakistan. लेकिन आप Pakistan को देखिए, Pakistan पहले कॉलोनी था ब्रिटिश की, और फिर क्या हुआ आपका, अमेरिका की एक तरह से कॉलोनी बना, और आज चाइना की तो एकदम कॉलोनी बन चुका है। देखें तो Pakistan को चीन ने क्या बना दिया, बिल्कुल फिजिकल भी कर दिया, यानी कि एक तरह से भौतिक, मतलब कहते हैं ना, मतलब कहेंगे एकदम भौगोलिक से जोड़ दिया सी पैक बनाकर, और चीन की कॉलोनी की तरह आज आपको देखिएगा Pakistan.
ऐसा क्यों हुआ, क्या कारण रहे? Pakistan का जन्म ही देखें, जब Pakistan बना तो Pakistan का जन्म ही कहा जाता है कि Pakistan का जो जन्म है वही अंतर्विरोध में हुआ। इजराइल के बाद अगर दुनिया में कोई देश है, कोई कंट्री है जो धर्म के आधार पर बना, वो Pakistan बना। और दोस्तों हमारा ये मानना है, हम हमेशा इस बात को, मैं भी इस बात को हमेशा क्लासेस के अंदर हमेशा मैं इसको कहता हूं, बोलता हूं कि धर्म कभी आधार नहीं होता, ना तो दुश्मनी का ना दोस्ती का, ना धर्म आधार। धर्म को हमेशा राजनीति ने यूज किया है, प्रयोग में लाया है। अगर धर्म आधार होता तो बांग्लादेश यानी कि पूर्वी Pakistan कभी पश्चिमी Pakistan से अलग नहीं होता, क्योंकि दोनों जगह इस्लाम। अगर धर्म आधार होता तो बलूचिस्तान अपनी आजादी की डिमांड ना करता। अगर धर्म आधार होता तो अफगानिस्तान और Pakistan के बीच में इस प्रकार की राइवल एक दूसरे के ना होते, डूरंड लाइन को लेकर सहमति बन गई हो, बहुत सारे इश्यूज होते। खैबर पख्तूनख्वा में पश्तूनिस्तान की मांग ना होती। अगर धर्म आधार होता दोस्ती का तो जाहिर शाह जो 1950 में कह रहा था कि हमको पश्तूनिस्तान चाहिए और हम अटैक करेंगे Pakistan के ऊपर, उसके बाद दाऊद खान 1975 में कह रहे थे कि हम अटैक करेंगे, 71 में उससे पहले दूसरे अफगानिस्तान के बोल रहे थे। और आज भी आप देखें, दैट्स मीन कि धर्म आधार नहीं। तो जो टू नेशन थ्योरी थी Pakistan की वो फेल हो गई थी। कब? 1971 में ही फेल हो गई थी, जिसमें उसने ठीकरा फोड़ा कि ये फेल हमारी वजह से नहीं हुई है, ये India के, क्योंकि India ने बांग्लादेश को यानी कि पूर्वी Pakistan को सपोर्ट किया, मुक्ति वाहिनी को सपोर्ट किया। लेकिन क्या वाकई में ऐसा था? आज जो एलिगेशंस हैं Pakistan के, Pakistan ये कहता है कि भारत की वजह से ये हो रहा है, भारत की वजह से ये हो रहा है, लेकिन मैं ये कहता हूं कि आप समझिए, जानिए, Pakistan को पूरा देखिए, स्टडी कीजिए, तो आपको पता चलेगा कि Pakistan के जो एलिगेशन India के ऊपर हैं वो कितने वाजिब हैं या कितने गलत हैं। तो रैशनल होकर हम देखेंगे, हम तर्क संगत होकर देखेंगे। मेरा कोई भी मोटिव नहीं है कि मैं Pakistan का क्रिटिसिज्म करूं, क्रिटिसिज्म करना नहीं, जो है वो हम लोग बोलेंगे, वो हम चर्चा करेंगे। आप देखिएगा, मैं फैक्ट्स दूंगा, लॉजिक दूंगा, सब चीज़ें हम लोग उसको जानने का प्रयास करेंगे। और जैसा मैंने कहा था, पहले भी कहा था, फिर कहूँगा कि लॉजिक रहेंगे, उनको आपको समझना, अंडरस्टैंडिंग बनानी है। एक लंबा लेक्चर रहेगा। Pakistan को मैंने दो भागों में बांटा। मैं आज तो Pakistan के इंट्रोडक्शन में हम चर्चा करेंगे, Pakistan को पूरा समझेंगे क्योंकि लंबा चर्चा है। क्योंकि एक जो अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो गतिरोध है, जो विरोध है, जो टकराव है, वो Pakistan के साथ ही है। पूरे बॉर्डर पे कॉन्फ्लिक्ट दिखता है आपको।
तो उसको जाने चार चार युद्ध हम लोग लड़ चुके हैं Pakistan के साथ। तो पहले Pakistan को समझते हैं कि Pakistan आखिर है क्या, क्या चाह रहा है Pakistan, और क्यों लोग कहते हैं कि रोग स्टेट है, पैरिया स्टेट है, आपका failed state है। तभी तो Pakistan के साथ पॉलिसी मेकिंग कर पाएंगे। जैसे अभी देखिए रिसेंटली आपके प्रधानमंत्री जी ने कहा है, इंडियन गवर्नमेंट ने कहा है कि हम अब जो इंडस वाटर ट्रीटी थी जो 1960 में हुई थी उस पर करेंगे, अब कुछ एक्शन होगा। तो बहुत सारी बातें उनको समझने से पहले लेकिन थोड़ा सा Pakistan को जाएंगे, इंडो Pakistan रिलेशन अगली बार चर्चा करेंगे। तो दोस्तों मैंने हमेशा कहा कि लेक्चर को पूरा सुनना है आपको, कुछ बातें आप नोट्स कर लीजिएगा, नोट कर लेंगे, लेकिन बाद में मैं एक पूरी पूरा का पूरा समरी दे दूंगा, समरी को आप समझ जाएंगे। लेकिन मेरा जो बड़े लेक्चर को बहुत डिटेल से लेने का जो मोटिव है, मोटिव एक ही है, क्योंकि जब मैं खुद भी स्टूडेंट था तो मैं विद्यार्थी जीवन से महसूस करता हूँ कि कुछ क्वेश्चन हमेशा क्या होता है माइंड के अंदर कौंधते रहते हैं, और वो क्या करते हैं, हमारी जो उत्तर लेखन होता है, जो हम लोग लिखते हैं या हम लोग कहीं पर अपनी बातों को रखते हैं, तो वो उत्तर ना होने के कारण, वो प्रश्न हमारे माइंड में कौंधने के कारण हम अपने कॉन्सेप्ट में बहुत क्लियरिटी नहीं ला पाते। तो उस कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी को लाने के लिए लेक्चर बड़ा होगा, फैक्ट्स पे आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि जब हमारे माइंड में कोई बात जाती है तो भले ही वो चीज़ याद ना रहे, लेकिन एक क्लियरिटी जरूर आ जाती है कि अच्छा ये सब था, और कभी आपको कुछ ज़रूरत पड़ जाए तो आप लेक्चर को दोबारा सुन लें और क्या करें अपने कॉन्सेप्ट को फिर दोबारा से क्लियर कर लें। क्लियर दोस्तों? तो आइए हम Pakistan के बारे में बात करेंगे, इंडो Pakistan पहले हम बात करेंगे इसके बारे में, Pakistan के बारे में। जैसे मैंने कहा कि Pakistan के बारे में कई लोगों का कहना यह है कि Pakistan एक पैरिया स्टेट है, Pakistan एक रोग स्टेट है। कई तरह के, मैंने कहा कि pariah state, failure state, rogue state. मैं हमेशा बोलता हूँ पहले थोड़ा सा इन टर्मिनोलॉजी को जान लें, क्योंकि ये भी क्या होगा ना जानने के कारण भी क्या होता है, हम कुछ भी किसी के बारे में जोड़ते रहते हैं और वो भी क्या होता है, एक अधूरा ज्ञान होता है। जब हम बात करें Pakistan क्या है क्या नहीं है, कि वो जो टर्म की बात है, जो मैंने टर्मिनोलॉजी की बात की, उसको भी हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा देखते हैं Pakistan की हम पूरी एक ज्योग्राफी को, Pakistan की लोकेशन को, उसका फिर उन टर्म को भी हम लोग देखेंगे, जानेंगे, भी चर्चा सब चीज़ की करेंगे। मैं हमेशा मानचित्र से शुरुआत करना चाहता हूँ, मानचित्र से इसलिए ताकि हम थोड़ा सा देख तो लें कौन है Pakistan, क्या इशू है, क्या मैटर है, क्या स्थिति है। <clears throat> Pakistan को दोस्तों आप देखते होंगे कि दुनिया जो है Pakistan में इंटरेस्ट रखती है। पहले अमेरिका ने भी कुछ समय पहले से हम देखें, दो चार पाँच दस साल पहले से देखें तो पाँच छः सालों में Pakistan को थोड़ा सा अमेरिका ने झटका सा दे दिया था, लेकिन हाल के दिनों में फिर Pakistan की अमेरिका से नज़दीकियाँ बढ़ रही हैं।
चीन के साथ नज़दीकियाँ तब बढ़ी थी जब अमेरिका ने झटका दिया, उसके बाद चीन से नज़दीकियाँ बढ़ी। अब फिर थोड़ा सा अमेरिका क्या कर रहा है, Pakistan के साथ में थोड़ा सा बेटर रिलेशन बनाने का प्रयास कर रहा है। ऐसा क्या है Pakistan में कि Pakistan जो है वो पूरी दुनिया के लिए एक इंटरेस्ट का कारण बन जाता है, और Pakistan का जो निर्माण हुआ उसमें क्यों ग्लोबल पावर का भी इंटरेस्ट था कि वो क्यों चाहते थे कि Pakistan का निर्माण हो। तो आइए थोड़ा सा पहले Pakistan को देखें। दोस्तों ये है Pakistan, ये Pakistan, और दोस्तों ये पीओके जो हमारा Kashmir है जो इसने कब्जा किया हुआ है, गिलगित बाल्टिस्तान, और ये आपका गुलाम Kashmir. जब दोस्तों हम Pakistan की बात कर रहे हैं तो Pakistan के बॉर्डर पर इधर आपका अफगानिस्तान और इधर आपका क्या है, India, भारत, दोनों ओर ही हॉस्टाइल कंट्री। अफगानिस्तान ने कभी भी, चाहे वो 1950 की हम बात करें, अफगानिस्तान दोस्तों वो देश था कि जब Pakistan यूएनओ का मेंबर बनना चाह रहा था, यूएनओ का मेंबर बनता है तो केवल एक ही देश था जो अफगानिस्तान, जो Pakistan के विरोध में वोट करता है कि Pakistan का तो कोई वजूद ही नहीं है, इसको क्यों मेंबर बना रहे हो, ये तो एक नेशन ही नहीं है। तो यानी कि जिसने अफगानिस्तान ने Pakistan के वजूद को ही नहीं माना, तो जाहिर सी बात है कि किस प्रकार के संबंध होंगे। दोनों के बीच में दोस्तों डुरंड लाइन है। ये डुरंड लाइन वही है जो ब्रिटिश के द्वारा खींची गई थी जब आपका ग्रेट गेम हुआ था, यानी कि आपका ब्रिटिश अफगानिस्तान पे कंट्रोल करने के लिए और रशिया ब्रिटिश आमने सामने थे। मेरा अफगानिस्तान वाला लेक्चर देख लीजिए, उसमें बताया रखा है पूरा। तो उन्होंने क्या ये डुरंड लाइन खींची थी। यहाँ तक कि अब देखिए कि जब तालिबान गवर्नमेंट आती है, तालिबान गवर्नमेंट भी यानी कि 96 में, तब भी वो डुरंड लाइन को मान्यता नहीं देती। आज भी क्या है, अफगानिस्तान के साथ में टेंशन रहती है। वो हमेशा से फेंसिंग करना चाहता है, बाढ़ बनाना चाहता है, लेकिन अफगानिस्तान की चाहे वो आपका गिन्नी गवर्नमेंट रही हो, चाहे हामिद करजई की सरकार रही हो, चाहे आज तालिबान की सरकार हो, वो इसको मान्यता देने को तैयार नहीं है। इवन यहाँ पर दोस्तों एक पख्तूनिस्तान की मांग क्रिएट हो जाती है, कभी पख्तूनिस्तान की मांग होने लगती है। इधर आपका बलूचिस्तान की मांग है, वो अलग मांग डिमांड चलती रहती है। तो इधर अफगानिस्तान। अब भारत की हम बात करें, भारत के साथ दोस्तों चार युद्ध हो चुके हैं, और आप देखें 90 से पहले देखें तो लगातार एक proxy war, low intensity war Bharat के साथ में है। और ये जो हम चार चार वॉर भारत के साथ देखें तो वॉर के कारण में क्या था कि इधर भारत के साथ शत्रुता 1947 के बाद ही, भारत को देखें 47 के बाद भारत ने 1954 में चीन के साथ में क्या किया, पंचशील एग्रीमेंट किया। उसके अलावा नाम की लीडरशिप को भारत लेके चल रहा था, यूएसएसआर से नजदीकियां भारत बढ़ा रहा था। ये सब वजह थी कि Pakistan जो था 1947 के बाद अमेरिका की ओर गया, और अमेरिका के साथ जाने के बाद 1954 में दोनों ने आपस में समझौता भी किया, डील भी किया।
तो हम देखें तो Pakistan क्या दोस्तों एक हॉस्टाइल कंट्री। इधर आप देखें तो Pakistan दोस्तों कहीं हम लोग ये भी कह सकते हैं कि Pakistan एक जेल जैसा है। देखिए चारों ओर से इधर ईरान आपका, इधर अफगानिस्तान, इधर Pakistan, और ये आपका छोटा सा मुहाना से जुड़ता है, समुद्र से जुड़ता है। इसमें आप कराची पोर्ट और दूसरा आपका ग्वादर पोर्ट। अगर इसका ये ब्लॉक कर दिया जाए, यानी कि जो आपका अरेबियन सी है, यानी कि यहाँ पर अगर हम इसको ब्लॉक कर दें Pakistan को, तो Pakistan को दोनों देश यानी कि अफगानिस्तान और भारत क्या कर सकते हैं, उसको एक जेल बना सकते हैं या उसको पूरा ब्लॉक कर सकते हैं। ये Pakistan की स्थिति है। तो Pakistan की अगर हम ज्योग्राफिकल कंडीशन देखें, यानी कि जियो पॉलिटिक्स की हम बात करें, तो ये उसको क्या कर देते हैं, चिंता का कारण बन जाते हैं कि दोनों हॉस्टाइल कंट्री और किस प्रकार की मेरी लोकेशन बनती है। और ये Pakistan इसी के अकॉर्डिंग क्या करता है, अपनी फॉरेन पॉलिसी को क्या करता है, बिल्डअप करता है। और जब हम देखते हैं कि चार चार वॉर होते हैं 71 के बाद, तो क्या हुआ कि आप देखिए ज्योग्राफिकल कंडीशन, इधर इसका पूर्वी Pakistan था और पूर्वी Pakistan को अलग करने में यानी कि बांग्लादेश निर्माण में भारत की बड़ी भूमिका। तो जो इंटरेस्टिंग स्टार्टिंग से हम देखें कि Pakistan के अंदर जो क्या रही, Pakistan के अंदर जो एक सेंस रही, क्या सेंस रही कि मैं इनसिक्योर हूं। तो 71 के इंसिडेंट के बाद यानी कि बांग्लादेश के निर्माण के बाद ये और भी ज़्यादा क्या चली गई, डीप में चली गई। तो Pakistan का बिहेवियर कैसा हो गया, Pakistan की पॉलिसी कैसी हो गई, जाहिर सी बात है against of India, against of Afghanistan. और यही कारण था कि वो अमेरिका के साथ जुड़ा। अब हम बात करें अमेरिका और ब्रिटेन के इन देशों की क्या रुचि है, क्या कारण है, ये भी समझिए। यही Pakistan की ज्योग्राफी से क्लियर होगा, Pakistan के लोकेशन से क्लियर होगा। दोस्तों अगर हम बात करते हैं अमेरिका की और ब्रिटेन की, हम देखें तो आज़ादी के पहले ही भारत में जो कांग्रेस उस समय क्या थी, एक संगठन था जो आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था। तो कांग्रेस का कहना आज़ादी से पहले ये हो गया था कि हम किसी भी अलायंस में नहीं जाएंगे, क्योंकि 1945 के बाद ही, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ही वर्ल्ड दो अलायंस बनाने लगा था, बाईपोलर वर्ल्ड होने लगा था। तो हमने पहले ही डिक्लेयर कर दिया था, 1946 में डिक्लेयर कर दिया था कि हम तो नैम की ओर बढ़ेंगे, यानी कि हम गुट निरपेक्ष रहेंगे, गुट निरपेक्ष रहेंगे। अब इनको एक जरूरी थी एक ऐसे देश की, एक ऐसे जगह की, ताकि ये क्या कर सके, दक्षिण एशिया में यानी कि एशिया में अपना नियंत्रण बना सके। और पहले तो क्या था, डिवाइड एंड रूल चल रहा था ब्रिटेन का कि कैसे भी करके भारत में नियंत्रण करना है और भारत के अंदर क्या करना है कि जितनी भी भारत की डाइवर्सिटी है, यानी कि भारत की जो विविधता है, इसको एक ना होने दें और उसको क्या करें, डिवाइड करें। और आप देखें, चाहे वो मार्ले मिंटो में आप देखें, माउंटेन फोर्ड में आप देखें, तो पहले आपका शुरुआत मुस्लिम लीग की स्थापना की गई। मुस्लिम लीग के स्थान में 1909 में देखें तो पृथक निर्वाचन की बात की गई। फिर अगले एक्ट में आप देखें तो इसको बढ़ाते चले गए। और फिर आपको याद होगा यहाँ तक कि आपका दलित और हिंदुओं के बीच में भी डिवाइड की बात शुरू हो गई थी। वो तो बाद में फिर आपका पूना पैक्ट, में उधर नहीं जा रहा हूँ, पूना पैक्ट हुआ और गांधी जी और अंबेडकर की समझदारी और दूरदर्शिता की बात कहें, उसको रोका गया।
तो ये स्थिति यानी कि कैसे भी करके India को नेशन नहीं बनने देना है, ये प्रयास लगातार ब्रिटिश डिवाइड एंड रूल चल रहे थे, वो अपनी पॉलिसी लेके चल रहे थे। लेकिन Pakistan के निर्माण में उनकी क्या इंटरेस्ट था, क्या कारण था, ये भी दोस्तों कहा जाता है कि यूके को अगर हम ध्यान से देखें तो यूके में डुअल पार्टी सिस्टम है और वहां पर लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी दोनों का ही नजरिया दोस्तों कुछ और था। कहा जाता है कि जो कहा जाता है कंजर्वेटिव पार्टी, हालांकि मैं ये ब्रिटेन के साथ एक भारत और Pakistan के संबंध कैसे रहे हैं इस पर एक अलग से लेक्चर लूंगा, तो मैं ब्रीफ में बता रहा हूँ। तो दोनों ही पार्टी का नजरिया कुछ और था। कुछ का नजरिया था कि भारत का Pakistan के साथ रहना चाहिए, कुछ का था नहीं अलग हो जाना चाहिए। अमेरिका का अपना इंटरेस्ट था, इंटरेस्ट क्यों था, इंटरेस्ट की वजह समझिए दोस्तों। दोस्तों ये इस समय आज जो आप देख रहे हैं, जितने ये तान देख रहे हैं अफगानिस्तान Pakistan को छोड़कर, ये सारे वो तान हैं जो यूएसएसआर का पार्ट हुआ करते थे बिफोर 90। और आप देखें बिफोर 90 हम लोग यूएसएसआर का पार्ट हुआ करते थे, तो एक आपने सुना होगा, मैंने पहले भी कभी कई बार जिक्र किया है, एक तो मैकाइंडर थ्योरी और दूसरा आपका रिमलैंड थ्योरी। मैकाइंडर थ्योरी क्या थी कि जो भी आपका वेस्ट एशिया पे, यानी कि जो आपका सेंटर ऑफ एशिया पे, यानी कि अफगानिस्तान पे जिसका नियंत्रण होगा, वो पूरे एशिया पर क्या करेगा, कंट्रोल करेगा, पूरे वर्ल्ड पर कंट्रोल करेगा। ये मैकाइंडर थ्योरी थी जियोपॉलिटिक्स। और उसके बाद रिमलैंड थ्योरी आ जाती है, कहा कि जो भी भैया यहाँ पर कहाँ पर होगा, जो समुद्री किनारे पे यानी कि जो आपके कोस्टल एरियाज में होगा, वो कंट्री क्या करेगा, आगे बढ़ेगा। और ये तय था कि भाई आप देखें तो आपका जो सेंचुरी रही, यानी कि जो हम 20वीं सेंचुरी की बात करते हैं, ट्वेंटी सेंचुरी की बात करते हैं, वो अटलांटिक ओशन की रही, 19 आपकी मेडिटेरेनियन सी की रही, और 21 किसकी रहनी, इंडियन ओशन की रहनी है। तो इंडियन इंडियन ओशन में अपनी उपस्थिति को बनाए रखने के लिए, दूसरा यूएसएसआर के यहां तक पहुंचने के लिए, आप सोचें आज फिर भाई यूएसआर ने क्रीमिया पर अपना मिला लिया, फोर्टीन मिला लिया था, यूक्रेन को लेकर आप जो डोनबास रीजन है वहां पर भी क्या है, रशिया अपना नियंत्रण बना रहा है, और रशिया लगातार अपने नियंत्रण को बढ़ाने की बातें भी कर रहा है। ये भी मैं एक अलग लेक्चर में चर्चा करूंगा, रशिया और अमेरिका का आज क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है। और अगर रशिया इधर भी अपना क्या करता है, जैसे ईरान आज रशिया के साथ खड़ा है, अफगानिस्तान में रशिया का क्या इन्वॉल्वमेंट है, और Pakistan भी अगर हो जाता है, क्योंकि Pakistan, चीन और रशिया ये एक साथ आज दिखते हैं, तो ये एक बड़ी डीप सेंस किसके लिए, अमेरिका के लिए क्रिएट होती है कि कहीं ना कहीं ये तीनों एक साथ ना हो जाए, इसलिए अमेरिका आज साथ में खड़ा हुआ है। तो बात ये थी कि Pakistan अगर बनता है तो हम Pakistan से बैठकर, यहां से बैठकर क्या कर सकते हैं, एक तो यूएसए को कंट्रोल कर सकते हैं, इधर ईरान को कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर कौन थे, यानी कि हम देखें 1979 से पहले देखें तो अमेरिका ईरान के संबंध अच्छे थे, रजा पहलवी। बाद में जब खुमैनी आते हैं, जब वहां पर इस्लामिक रिवोल्यूशन होता है, तब संबंध खराब होते हैं। तो ये एक लोकेशन थी, एक स्थिति थी कि बिफोर 1970 की हम बात करें, और 79 में तो स्थिति इतनी विकट हो गई कि अफगानिस्तान के अंदर कौन आ जाता है, आपका रशिया आ जाता है, इधर आपका यहाँ पर खुमैनी गवर्नमेंट आ जाती है, यानी कि आपका इस्लामिक रिवोल्यूशन हो जाता है, और रशिया और ईरान के संबंध अच्छे लगने लगते हैं, कोल्ड वार स्टार्ट हो चुका है।
गेट माय पॉइंट? तो अमेरिका के लिए तो बड़ी चिंता का विषय हो गया, Pakistan साथ में रहना चाहिए। भारत का नजरिया कुछ और है, भारत अपने बात कर रहा था और भारत से तो वैसे ही जो था अमेरिका 71 के बाद से वैसे ही थोड़ा सा तनाव में था, चिढ़ा हुआ था। तो अमेरिका के लिए पहले से क्या रहा, इंटरेस्ट का पॉइंट रहा Pakistan कि Pakistan अगर रहेगा तो हम Pakistan से क्या कर सकते हैं, ईजिली क्या कर सकते हैं, पूरे एशिया को कंट्रोल कर सकते हैं। यही आज भी सेंस आपको अमेरिका की देखने को मिलेगी, अमेरिका की ये बात आज आपको देखने को मिलेगी। तो जो अमेरिका ने 47 से पहले सोचा था, यूक्रेन जो 47 से पहले सोचा था, तो आप देखें वो पूरा भी हुआ। जब 2001 में अफगानिस्तान पर अटैक किया तो पूरा Pakistan की जमीन को यूज किया। परवेज मुशर्रफ ने अपनी किताब में लिखा है, स्पष्ट लिखा है कि हमारे पास चॉइस ही नहीं थी, we don't have any option कि हमको अमेरिका के साथ लड़ने तो कि अमेरिका ने कहा था तो हमारे साथ या फिर हमारे खिलाफ है। ये कौन बोल रहा था? अमेरिका बोल रहा था। तो ये बात क्लियर हुआ, यानी कि इनका इंटरेस्ट था कैसे भी करके रोकना है। ये आपका हुआ जियोपॉलिटिकल। अब आगे देखिए बेटा, हम चीन की बात करें, चीन हम देखते हैं दोस्तों, चीन को अपनी सप्लाई लाइन ले जाने के लिए, ऑयल सप्लाई लाइन ले जाने के लिए करीब 30,000 किलोमीटर का एक डिस्टेंस क्रॉस करना पड़ता है, और वो भी by the Indian Ocean. Indian Ocean में आप जानते हैं, सिंपल सी बात है भाई, India का दबदबा है, और दबदबा ना हो तो क्वाड बनाने के बाद दबदबा बना दिया गया, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे आपका अमेरिका हो, चाहे आपका जापान हो, जिस तरह से उनकी एक्टिविटीज से वो काम कर रहे हैं। तो एक चिंता का विषय हमेशा बनता है हम चीन के लिए। चीन को अपनी सप्लाई लाइन को ले जाने के लिए चीन ने क्या किया, Pakistan का जो ग्वादर पोर्ट था उससे काशगर ले जाकर क्या कर दिया, जो चीन का सिंजियांग स्टेट है उससे करीब 3200 किलोमीटर लंबे का एक पूरा पूरा क्या बना, कनेक्टिविटी बना दी। इससे क्या हुआ कि दोनों ही अब फिजिकली क्या हो गया, कनेक्ट हो गया दोस्तों, चीन की ये। और दूसरा <clears throat> भाई भारत का हमेशा चाणक्य की मुझे लाइन हमेशा याद रहती है कि जो नेबर होते हैं, नेबर क्या होता है आपका स्वाभाविक शत्रु होता है, लेकिन नेबर का नेबर आपका क्या होता है, स्वाभाविक मित्र होता है। 1962 में जब चीन और भारत का वॉर हुआ और उसमें भारत की हार हुई, तो यही से दोस्तों दोनों के दोस्तों की शुरुआत हुई। और 1963 में इन्होंने ये जमीन भी Pakistan ने शक्सगाम वैली वो क्या की चाइना को दे दी। यहाँ से दोनों के संबंधों की शुरुआत हुई। लेकिन हम देखें, चाहे वो सी पैक की हम बात करें या फिर आप जो बी आर आई लेके चल रहा है उसके लिए उसको किसकी जरूरत है, Pakistan की जरूरत है। तो चाइना का इंटरेस्ट कहें या अमेरिका का इंटरेस्ट कहें या रशिया का आज भी इंटरेस्ट कहें, बट रशिया का इंटरेस्ट क्या है कि वो सेंट्रल एशिया में अपना धमक चाहता है, क्योंकि आज भी रशिया मानता है कि ये मेरे पहले थे। और इनके अंदर भी एक डीप क्या है, इनसिक्योरिटी है, किसके अगेंस्ट, रशिया के अगेंस्ट।
चीन इनको अपने इन्फ्लुएंस में चाहता है, भारत भी चाहता है कि हमको यहाँ से क्या चाहिए, ऑयल और गैस चाहिए। और मैं फिर कहूँगा गैस, गैस में बहुत रिच एरिया है। और दोस्तों गैस जो होते हैं वो पाइपलाइन के थ्रू ही सस्ती पड़ती है। ऑयल तो आप फिर भी टैंकर में भर के ला सकते हैं, लेकिन गैस थोड़े ना लाएंगे, सिलेंडर भर के थोड़े ना लाएंगे, पाइप के थ्रू आएगा। और आप जानते हैं टापी प्रोजेक्ट तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, Pakistan और India, वो यहीं से आपके Pakistan के, Pakistan India के लिए भी जरूरी है। इवन देखिए आपको अफगानिस्तान के अंदर अपना जितने भी आपने इन्वेस्टमेंट किया, जितने आपके प्रोजेक्ट चल रहे हैं, उनको भी चलाने के लिए आपको Pakistan सप्लाई चाहिए। नहीं तो आपको क्या करना पड़ता है, आप यहाँ से जाते हैं चाबहार पोर्ट, चाबहार पोर्ट से आप फिर यहाँ पर जाते हैं, एक लंबा रूट पड़ जाता है, एक लंबा डिस्टेंस पड़ जाता है। लेकिन अगर Pakistan से जाना हो जाए तो आप इजीली अफगानिस्तान में सप्लाई कर सकते हैं, अफगानिस्तान रिलेशन <laughs> अच्छे बना देते हैं। तो कुल मिलाकर अफगानिस्तान जो है वो साउथ एशिया का वो कंट्री है जो वेस्ट एशिया को, सेंट्रल एशिया को क्या करता है, कनेक्ट करता है, और यही एक रुचि का विषय बनता है दुनिया का। ठीक है दोस्तों, Pakistan दोस्तों देखें तो बहुत ही रिच भी है। अगर हम ज्योग्राफिकली बात करें तो बहुत ही रिच कंट्री रहा है। हालांकि Pakistan जो है दोस्तों एक शुष्क देश है, यानी कि हमने अभी हमने जियो पॉलिटिक्स जो उसकी, यानी कि जो उसकी भोग भू राजनीति को देखा उसको समझा, लेकिन हम थोड़ा सा उसकी ज्योग्राफी समझे, वो भी जरूरी है जानना। अगर हम Pakistan की दोस्तों बात करें तो Pakistan एक शुष्क देश है। क्यों है? क्योंकि जब मानसून लौटता है तो जैसे आपका हरियाणा में, दिल्ली में लेट आता है, तो उसके बाद आपका Pakistan में जाता है। लेकिन फिर भी ये क्या है, कृषि प्रधान देश है। क्यों? क्योंकि पानी की उपलब्धता बहुत है। एक तो इंडस वाटर, इंडस का पूरा दोस्तों पानी, इसको अच्छा पानी मिलता है, जिसको भारत सरकार बोल रही है कि हम क्या करेंगे, उसको बंद करेंगे, ऐसा बोला गया है। देखते हैं, लेक्चर पे भी एक लेक्चर हो जाएगा, जब हम भारत Pakistan संबंध में बात करेंगे तब मैं बताऊंगा ये क्या इश्यूज है, लेकिन अभी हम चर्चा नहीं करेंगे। ब्रिटिश के टाइम से दोस्तों क्या था कि यहाँ पर पूरा क्या, Pakistan के अंदर पूरा नहरों का एक जाल बना दिया गया था। खासतौर से पंजाब में तो बहुत ज़्यादा नहरों का एक जाल बिछा हुआ है। इसको नहरों का देश भी कहा जाता है Pakistan को, कि अगर कोई नहर देखनी है आपको बहुत ज़्यादा तो Pakistan के अंदर नहरों का देश है। और 1960 में जब आपका इंडस वाटर ट्रीटी होती है तो भारत के द्वारा भी फंड्स दिए जाते हैं उस संधि में कुछ इस प्रकार के नॉर्म्स थे, उनका भी इसने यूज़ किया, खूब नहरें बनाई। और उसके अलावा हम देखें दोस्तों कि जब आपका सियाचिन, यानी कि हम जब सियाचिन की बात करते हैं तो सियाचिन में जो जियो स्ट्रैटेजिक पोजीशन है, जो ऊंचाई वाला हिस्सा है, जियो स्ट्रैटेजिक, मैं बताया था आपको जियो स्ट्रैटेजिक किसको बोलते हैं, जियो पॉलिटिक्स को बोलते हैं। जियो पॉलिटिक्स का सिंपल अर्थ है कि अगर विदेश नीति के निर्माण में भौगोलिक कारण अपना रोल अदा करें, यानी कि ज्योग्राफिकल फैक्टर के आधार पर आप फॉरेन पॉलिसी तय करते हैं तो जियो पॉलिटिक्स। और अगर ज्योग्राफिकल फैक्टर आपकी सिक्योरिटी को क्या करे, प्रभावित करे, सिक्योरिटी आपको दे, तो वो जियो स्ट्रैटेजिक हो जाता है।
तो सियाचिन में जो ग्लेशियर वाला एरिया दोस्तों है, यानी कि जो आपका पूरा क्या है, एक तरह वाटर टैंक जो है वो एरिया किसके पास में, Pakistan के पास में है। और आपको याद पिछले दिनों जब ग्लेशियर पिघल रहे तो यहाँ पर फ्लड आया था, बाढ़ आई थी, उसका कारण ये था कि पानी की कमी नहीं है। अगर पोल के बाद हम देखें, जो आपके पोल है ना, उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव जिनको बोलते हैं, जहाँ पर क्या जाता है, हमेशा बर्फ पानी रहता है, हमेशा बर्फ है, आइस है जो कभी नहीं पिघलती, तो वाटर टैंक एक तरह से है। ऐसे दोस्तों दुनिया के वहाँ के बाद अगर कोई ग्लेशियर हैं तो तीन बड़े ग्लेशियर किसके पास में है, Pakistan के पास में है, सियाचिन के वाले बेल्ट में। इससे पानी की इसको क्या नहीं कमी नहीं होती। तो उससे क्या हुआ दोस्तों, पूरा आपका डेवलपमेंट यहाँ पर हुआ। और आप देखेंगे कि सिक्सटी तक की अगर हम बात करें तो पूर्वी Pakistan और पश्चिमी Pakistan की हम दोनों को जोड़ दें तो यहाँ की प्रति व्यक्ति आय भारत से भी क्या थी, दुगनी थी दोस्तों। यानी कि जो पर कैपिटा इनकम थी, अगर पूर्वी पश्चिमी Pakistan को जोड़ दें तो भारत की प्रति व्यक्ति आय से लगभग दुगनी थी। 2015 तक आप देखें तो जो ये Pakistan है ये भारत के साथ पैरेलल चलता रहा लगभग लगभग प्रति व्यक्ति आय में। क्योंकि दोस्तों सही मापदंड तो क्या है कि भाई देश के लोगों के पास कितना पैसा है उससे पता चलेगा देश अमीर है गरीब है। सरकार के पास जाए कितना भी हो, जैसे गडकरी जी कहते हैं कि देश अमीर है लेकिन लोग गरीब है, तो वो वाली बात नहीं चलेगी ना भाई। लोग अमीर है तो देश अमीर है। देश बनता है किससे, लोगों से बनता है। खाली जमीन पे थोड़ी देश बनेगा। उत्तरी जो ध्रुव हैं, जो पोल हैं, वो कौन है वहां पर, देश है क्या? नहीं है, क्योंकि देश बनता है लोगों से। लोग रिच हैं, लोग हेल्थी हैं, वहां पे अच्छे से काम कर रहे हैं, तो बात डेवलपमेंट हो गया। गेट माय पॉइंट? तो दोस्तों ये सीखने वाली, समझने वाली बात है। <clears throat> चलिए, तो Pakistan में लोगों की हमने बात करी, तो यहाँ पर इसका देश की स्थिति ऐसी इतनी अच्छी बनी कि वहाँ पर डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हुआ, विकास बहुत ज़्यादा हुआ। हम देखें तो उसी समय दोस्तों आपका ग्रीन रिवोल्यूशन भी होता है। सिक्सटी तक हम देखें तो बहुत डेवलपमेंट किया Pakistan ने, बहुत विकास किया, हमारे से अच्छी जीडीपी, ग्रीन रिवोल्यूशन हो चुका था। इधर पूरी Pakistan में देखें तो यहाँ पर दोस्तों जूट की पटसन की खेती, और जूट पटसन की खेती इतनी ज़्यादा थी कि भाई इसमें प्लास्टिक तो हुआ नहीं करती थी। इवन पैकिंग वगैरह के लिए भी आपको किसकी जरूरत पड़ती थी, जूट पटसन की जरूरत पड़ती थी, उनकी रस्सियाँ बनती थी, पूरे वर्ल्ड के अंदर डिमांड थी, खूब पैसा कमाया Pakistan ने। तो अब देखें जब आपने इसकी इस प्रकार से यानी कि ज्योग्राफिकल कंडीशन को देखा, पूरी इस प्रकार की स्थिति को देखा, इस स्थिति को देखने के बाद हम ज्योग्राफी के बाद प्रश्न ये बना कि भाई ज्योग्राफी भी इसकी बड़ी रिच है, पैसा भी खूब था, पूरे वर्ल्ड का इसमें इंटरेस्ट भी रहा, हमने देखा रुचि भी देखी, रुचि भी थी, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि Pakistan आज इस प्रकार से कि वहाँ के पीएम ये कहते हैं कि मुझे बड़ा बुरा लगता है कि जो वहाँ पर सिविल सर्वेंट का जब वो आप जानते हैं जैसे हमारे यहाँ पर ias अधिकारी होते हैं, ऐसे Pakistan के अंदर भी सिविल सर्वेंट है। उनकी मीटिंग में बोलते हैं कि मुझे बड़ा बुरा लगता है कि जब मैं और देशों में जा जाके क्या करता हूँ, लोन मांगता हूँ, कर्ज मांगता हूँ। आज स्थिति ऐसी है, मैं कहूँगा तो नहीं, कहना ठीक नहीं है, लेकिन स्थिति ऐसी है। हमारे विदेश मंत्री एपी सेंटर्स को बताते हैं और ये सही भी बताते हैं, वो भी हम चर्चा करेंगे एपी सेंटर कैसे बना।
अभी आपने कोई इंटरव्यू सुना हो उनका हाल में, किसी ने मतलब जो पत्रकार ने कहा भी कि कुछ आप ज़्यादा नहीं लग रहा कि डिप्लोमेटिक वर्ड यूज़ नहीं करूँगा। नहीं, बिल्कुल सही वर्ड यूज़ करो, जो यूज़ होना चाहिए वो वर्ड यूज़ किया जा रहा है। मेरे पास इससे भी खतरनाक शब्द थे जो Pakistan के लिए मैं यूज़ कर सकता हूँ, उनका कहना ये था। तो प्रश्न ये है कि ऐसा क्या हुआ, क्या स्थिति बनी कि Pakistan की स्थिति ऐसी बन गई कि Pakistan आज इस कंडीशन में दोस्तों पहुंच गया। यानी कि हम हर तरीके से देखें तो हर तरीके से कंडीशन क्यों हुई। सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, Pakistan का जो निर्माण ही है ना, वो निर्माण ही गलत आधार पे हुआ है। आप देखिए बॉर्डर क्या है, अप्राकृतिक सीमा है, अप्राकृतिक बॉर्डर है, नेचुरल बॉर्डर नहीं है, जबरदस्ती का खींचा हुआ बॉर्डर, रेड क्लिफ डूरंड लाइन। तो यानी कि निर्माण ही क्या हुआ है, गलत तरीके से हुआ है। निर्माण किस आधार पर कि हम धर्म के आधार पर दो कौम की वकालत कर कर, दो टू नेशन थ्योरी की वकालत कर कर, यानी कि जो ब्रिटिश कर रहे थे उस बात को समझे नहीं, खुद खुद Pakistan के जो निर्माणकर्ता जो लोग थे उनके अंदर भी नहीं डीप साइंस थी कि क्या करने वाले क्या नहीं कर रहे हैं। तो आइए समझते हैं कि ऐसे क्या कारण रहे कि Pakistan का निर्माण हुआ और Pakistan इस हिस्से में बना। मैं ये कहूँगा दोस्तों कि आज भी हम देखें तो संसाधन के मामलों में हम अगर बलूचिस्तान की दोस्तों बात करते हैं, बलूचिस्तान बहुत संपन्न है, बहुत रिच है, लेकिन बलूचिस्तान स्वीकार नहीं कर रहा Pakistan को, वो अलग होने की बात कर रहा है। वहां पर बीएलए, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी लगातार अटैक कर रही है चीनियों के ऊपर, चाहे वो बस पर अटैक करना हो, चाहे चीनियों के होटल पर अटैक करना हो, वो लगातार अटैक कर रही है। तो ऐसा क्या कारण रहा? तो मैं ये कहूंगा कि Pakistan का फेलियर का सबसे बड़ा कारण दोस्तों क्या रहा है, वहां की पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी। पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी यानी कि राजनीतिक अस्थिरता। इन सभी कारणों ने क्या किया, Pakistan को मैं रोग स्टेट तो पूर्ण रूप से नहीं कहूंगा, मैं फेलियर स्टेट भी नहीं कहूंगा, पैरिया स्टेट भी नहीं कहूंगा, पर मैं ये जरूर कहूंगा Pakistan is a normal state. वो नॉर्मल स्टेट नहीं है, वो कंट्री अपनी सोवरेंटी तक की रक्षा नहीं कर पा रहा है। मतलब अमेरिका ने कहा कि हम आपकी जमीन का यूज करेंगे तो मना नहीं कर पाया। अमेरिका ने कहा, अमेरिका चीन ने कहा, जब चीन पर अटैक हुए तो चीन ने कहा कि हम खुद जाकर चेक करेंगे ये अटैक किसने किए, बीएलए ने किए, किसने किए, हम जाकर खुद चेक करेंगे। भारत जब भी कब चाहे सर्जिकल स्ट्राइक कर दे, जब चाहे एयर स्ट्राइक कर दे, अमेरिका अहमदाबाद से लादेन को उठाकर लेकर आ जाए। यानी कि Pakistan एक तरीके से हम ये तो कह सकते हैं नॉर्मल स्टेट नहीं। क्यों नॉर्मल स्टेट नहीं? क्योंकि अपनी सोवरेंटी को सिक्योर नहीं कर पा रहा है, उसको संरक्षण प्रिजर्व नहीं कर पा रहा है।
वहां पर आप देखिए कि जो आपका टीटीपी है, यानी कि जो Pakistan तालिबान है, वो पूरा एकदम अग्रेसिव होकर लगा हुआ है। वहां की अगर गवर्नमेंट भी क्या करते हैं ना, उलझा हुआ सा देश, समझ में ये नहीं आ पा रहा है कि हम रेडिकल्स को पावर दें, हम आर्मी को पावर दें, या हम लोग पॉलिटिकल पावर करें। यानी कि आप देखें कि वहां की गवर्नमेंट कोई बिल पास करते हैं, जनता सड़कों पर इतना हंगामा करते हैं कि उनको अपने बिल चेंज करने पड़ जाते हैं। सिया, सुन्नी, अहमदिया, उसमें टकराया हुआ देश। यानी कि जो माइनॉरिटीज थे, माइनॉरिटी की स्थिति ऐसी बनाई कि खुद देखिए आप जिन्ना सिया, और फिर बाद में क्या हो जाता है आपका कि सिया के पास पावर न चला जाए, सुन्नी के पास पावर रहे। इतना ज्यादा इथनिक कॉन्फ्लिक्ट है Pakistan के अंदर कि पंजाबी जो हैं वो बलूची को मानते ही नहीं कि वो असल में पाकिस्तानी है। बंगालियों के साथ भी इस तरह का व्यवहार उनका था, बंगालियों को मानते नहीं थे। और बंगालियों की पॉपुलेशन ज्यादा होने के बाद, यानी पूर्वी Pakistan की पॉपुलेशन ज्यादा होने के बाद भी, तब भी उन्होंने पावर देनी दी थी। और आप देखिए जो शेख मुजीबुर रहमान जब 71 के 1970 चुनाव हुए तो उनको पावर मिली, यानी कि उन्होंने कितनी भारी सीटें दुनिया में अगर देखें किसी डेमोक्रेसी के अंदर, अगर लोकतंत्र की बात करें तो किसी नेता ने इतनी सीटें ली थी। कंफर्म था कि अब क्या होगा, शेख मुजीबुर रहमान को पावर नहीं, लेकिन दी नहीं पंजाबियों ने कि हम नहीं देंगे, क्योंकि पावर का सेंटर कौन रहेंगे, हम रहेंगे। यहाँ पे आर्मी हो, पुलिस हो, पॉलिटिक्स हो, सब जगह क्या है, पंजाबी का प्रभुत्व है। और ये एक बड़ी वजह बनती है एक कॉन्फ्लिक्ट की। तो आइए जानते हैं Pakistan के निर्माण की वजह। Pakistan के लोकेशन, हालांकि Pakistan को एक रेंटेड स्टेट बना देती है इसको, हम एक वो भी कहते हैं भाई एक रेंटेड स्टेट भी है कि जमीन ले लो। आज स्थिति है कि कोई भी आ जाओ, बना लो कुछ भी, सी पैक बना के खुश है, बन जा रहा है, कोई बात नहीं, क्या होगा, हमारा डेवलपमेंट दिखाई देगा, हमारे यहाँ पैसा आएगा, खुश रहेंगे। चीन खुद कब का चल रहा है सी पैक, पूरा नहीं हो पा रहा है अब तक, क्यों नहीं हो पा रहा है? पर चीन कई बार ब्रेक कर चुका है, रोक चुका है कि तुम्हारा करप्शन बहुत है। इतना डिस्टर्ब देश है Pakistan, चीन पे एलिगेशन लगाना शुरू कर, जब दुनिया में कोई साथ नहीं खड़ा, चीन खड़ा था, चीन पे कहता कि नहीं तुम्हारी ओर से सिस्टम खराब है, तुम पैसा कम भेज रहे हो, हमारे यहाँ करप्शन नहीं है। इस प्रकार की मतलब उल्टी सीधी बात है। इमरान खान का आप देखें तो अमेरिका को कटघरे में खड़ा करना शुरू कर दिया। अमेरिका ने हल्का सा हाथ झटका कि हम चीन के पाले में खड़े हो जाएं, चीन को खुश करने के लिए अमेरिका के बोलना शुरू कर दिया। फिर चीन ने कहा सीपैक में बहुत कस्टम, बहुत करप्शन हो रहा है, बहुत भ्रष्टाचार हो रहा है, पूरा नहीं हो पा रहा है, हमने जितनी कल्पना की थी, जितना सोचा था पैसा लगाने की, उससे ज़्यादा लगा चुके हैं, अब भी पूरा नहीं हो रहा है, करप्शन है तुम्हारे यहाँ पर। Pakistan क्या बोलता है, ऐसा नहीं है, करप्शन आपकी पार्टी में होगा, आपके यहाँ पर होगा, हमारे यहाँ करप्शन नहीं है। मतलब कुछ भी कहना है, कुछ भी करना है। तो आइए देखते हैं दोस्तों, जानना है Pakistan के बारे में। दोस्तों Pakistan की बात करें तो Pakistan के पास में ये दोस्तों बलूचिस्तान, <clears throat> ये सिंध, ये पंजाब, ये दोस्तों आपका खैबर पख्तूनख्वा, जो आप देख रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा, थोड़ा सा डिटेल से समझेंगे तभी आपको यहाँ के कॉन्फ्लिक्ट और यहाँ की चीज़ समझ में आएंगी।
ये दोस्तों भारत का Kashmir जो उसने कब्जा किया हुआ है, गिलगित बाल्टिस्तान। और दोस्तों इसको ये गुलाम Kashmir, मुजफ्फराबाद, ये गुलाम Kashmir, इसको भले ये आ, कुछ भी बोलता है लेकिन हमारे लिए क्या है गुलाम Kashmir, ये भारत का हिस्सा है दोस्तों। अब दोस्तों हम इसके एक एक स्टेट को थोड़ा समझेंगे ताकि एक सही तरीके से पॉलिसी बन सके। ये भी थोड़ा दोस्तों देखिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग, मतलब बहुत सारी ऐसी मिस्टेक हैं। Pakistan को जब मैंने बहुत डीपली एनालिसिस किया, मतलब बहुत पढ़ा मैंने इसके लिए, बहुत चीज़ों को देखा जाना, तो मैंने देखा कि Pakistan तो खुद अपने आप ही बर्बाद हुआ है। कहते ना कि वो मतलब बर्बाद गुलिस्ता करने को बस एक उल्लू कुछ ऐसा है ना, काफ़ी यहाँ हर डाल पे उल्लू बैठा है, तो ना जाने गुलिस्ता क्या हो, कुछ वो लाइन इस तरह की है वो ना, हमें तो फिर उल्टा कह रहा हूँ मैं कहाँ दम था, उस तरह का कॉन्सेप्ट यहाँ पर है। आप देखिए इतनी मिस्टेक की, इतनी इतनी गलतियाँ की, और मैं कहता हूँ कि हमेशा हमें थोड़ा सीखने को भी मिलेगा, हमें जानने को भी मिलेगा, क्योंकि यही तुम देखते हैं कि भाई जो कोई फेल हुआ है तो फेल क्यों हुआ है। भाई किसी भी व्यक्ति को सफल होना है तो दो चीज़ें देखे कि भाई जो लोग फेल हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं और जो सफल हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं। तो दोनों को देख कर अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं हम लोग, हम अपनी रणनीति बना सकते हैं कि भाई हमें ये ऐसे स्टेप नहीं स्टेप नहीं लेने हैं। जब आप पूछते हैं सर क्या स्ट्रेटजी रही कि जो भी जिसका सिलेक्शन होगा, कोई ias बना, कोई पीसीएस बना, तो आप पूछते हैं स्ट्रेटजी क्या रही, तो वही तो बात है। तो ये देखने वाली विषय है, जानने वाला विषय है। Pakistan को दोस्तों हम देखें तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली लैंग्वेज है वो है पंजाबी। तो पंजाबी को हम देखिए, ये बेल्ट पूरा आपका पंजाबी। दोस्तों लैंग्वेज, आप कहेंगे सर लैंग्वेज पर चर्चा क्यों कर रहे हैं? लैंग्वेज को इसलिए जाना जरूरी है, आपको हंसी आएगी और आप इस बात पे हंसेंगे भी कि दुनिया का एक ही देश है जहां पर partition हुआ on the base of language, और वो था बंगाली लैंग्वेज के बेस पर। Pakistan ने बहुत कोशिश की कि हम क्या करें कि कैसे नेशन बनाएं, अभी मैं चर्चा करूंगा, लेकिन नेशन बन ही नहीं पाया कभी। नेशन बना आज़ादी से पहले कि हम दो कौम हैं और लड़ने की बात शुरू हो गई, लेकिन तब भी नेशन बन नहीं पाया। नेशन के बाद स्टेट बना और स्टेट बनने के बाद संघर्ष करता रहा कि नेशन बना रहे, नहीं बन पाया। Pakistan से बांग्लादेश अलग हो गया। अब नेशन बनाने के लिए उन्होंने क्या सोचा, कैसे नेशन बनाएं, क्योंकि लैंग्वेज अलग अलग है। नेशन बनाने के लिए जो वेस्ट वाला कॉन्सेप्ट था ये इसको लेके चलने का प्रयास किया। वेस्ट ने कहा नेशन के लिए जरूरत क्या है, या तो लैंग्वेज एक सी हो या इथनिसिटी एक जैसी हो, पहचान एक जैसी होनी चाहिए, चाहे वो लैंग्वेज के बेस पर हो आपका, चाहे वो इथनिक बेस पर हो, कास्ट बेस पर हो, कुछ तो आधार हो। तो Pakistan ने कई बेस पर सोचा कि मैं रिलीजन के बेस पर बना दूं, कि मैं इस्लाम के आधार पर बना दूं, उसमें भी अंतर्विरोध रहा।
अंतर्विरोध इस बात कर रहा कि अगर हम Pakistan को जिन्ना नहीं चाहते थे, बड़ा इंटरेस्टिंग बात बोल रहा हूं, जिन्ना कभी नहीं चाहते थे कि Pakistan क्या बने, कि इस्लामिक नेशन बने। Pakistan को ही चाहते थे कि मुस्लिमों का देश तो हो लेकिन इस्लामिक नेशन ना बने। क्यों? क्योंकि इस्लाम की एक बहुत ही नॉर्मल, एक सिंपल सी क्या थ्योरी है, वो ये कहते, इस्लाम का कहना यह है कि स्टेट कुछ नहीं होता, देशों के बीच में पूरी पृथ्वी जो है वो किसकी है, इस्लाम की है, अल्लाह की है। और कभी भी यानी कि इस्लामिक नेशंस के बीच में कभी भी क्या होगी, कोई बाउंड्री नहीं होती, कोई सीमा नहीं होती, कोई रेखा नहीं होती। क्योंकि जो वेस्टर्न ट्रीटी थी, यानी कि वेस्टफेलिया जो ट्रीटी जो नाइन आपका सोलह सौ अड़तालीस में जो हुई थी, उस थ्योरी को आज तक इस्लाम ने कबूल नहीं किया है। अभी हम उस पर भी बात करेंगे। तो ये था जिन्ना को डर कि अगर हमने इसको इस्लामिक नेशन बना दिया तो क्या होगा, दुनिया के जो भी इस्लामिक कंट्रीज़ के लोग हैं वो यहाँ पे आ सकते हैं, दुनिया के जो मुस्लिम कंट्रीज के लोग हैं वो यहाँ पे आ सकते हैं। और डर क्या था? डर यह था कि दक्षिण Asia, west Asia, central Asia, यहाँ के मुस्लिम यहाँ पे आ सकते हैं। तो वे चाहते थे मुस्लिमों का देश बने लेकिन इस्लामिक नेशन ना बने, ये एक अंतर्विरोध। इसलिए सेकुलर स्टेट बनाए ना बनाए, कंफ्यूजन था कि सेकुलर स्टेट बनाए या ना बनाए। दूसरा कंफ्यूजन कि लैंग्वेज क्या रखें, पंजाबी रखें, बलूच रखें, सिंधी रखें, पाश्तो रखें, उर्दू रखें, क्या रखें। अब देखिए यहां पर डोमिनेट किसका आपका करीब चालीस परसेंट कौन लोग हैं, पंजाबी। लेकिन Pakistan में लैंग्वेज डिक्लेयर क्या की ये दोस्तों सेवन परसेंट वाली उर्दू। यानी कि अब देखिए सिंधी क्यों बोलेगा उर्दू, पंजाबी क्यों बोलेगा उर्दू, पाश्तो क्यों बोलेगा उर्दू, बलूची क्यों बोलेगा उर्दू। चलो हम मानते हैं बलूची तीन परसेंट है, लेकिन वो सेवन परसेंट वाला उर्दू क्यों बोलेगा? और खास तौर से बंगाली जो है वो क्यों उर्दू बोलेंगे? हमारा सोनार बंगला, वो बंगाल का बात कर रहे थे। दोस्तों लैंग्वेज लैंग्वेज नहीं होती, लैंग्वेज में क्या होता है, लैंग्वेज में हमारा लिटरेचर होता है, लैंग्वेज में हमारे कस्टम होते हैं, लैंग्वेज में हमारी परंपरा होती है। लिटरेचर में क्या होता है भाई, लिटरेचर से पता चलता है कि हमारी कल्चर क्या है, हमारी संस्कृति क्या है। मदर टंग को आप छीनने का प्रयास करेंगे तो बांग्लादेश वो देश था जहां पर दोस्तों क्या था, पहली बार कोई दुनिया में देश बना वो on the base of language शुरुआत हुई। जब उर्दू लैंग्वेज दोस्तों पूरे देश की लैंग्वेज डिक्लेयर की गई Pakistan के अंदर, तो बांग्लादेश के अंदर बाकायदा आंदोलन चला। और आपको आश्चर्य होगा, उस आंदोलन को समझाने का प्रयास नहीं हुआ बल्कि दबाने का प्रयास हुआ। ढाका यूनिवर्सिटी के दो प्रोफेसर तक को मार देगा, स्टूडेंट कितने मरेंगे आप कल्पना कर सकते हैं। तो क्या होगा, बना तो ये उर्दू। और बेटा ये उर्दू लैंग्वेज कौन सी, इस उर्दू लैंग्वेज को कहा गया था कि मुजाहिर, मुहाजी, मुजाहिर कौन है? वो यार वो लोग जिनका ये कहता है कि जिनका अपना कोई देश नहीं होता, जो दूसरे देश से आएंगे। मुजाहिर कौन है? जो मुजाहिर हैं वो वो लोग हैं जिनका अपना कोई देश नहीं होता और जो क्या दूसरे देश से आएंगे। यूपी बिहार से जो लोग गए थे, जो कि हमारा Pakistan बना है, उनको सबको क्या कहा इन्होंने, मुजाहिर, मतलब मुजाहिर कहा कि तुम क्या हो, मुजाहिर हो।
मुजाहिर के नाम से कहा। हालाँकि जो मुजाहिर शब्द है दोस्तों, ये जो वर्ड है ये कहाँ से आया था दोस्तों? ये आया था मोहम्मद साहब से। जब मोहम्मद साहब मक्का से मदीना, यानी कि सॉरी सॉरी मक्का मक्का से जब मदीना गए तो उनको मुजाहिरान कहा गया था और वहीं से शब्द निकला था आपका मुजाहिर, तो मुजाहिर कहा गया। तो जो लोग जिसको आज Pakistan ने कभी स्वीकार ही नहीं किया, Pakistan के पंजाबी ने स्वीकार किया, इनको मुजाहिर कहा गया कि तुम तो दूसरे देश से आए हो, तुम हमारे नहीं हो, उनकी भाषा को तुमने पूरे देश की भाषा डिक्लेयर कर दिया। ये एक कॉन्फ्लिक्ट रहा Pakistan के अंदर। तो बहुत सारे के अंतर विरोध हैं, बहुत सारे क्या आपके अंतर विरोध जो Pakistan के अंदर देखने को मिलेंगे और Pakistan में हमेशा क्या होगा, टकराव का कारण बनेगा। यानी कि मुहाजिर, सॉरी मुहाजिर, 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 मुहाजिरान, सॉरी। चलिए बेटा आगे देखें, रिलीजन की दोस्तों बात करें तो रिलीजन क्या आपका 96% आपका क्या इस्लाम स्टेट रिलीजन, और यहाँ पे बेटा आपका क्या हिंदुइज्म देखें, और ये क्रिश्चियनिटी, ये अहमदिया, और ये आपका बेटा अदर्स अहमदिया। अब ये सभी हम चर्चा करेंगे अहमदिया के बारे में। हम माइनॉरिटीज़ की बात करें दोस्तों तो 1951 में देखें, यानी कि जब ईस्ट और वेस्ट Pakistan एक था तो तकरीबन दोस्तों वहाँ पर क्या थे 12.9 यानी थर्टी परसेंट वहाँ पर हिंदू थे, वेस्ट और आपका जो ईस्ट Pakistan दोनों को जोड़कर। अगर हम वेस्ट में बात करें तो करीब 1.6 हिंदू थे, बाकी अदर कम्युनिटी को लगाकर जो माइनॉरिटी थी 2.9 आपका कहाँ पर था, वेस्ट में था। हम ईस्ट में बात करें तो तकरीबन 22% और, और भी अदर जो माइनॉरिटीज़ को मिलाकर 23%। हम 2017 के सेंसस की बात करें तो आज Pakistan के अंदर इतना मुस्लिम है और इतना बेटा आपका क्या है माइनॉरिटीज़ है, इसमें हिंदू करीब 1.73%, क्रिश्चियनिटी, अहमदिया ये अलग अलग। दोस्तों अहमदिया ये भी एक बड़ा 22%, point two two, point two two percent. बहुत अत्याचार दोस्तों अहमदिया के ऊपर हुए हैं वहाँ पर। अहमदिया को कभी भी पाकिस्तानियों ने जो है उनको एक इस्लाम का पार्टी नहीं माना। इवन ये तक था कि जब आ, बाद में जब सरकारें आई तो अहमदिया की अगर कोई बताया था कि हम अहमदिया हैं तो उनको सरकारी नौकरी से निकाल दिया गया। अहमदिया का अगर किसी प्रकार का कोई बताता है मैं अहमदिया हूँ और मैं अहमदिया के लिए काम करता हूँ तो क्या है कि अहमदिया प्रैक्टिस को मानता हूँ, तो उनको दोस्तों क्या था कि तीन तीन साल तक की सज़ा के प्रोविज़न किए गए। ये तक स्थिति क्या थी Pakistan के अंदर बनाई गई। परिणाम ये हुआ कि अहमदिया जो है दोस्तों, अहमदिया अगर Pakistan को छोड़कर इन्होंने अपना जो फिर ऑफिस बनाया, जो सेंटर बनाया, वो जाकर कहाँ पर बना लिया अपना, अब ब्रिटिश के अंदर बनाया, ब्रिटेन के अंदर बनाया। अहमदिया दोस्तों क्या है कि अहमदिया की अगर हम बात करते हैं तो अहमदिया पूरा एक मूवमेंट के दोस्तों है। इनका मानना यह था, इसको अहमदिया कादियानी भी इनको कहा जाता है। और अहमदिया की जो बेटा शुरुआत हुई थी, वो शुरुआत हुई थी दोस्तों आपकी कब, ये <clears throat> अट्ठारह सौ इक्यानवे में, यानी कि अट्ठारह सौ इक्यानवे में मुस्लिम लीग की स्थापना से पहले ही अहमदिया मूवमेंट की स्थापना हुई थी। अहमदिया का कहना यह है दोस्तों, जब हम अहमदिया की बात करते हैं, अहमदिया ये कहते हैं कि मोहम्मद साहब जो हैं वो आखिरी नबी नहीं थे, बल्कि उसके बाद और भी नबी आए हैं। और ख़ुद जो उसके स्थापना करने वाले थे, यानी कि हम स्थापना की बात करें, जो स्थापना की गई थी मिर्ज़ा गुलाम अहमद, तो मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने खुद ही अपने आप को नबी कह दिया था कि मैं खुद नबी हूँ, तो तभी से दोस्तों क्या था, विरोध देखने को मिला। तो यानी कुल मिलाकर अहमदिया को Pakistan के अंदर मुस्लिम नहीं माना जाता। जबकि बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात, इनका जो पहला, यानी कि हम Pakistan का जो पहला आपका क्या था, डिफेंस मिनिस्टर था, हाँ विदेश, सॉरी विदेश मंत्री, फॉरेन मिनिस्टर, यानी कि आपका जफरुल्ला खान, जफरुल्ला खान वो भी दोस्तों क्या था आपका अहमदिया था। और साथ ही दोस्तों क्या था कि जो वहाँ का पहला नोबल मिला है, पहला नोबल दोस्तों आपका अब्दुल सलाम को मिला है। अब्दुल सलाम वो भी क्या था, अहमदिया था दोस्तों। यानी कि हम देखें तो अहमदिया एक इंटेलेक्चुअल क्लास के रूप में देखा गया, लेकिन जब शुरुआत में देखा कि अहमदिया को पावर का एक तरह से दिख रहा है कि पावर के सेंटर पॉइंट बन रहे हैं, विदेश मंत्री बनते हैं, क्योंकि जिन्ना खुद शिया थे, माइनॉरिटी थे। हम देखें तो वहाँ पर सुन्नी, Pakistan में देखें तो सुन्नी क्या है, प्रभुत्व है, या सुन्नी में से पावर में आते हैं, और सुन्नी वहाँ पर क्या मेजोरिटी में है। ये भी अभी मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ सिया और सुन्नी का भी, यानी कि एक सिया सुन्नी का भी कॉन्फ्लिक्ट वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों हम अहमदिया की बात करें तो अहमदिया का जो मेन सेंटर आपको देखने को मिलेगा, जो मेन जनसंख्या वो आपको पंजाब प्रोविंस में यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पर थोड़ा बहुत अहमदिया आपको दिखते हैं, बाकी पूरे Pakistan के अंदर थोड़ा बहुत यहाँ पर आपको दिख रहा है अहमदिया, थोड़ा बहुत यहाँ, लेकिन अब तो उतनी बड़ी संख्या भी नहीं रह गई। मोस्टली लोग कहाँ चले गए दोस्तों, ब्रिटेन या और देशों में जाके बस गए हैं। और आज करोड़ों की संख्या में, वैसे तो अहमदिया की संख्या करोड़ों की संख्या में है। हिंदू पॉपुलेशन को दोस्तों आप देखें तो हिंदू पॉपुलेशन आपको कहाँ देखने को मिलेगी, देखिए सिंध में, ये सिंध में और सिंध में दोस्तों यहाँ पर आप देखें तो सिंध में बड़ी संख्या में आपको हिंदू पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। थोड़ी बहुत ये आपका पंजाब में भी दिख गई, थोड़ी बहुत यहाँ बलूच में भी दिख गई, हाँ बलूचिस्तान में, लेकिन आपका हिंदू जो पॉपुलेशन है वो आपका सिंध में ज़्यादा। ये भी क्यों, ये भी मैं अभी चर्चा करूँगा। लैंग्वेज का दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया। Pakistan की दोस्तों हम बात करें तो उसका जो इकोनॉमिकल यानी कि इंडेक्स की हम बात करें तो जीडीपी हम देखें तो करीब कितने ट्रिलियन है, ये आपका नॉर्मल उसकी जीडीपी है दो सौ चौरासी करीब देखें बिलियन 2019 के अकॉर्डिंग ये ट्रिलियन में है, ये सब इसका आपने देखा। एग्रीकल्चर, ये इंडस्ट्री दोस्तों आपका, और ये सर्विस सेक्टर, सर्विस सेक्टर में भी Pakistan का अब क्या है काफ़ी बड़ी भूमिका है। और Pakistan के अंदर भी दोस्तों क्या है कि जो डायस्पोरा है Pakistan का भी बड़ी मात्रा में विश्व में छाया हुआ है, विश्व में है। हालांकि भारत के मुकाबले तो नहीं, क्योंकि दुनिया का जो सबसे बड़ा डायस्पोरा है वो इंडियन डायस्पोरा है, करीब 25 मिलियन का क्या है इंडियन डायस्पोरा है तो पूरी दुनिया में क्या दोस्तों, और बहुत ही मजबूत स्थिति में, डॉक्टर इंजीनियर साइंटिस्ट की स्थिति में। और इस बार आप जानते हो करीब हंड्रेड बिलियन डॉलर क्या है अपने भेजा है।
इंडियन डायस्पोरा ने। तो Pakistan को भी काफ़ी बड़ी मदद करता है Pakistan डायस्पोरा, जो Pakistan को फंड्स भेजता है। ये दोस्तों मैंने एक इकोनॉमी का एक इंडिकेटर मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। पर कैपिटा इनकम अगर हम देखें <clears throat> तो India की और Pakistan की, तो दोस्तों आप देखें सिक्सटीज़ में लगभग बराबर रही, बल्कि हमारी डाउन थी, इनकी थोड़ा अप हुई थी। लेकिन अगर हम पूरी Pakistan की जोड़ दें तो और ज़्यादा। और यहाँ तक आप देखें यानी कि 2015 तक आप देखें दोस्तों लगभग लगभग क्या रही, इक्वल रही। अब क्या हमारी जीडीपी जो है 2015 के बाद से वो क्या पर कैपिटा इनकम लगातार बढ़ी है। और यही दोस्तों आप देखें जीडीपी के बारे में तो India की जीडीपी ब्लू लाइन India की है और ग्रीन लाइन इनकी Pakistan की है। हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट यहाँ पर आपकी है आज की तारीख में, लेकिन स्टार्टिंग में आप क्या देखें तो आप 70 तक यानी 75 तक देखें तो लगभग हम लोग पैरेलल रहे, बल्कि तो उसके बाद दोस्तों क्या हमारी बढ़ती चली गई 60 तक तो क्या था हीरो था। लेकिन अगर मैंने अभी क्या बोला, अगर पूरी Pakistan जोड़ दें तो इसकी ग्रोथ अच्छी थी, हमसे ज़्यादा थी। जैसे मैं पश्चिमी Pakistan का इंडिकेटर आपको दिखाया। दोस्तों आइए डेमोग्राफी अभी हम लोग बात करते हैं। अब दोस्तों एक एक इसके जो भी इसके जो प्रांत हैं यानी जो इसके प्रोविंस हैं, हम एक एक को देखते हैं, उनसे थोड़ा आपको जानकारी मिलेगी कि Pakistan के अंदर की स्थिति कैसी है और उससे कि आप थोड़ा सा और बेटर आपकी अंडरस्टैंडिंग बनेगी। दोस्तों गिलगित बाल्टिस्तान और ये आपका गुलाम Kashmir जिसने कब्जा किया हुआ है। गिलगित बाल्टिस्तान की दोस्तों बात करें तो पीओके का, जिसको ये आज़ाद Kashmir बोलता है, ये गुलाम Kashmir, गुलाम Kashmir 2009 में से दोस्तों सीमित स्वायत्तता दी गई थी गिलगित बाल्टिस्तान को, और 2020 में दोस्तों क्या था, इसको इंटरिम क्या प्रोविंस बना दिया गया और पर्यटन गतिविधि के लिए, ट्रैकिंग के लिए, पर्वतारोहण के लिए इसको ओपन कर दिया गया। यानी कि जब भारत ने जम्मू Kashmir 370 का पूर्ण रूप से भारत में विलय कर लिया, जम्मू Kashmir का 370 को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया, तो उसके बाद Pakistan की भी कोशिश ऐसी रही है कि हम गिलगित बाल्टिस्तान को भी ऐसे ही करें। तो उसी स्टेप से 2020 में दोस्तों क्या था कि अंतरिम प्रांत यानी कि जो अदर आपके प्रोविंस हैं उनकी तरह ही बनाने का क्या क्या प्रयास किया। गुलाम Kashmir की दोस्तों बात करें तो Pakistan द्वारा नामत एक सौ शासी इकाई है, जहां पर दोस्तों क्या है, इनका अपना राष्ट्रपति खुद का है, प्रधानमंत्री खुद का है। जैसे हम स्थिति देखें 1965 तक जो हमारा Kashmir था, उस Kashmir के अंदर दोस्तों क्या दो शब्द चला करते थे, एक तो वज़ीर आज़म और दूसरा आपका सदर रियासत। तो वो स्थिति आज भी क्या है गुलाम Kashmir के अंदर Pakistan ने दी हुई है, यानी कि वहाँ बिल्कुल अलग स्थिति है। और वहाँ पर आप देखें दोस्तों तो करीब जो एग्रीकल्चर में यानी कि जो गुलाम Kashmir है वहाँ पर कृषि से क्या अच्छी खासी इनकम लोगों की होती है, यानी कि कृषि के माध्यम से क्या करते हैं, कमाई करते हैं। दोस्तों एक अगला स्वशासित संघ प्रशासित जनजातीय क्षेत्र यानी कि फाटा, ये आप देख रहे हैं दोस्तों आपका फाटा, ये।
हालांकि अब ये फाटा रहा नहीं है, इसको खैबर पख्तूनख्वा में क्या विलय कर दिया गया है। दोस्तों ये अर्धस्वायत्त आदिवासी क्षेत्र इसको कहते हैं, ट्राइबल एरियाज को मानते थे, लेकिन 2018 में इसको क्या कर दिया गया, खैबर पख्तूनख्वा में इसको क्या कर दिया गया दोस्तों, विलय कर दिया गया, खैबर पख्तूनख्वा में मिला दिया गया है। अब ये इंडिपेंडेंट नहीं है, इसको ख़त्म कर दिया गया। लेकिन दोस्तों जो ये रीजन है, इस क्षेत्र है, इस क्षेत्र में हमेशा बमबारी रही। और यहाँ पर ये जो इसका वजीरिस्तान है, वजीरिस्तान में तो आज भी क्या इसके ऑपरेशन चलते रहते हैं। और 2001 में हम देखें तो 9/11 के हमलों के बाद ये पूरा क्या था दोस्तों, आतंकवाद का प्रमुख केंद्र रहा था। यानी कि जब 9/11 का बाद आपका क्या अमेरिकन ऑपरेशन चला अफगानिस्तान के अंदर, तो काफ़ी बड़ी संख्या में इधर से भी तालिबान भागकर यहाँ पर आए और ये प्रमुख केंद्र बन गया था जहाँ पर आतंकवादी गतिविधि चली, चाहे वो तालिबान की हो। और फिर यहाँ पर Pakistan ने भी कई बार ऑपरेशन चलाए। और जब आपका दोस्तों वजीरिस्तान में Pakistan ने ऑपरेशन चलाए तो बदले में तालिबान ने क्या किया, Pakistan के अंदर मारना शुरू कर दिया था। इसलिए दोस्तों ये थी। और आज भी अक्सर क्या ऑपरेशन चलते रहते हैं। दोस्तों खैबर पख्तूनख्वा, जिसका पहले नाम क्या था दोस्तों आपका, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, यानी कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस। यानी कि हम देखें तो पहले इसका नाम था उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, बाद में इसका नाम बदलकर 2010 में इसका नाम रख दिया गया खैबर पख्तूनख्वा। और ये भी क्या था दोस्तों, पूरे दबाव में किसके, पख्तूनों के। पख्तून यानी कि पख्तून कहें, पख्तून कहें, पठान कहें, अफगान कहें, एक ही बात है। तो पख्तून यहाँ पर दोस्तों ज़्यादा हैं। जो ये पूरा बेल्ट देख रहे हैं, ये वाला जो मैं दिखा रहा हूँ, ये दोस्तों खैबर पख्तूनख्वा। तो इसका नाम दोस्तों क्या 2010 में उन्होंने चेंज कर दिया, खैबर पख्तूनख्वा कर दिया। ये दोस्तों क्या जनसंख्या और अर्थव्यवस्था के मामले में तीसरा बड़ा प्रोविंस है, तीसरा बड़ा क्या है, प्रांत है। भौगोलिक रूप से इसके चार बड़े प्रांतों में सबसे छोटा, जातीय पश्तून और हिंदू को बोलने वाले, यानी कि यहाँ पर देखें तो पश्तून भाषा के लोग, बौद्ध धर्म का दोस्तों ये गढ़ रहा है। हम देखें तो बौद्ध धर्म तो आप जानते हैं दोस्तों बामियान जो बुद्ध की जो मूर्तियाँ थी, तो वो भी दोस्तों यहाँ पर इसी बेल्ट के आसपास, यानी कि यहीं पर आपको जब बाद में आपका तालिबान ने उसको गिरा दिया था, यानी कि 96 के समय की बात करूँ गिराया था, तो वही 96 से 2001 के दौर में, तो वो दोस्तों ये वाला उसको कर रहा है पूरा पूरा। <clears throat> यहीं पर दोस्तों क्या आपका खैबर पास है, और खैबर पास दोस्तों वही है जो हमेशा भारत में एंट्री का रहा है कि जितने आप देखें भारत के ऊपर जो हमले हुए, चाहे वो हून आए हों, सिकंदर आया हो, जितने कुषाण आए हो, सबके जो हमले हुए बेटा आपके इसी खैबर पास से हुए हैं। तो खैबर पास बड़े मायने करता है। आज भी हम देखें तो Pakistan अफगानिस्तान के बीच में वही एक मैटर भी करता है। दोस्तों अगला आपका पंजाब, सबसे बड़ी आबादी वाला प्रांत।
देश का सिनेमा उद्योग हो, अधिकांश फैशन के उद्योग सब यहाँ पर स्थापित हैं। 47 में विभाजन के बाद रेड क्लिफ लाइन के द्वारा दोस्तों बना था। गरीबी की दर सबसे कम है, 40 प्रतिशत लोग शहरों में रहते हैं और यहाँ पर दोस्तों सूफिज्म का सबसे बड़ा क्या प्रभाव है। पंजाबी दोस्तों ये कम्युनिटी यहाँ पर जो उनकी है, ये हमेशा क्या रहती है दोस्तों, वहाँ के डोमिनेंस में है, यानी कि वहाँ पे हमेशा अपना प्रभुत्व चाहती है, चाहे वो सेना हो, पुलिस हो, पॉलिटिक्स हो, कहीं भी हमेशा ये पंजाबी अपना डोमिनेंस बनाए हुए हैं। आज भी आप देखेंगे पंजाब ही अपने आप को क्या करता है, जो वहाँ पंजाबी कम्युनिटी है वो अपने आप को हमेशा प्रभुत्व में रखना चाहती है। और यही जो दोस्तों पंजाबी कम्युनिटी थी, इसी की वजह से हम देखें तो इसी के व्यवहार के कारण था कि बंगालियों के साथ बहुत अत्याचार हुए। तो कहा कि जब आपका मुजीबुर रहमान जीत गए, मुजीबुर रहमान को सत्ता देने को मना कर दिया, तो उसके बाद दोस्तों ऑपरेशन सर्च लाइट चलाया गया, कर्नल टिक्का टिक्का खान, मतलब बूचर ऑफ बंगाल उसको कहा जाता है, जाकर वहां पर उसने, और दोस्तों अब देखें तो दुनिया का <clears throat> एकमात्र आर्मी का कहा जाता है कि जिसके द्वारा ओपनली ऑपरेशन चलाया गया था कि हम बंगालियों की नस्ल चेंज कर देंगे, कि इनको तो हम मुस्लिम नहीं बना पाए लेकिन हम इनके अगली नस्लों को चेंज कर देंगे। और कैसे, यानी कि आर्मी के द्वारा वहां पर रेप करवाए गए बंगाली महिलाओं के साथ में। और ये दोस्तों मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि अभी आप देखें शेख हसीना जब भी जाती हैं, यानी कि जो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना जब भी जाती हैं कहाँ पर यूएनओ बोलती हैं, तो यूएनओ जाकर कई बार इस बात को बोला है कि क्या होता है जेनोसाइड ही हमसे पूछो। तीन लाख तो दोस्तों Pakistan बताता है कि तीन लाख लोग वहाँ मारे गए, लेकिन उससे कहती है शेख हसीना कहती है जाकर, शेख हसीना कहती है कि इससे कहीं बड़ा नंबर है, कहीं बड़ी संख्या है जो वहाँ पर हत्याएं हुई, रेप हुए, बहुत बड़े नंबर। तो जेनोसाइड जो किया था Pakistan ने, कर्नल टिक्का खान ने, वो कहाँ पर किया था, बंगाल के अंदर किया था। दो सौ पचपन डोमिनेंस वहाँ पे हमेशा रहना चाहते हैं। अगला दोस्तों आपका क्या है, बलूचिस्तान। बलूचिस्तान का दोस्तों लैंड देखें तो करीब चालीस प्रतिशत लैंड है, लेकिन सबसे कम आबादी, सबसे कम पॉपुलेशन दोस्तों कहाँ पर आपका बलूचिस्तान यानी बलूच के अंदर है। लेकिन दोस्तों चार percent population, only four percent. B L A दोस्तों यहाँ पर बना हुआ है जो Pakistan से अलग होने की बात करते हैं, B L A Balochistan Liberation Army. Baloch people तो फिफ्टी टू परसेंट दोस्तों यहाँ पर है, अगर यहाँ पे देखें, और बाकी पश्तून भी एक बड़ी संख्या में दोस्तों यहाँ पर आ गए हैं। बाकी सिंध, पंजाबी, उज्बेक और तुर्कमान भी दोस्तों यहाँ पर रहते हैं। यानी कि हम देखें जो फोर परसेंट पॉपुलेशन है उसमें करीब फिफ्टी टू परसेंट आपके बलूच हैं, बाकी और भी लोग दोस्तों वहाँ पर आ गए हैं। ड्राई डिजर्ट क्लाइमेट है दोस्तों, हॉर्टिकल्चर का एक बड़ा सेंटर यहाँ पर है, नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा है। आपने एक सुई गैस सुनी होगी, उसके बहुत बड़े फील्ड दोस्तों यहाँ पर हैं। और करीब दो से तीन परसेंट जो उसका दोस्तों आपका एरिया है Pakistan, वो पूरा आपका Pakistan का टू बाई थर्ड एरिया वो कहाँ आपका बलूचिस्तान के अंदर मिलता है। बाकी दोस्तों आपका वन बाई थर्ड आपका ये किससे मिलता है, ये आपका सिंध से मिलता है। और सिंध में दोस्तों ये कराची है और यहाँ पे आपका ग्वादर पोर्ट है।
इंपॉर्टेंस क्या है ग्वादर पोर्ट के कारण, लेकिन यहाँ पे हमेशा ड्रिंकिंग वाटर क्राइसिस रहता है। बलूची जो है दोस्तों चीन का विरोध कर रहे हैं। बलूची चीन का विरोध करने के कई कारण हैं। एक तो बलूचियों को ये लगता है कि जैसे ही सी पैक पूरा तैयार हो जाएगा तो सी पैक पूरा तैयार होने के बाद ईजिली Pakistan क्या करेगा, हमारे रिसोर्सेज का, बेटा ये काशगर, आ, काशगर किसका दोस्तों, काशगर ये आपका सिंगजियांग स्टेट के अंदर चीन का, और यहाँ पर ये ग्वादर, इससे जोड़ने के करीब 3214 किलोमीटर करीब ये दोस्तों आपका पड़ता है, ये आपका एरिया पड़ता है करीब 3200 किलोमीटर, 214 किलोमीटर का आपका पूरा रोड। कि अगर ये बन के तैयार हो जाएगा और यहाँ से फिर क्या होगा, ईजिली हमारा क्या होगा, एक्सप्लोरेशन होगा हमारे रिसोर्सेज का। कुछ वैसा ही जैसे पूर्वी Pakistan का किया गया, किसके द्वारा, Pakistan के द्वारा। यानी कि Pakistan ने जिस प्रकार पूर्वी Pakistan का एक्सप्लोरेशन किया तो वैसे एक्सप्लोरेशन क्या करेगा Pakistan, यहाँ पर भी करेगा, चीन के साथ मिलकर हमारे रिसोर्सेज को निकालेगा। एक तो ये बड़ा रीजन। दोस्तों ग्वादर पोर्ट को जब डेवलप किया गया तो हुआ ये कि जो फिश कीपिंग एरिया है, भाई जैसे हम कहें फिश कीपिंग एरिया, वो क्या हो गया, काफ़ी दूर हो गया है। यानी कि यहाँ से जो मछलियाँ पकड़ते तो वो ख़त्म हो गई हैं, तो इनको दूर जाना पड़ता है। वो एक बड़ी समस्या है कि उसकी वजह से हमको दूर जाना पड़ता है ग्वादर पोर्ट के कारण। नहीं तो पहले क्या तो हम इजीली पकड़ लेते थे, छोटे छोटे नावों से भी जाके पकड़ लेते थे, लेकिन अब हम पकड़ नहीं पाते। मछली पकड़ना इनका मुख्य व्यवसाय था। जैसे मैंने कहा ड्राई, तो वहाँ पर दोस्तों पानी का ड्रिंकिंग वाटर क्राइसिस बहुत ज़्यादा है, पीने की समस्या बहुत ज़्यादा है। और एक बड़ी समस्या ये हुई है दोस्तों कि जो ये सी पैक बना है, ये शानदार एक हाईवे बना है, बनने लग रहा है। इसने क्या किया दोस्तों, कई गांवों को बीचों बीच में से क्या कर दिया, बांट दिया है। पहले मान लीजिए किसी गांव के व्यक्ति को इस अपने गांव के अंदर ही घूमना है और एक घर से दूसरे दोस्त के घर जाना है तो उसको पाँच मिनट लगती थी, लेकिन अब क्या हो, बीच में हाईवे बन गया और हाईवे को क्या किया, चारों ओर उन्होंने बाड़ बना दी है, जिससे उस व्यक्ति को भी चार चार पाँच पाँच किलोमीटर का रण घूमना पड़ता है, काटना पड़ता है। और दुख तो इस बात का होता होगा बलूचियों का कि ऐसे सरपराट से मतलब बहुत ही हाई फाई गाड़ियाँ चलेंगी, ट्रक चलेंगे, सब कुछ चलेंगे, हम लोग वहाँ पे चढ़ ही नहीं पाएंगे, हम जा ही नहीं पाएंगे और हमारे एरिया से निकल रहा है। तो ये चुनाव का विषय। दूसरा, बलूचियों को ये भी लगता है कि धीरे धीरे हमारी पहचान लुप्त तो हो रही है। पहले हम केवल बलूची थे, अब वहाँ पे पश्तून भी आ गए, अब वहाँ पे पंजाबी भी आ रहे हैं, और अब तो छोटी छोटी वहाँ पे चीन की कॉलोनियाँ दिखने लगी हैं, चीनी दिखने लगे हैं वहाँ पर। ग्वादर के आसपास पूरी चीनियों की बस्ती बन गई है कि अब हम धीरे धीरे हमारा और ज़्यादा क्या होगा, एक्सप्लोरेशन होगा, शोषण होगा। तो कुल मिला के बलूची लगातार, और बलूची दोस्तों अब से नहीं, बलूची पहले से ही क्या कर रहे हैं, Pakistan के अंदर अपने आप को आज़ाद होने की बात कर रहे हैं। हालांकि बलूचिस्तान को मैटर को लेकर मैं अलग से एक लेक्चर पूरा ले लूँगा, क्योंकि एक बड़ा लेक्चर उस पर दोस्तों होगा बलूचिस्तान पे, हल्का बता देता हूँ। ये चार दोस्तों क्या थे, प्रिंस स्टेट थे, कारन, मकरान, लासबेला और कलात। कलात ने दोस्तों कभी नहीं माना, बल्कि कलात ने तो अपने आपको घोषणा कर दी थी कि हम इंडिपेंडेंट हैं, 11 अगस्त को ही अपने आप को आज़ादी घोषणा कर दी थी। लेकिन बाद में in the pressure of Pakistan Kalat को दोस्तों क्या करना पड़ा, Pakistan में विलय की बात करनी पड़ी, यानी कि आपको बाद में क्या था, इनको मिला लिया गया, Pakistan को बाद में मिला, Pakistan में मिला लिया गया। तो जो यार खान थे, हाँ यार खान, यार खान थे, उन्होंने पहले कहा कि हम आज़ाद रहेंगे, स्वतंत्र रहेंगे, लेकिन Pakistan ने जब दबाव बनाया तो Pakistan के दबाव के बाद बाद में क्या पड़ा, कलात को भी मिलना पड़ा किसी Pakistan के अंदर। लेकिन कलात के खान के, यानी कि जो आपके पूरी रियासत थी, रियासत के जो अधिकारी लोग थे, मिलिट्री थी, उन्होंने कभी भी Pakistan के विलय को नहीं माना और वहाँ पर एक बार नहीं कई बार इंसर्जेंसी हुई है। वो हमेशा आज भी अपने क्या आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं। तो दोस्तों ये तो क्या है, मैंने कहा ना कि बलूचिस्तान की तो पूरी एक पूरी कहानी पूरी वो है, तो एक हम अलग वीडियो में चर्चा करेंगे, लेकिन अब से नहीं, वो पहले से दोस्तों क्या हो रहा है, बलूचिस्तान में इश्यूज हैं। दोस्तों अगला प्रांत बेटा आपका सिंध। सिंध तीसरा सबसे बड़ा प्रांत है दोस्तों, जनसंख्या में दूसरा बड़ा प्रांत है, यानी कि जनसंख्या में दूसरा बड़ा प्रांत है। और सिंधु नदी के किनारे जलोढ़ के मैदान, थार रेगिस्तान, पश्चिम भाग में क्या किरत पर्वत है, वहां पर दोस्तों आपका ये है। कराची Pakistan का मुख्य वित्तीय केंद्र है, जैसे हम लोग हमारा मुंबई है, ऐसे उनका कराची, और कराची से काफ़ी कंट्रोल करते हैं। यहाँ भी दोस्तों क्या है, सूफीवाद से ये भी क्या है काफ़ी प्रभावित है। तो Pakistan को हम देखते हैं, Pakistan is a pariah state या रोग स्टेट या failed state, पर मैंने क्या कहा, इस सबको हटाकर मैं इसको बोलता हूँ नॉट ए नॉर्मल स्टेट। एक नॉर्मल स्टेट तो नहीं है, क्योंकि जब तीनों की हम बात कर रहा हूँ, मैं बार बार कह रहा हूँ कि तीनों टर्मिनोलॉजी जो है, तीनों जो शब्दावली हैं, एक बार इन तीनों शब्दावलियों को देखें। पहले शब्दावली दोस्तों क्या आपका रोग स्टेट। रोग स्टेट को आउटला स्टेट भी कहा जाता है। ये जो रोग स्टेट है उसको आउट हम आउटला स्टेट। इसकी जगह दोस्तों एक शब्द आपका दिया जाता है जो आपका दुष्ट राज्य, यानी कि उसको कहा जाता है दुष्ट राज्य, हिंदी में दुष्ट राज्य। हालांकि रोग स्टेट हमारा कोई टर्म दिया हुआ नहीं है, ये जो टर्म दिया था पहली बार आपका आ, रीगन ने दिया था 85 में, और फिर बाद में डोनाल्ड ट्रंप ने 2017 में इसको क्या किया, दोबारा यूज़ किया था। रोग स्टेट रीगन ने किसको कहा कि जो वर्ल्ड की पीस को, शांति को क्या करें, उसके लिए खतरा हो, डेंजर हो, उसको उसने क्या कहा कि उनको क्या बोलेंगे, एक शांति के लिए जो खतरा है उसको बोला जाएगा। जो डब्ल्यू एम डी को पाना चाह रहे हो, डब्ल्यू एम डी को पाने के साथ साथ डब्ल्यू एम डी का यानी कि जो आपके nuclear weapons हैं उनका प्रसार कर रहे हो, टेररिज्म को बढ़ावा दे रहे हो, और दूसरा दोस्तों आपका क्या, टेररिज्म को बढ़ावा दे रहे हो और दूसरा वहाँ पर डिक्टेटरशिप हो, यानी कि अधिनायकवादिता हो। तो उसमें कई देशों को रखता है, अमेरिका रखता है, जैसे नॉर्थ कोरिया को बोलता है वो, ईरान को भी बोल देता है कई बार, इजराइल ईरान को बोल देता है। तो ये इस प्रकार का चलता रहता है, लेकिन हमने इस प्रकार का शब्द कभी किसी के लिए प्रयोग नहीं किया, भारत ने कभी प्रयोग नहीं किया। दूसरा दोस्तों आपका पेरियार स्टेट, बहिष्कृत राज्य। दोस्तों ये वो कंट्री होता है जो अपनी उत्तेजक नीतियों से जाना जाता है, ये मतलब बहुत ही उस अग्रेसिव फॉरेन पॉलिसीज होंगी, उसका नेचर कैसा होगा, विस्तारवादी होगा, यानी कि लगातार अपने आप को क्या अगर एक्सपेंड कर रहा हो, अपने आप को बढ़ाता जा रहा हो, साम्राज्यवादी इसको हम कह सकते हैं, वो होगा। और दोस्तों वहाँ का जो पॉलिटिकल सिस्टम बात करें, आइडियोलॉजी की बात करें, लीडरशिप बात करें, इन सब के कारण क्या दोस्तों उसको माना जाएगा कि ये जो कंट्री है वो क्या पेरियार स्टेट, इसके कारण किसके उसका जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसके कारण क्या है वो आपको उत्तेजक है, उसकी विचारधारा कैसी है वो उत्तेजक है, यानी और लीडरशिप भी क्या है लगातार अपने आपको एक्सपेंड करना चाहती है, तो उसको पेरियार स्टेट यानी कि बहिष्कृत राज्य। सॉफ्ट पावर की कमी, यानी कि सॉफ्ट पावर नहीं होगा, soft power, hard power, soft state और एक स्मार्ट पावर। सॉफ्ट पावर दोस्तों उसको कहा जाता है कि जो अपने नेशनल इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए वॉर या आक्रामक नीतियों को न अपनाकर बल्कि अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने का प्रयास करता है, और इन्फ्लुएंस के लिए चाहे इकोनॉमी की बात करें, साइंस की बात करें, अपनी कल्चर की बात करें, अपने कस्टम की बात करें, उनके माध्यम से, अपने नॉलेज के माध्यम से बात करें, वर्ल्ड को अपने इन्फ्लुएंस में लेकर नेशनल इंटरेस्ट को साथ, उसको सॉफ्ट स्टेट कहा जाता है। भारत की हम बात करें तो भारत सॉफ्ट पावर कंट्री भी, जैसे भारत का कल्चर की बात करें, भारत के साइंस की बात करें, भारत के एजुकेशन सिस्टम की बात करें, भारत के डायस्पोरा की बात करें, ये सब वो माध्यम है जिससे भारत को एक सॉफ्ट पावर भी कहा जाता है। हार्ड पावर होता है जो हमेशा अग्रेसिव मोड में रहता है, यानी कि वॉर के मूड में, लड़ाई के मूड में। अगर उसका नेशनल इंटरेस्ट को पूरा पूरा करना है तो वो हार्ड पावर से भी नीचकेगा, मतलब वॉर करने से भी नीचकेगा। सॉफ्ट स्टेट उसको कहा जाता है जो हमेशा अपनी फॉरेन पॉलिसी के नेशनल इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए भी हमेशा कंफ्यूज रहता है, डरता है कि मैंने ये किया तो ये हो जाएगा, ये किया तो ये किया हो जाएगा। लेकिन जो स्मार्ट पावर, इसको आज India को कहा जाता है कि India जो है आज एक स्मार्ट पावर की तरह बिहेवियर करता है, स्मार्ट पावर की तरह दिखता है। हार्ड पावर का भी नीचे दिखाई देगा और आपको सॉफ्ट पावर का भी नीचे दिखाई देगा। Pakistan के पास कुछ भी नहीं दोस्तों, Pakistan का भी मैं बताऊंगा, आप देखेंगे तो Pakistan बिल्कुल एक नॉर्मल, अब नॉर्मल स्टेट की तरह व्यवहार करेगा, एक वीकर पार्टी की तरह व्यवहार करेगा। पहला इनिशिएटिव हमेशा लेना, हमेशा। हम देखिए चार चार हमारे साथ वॉर हुए, चारों में इनिशिएटिव Pakistan ने लिया। ये निशानी है किसकी, कमजोर की। नॉर्मल स्टेट क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है क्योंकि जब भी कोई नॉर्मल स्टेट होगा तो वो अपने डिस्प्यूट को सॉर्ट आउट करने का प्रयास करेगा बाय द डायलॉग, जैसे हम चीन के साथ कर रहे हैं। We are the normal state. Normal state क्या करेगा? डायलॉग करेगा, बातचीत करेगा, डायलॉग को माध्यम बनाएगा बातचीत करने के लिए। लेकिन Pakistan नहीं करता।
Pakistan ने माध्यम नहीं बनाया डायलॉग को, Pakistan ने चार चार बार अटैक किए, हमने डायलॉग की शुरुआत की because we are the normal state. और आप देखिए चीन के साथ हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशन नहीं है, चीन के साथ हमारा कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन हमने इकोनॉमिक रिलेशन खत्म किए क्या? और Pakistan को देखिए, Pakistan के साथ जरा सा तनाव हमारा होता है, तत्काल कहता है हम भारत के साथ क्या नहीं करेंगे। आज कह रहा है गलती हो गई, हमने तीन वोट से सीख लिया। वो भी कहता है क्या सीखा क्या नहीं सीखा, वो हम लोग जब भारत Pakistan की बात करें तब भी हम देखेंगे क्या सीखा क्या नहीं सीखा। तो ये ये क्या ना कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स है। चलिए, तो सॉफ्ट पावर, तो भारत बेटा स्मार्ट पावर की तरह हार्ड पावर भी और सॉफ्ट पावर दोनों को लेके चल रहा है। हार्ड पावर सर्जिकल स्ट्राइक को आप देखें, जहां जरूरत हो वहां पर स्टैंड लेना। Pakistan तो जस्ट लाइक कॉलोनी, लेकिन भारत का स्टैंड लेता है। अमेरिका ने कहा कि आप रूस को कहो कि रूस एक आक्रामक कंट्री है, हमने नहीं कहा, हम दबाव में नहीं है, प्रेशर में नहीं आए। और आप देखें जिस प्रकार हमारे जो विदेश मंत्री जयशंकर जी हैं, जब उनसे कोई इंटरव्यू होता है, कोई साक्षात्कार, कहीं कुछ भी हो रहा है, किस प्रकार से वो स्टैंड कर अपनी बात को रख रहे हैं। और ये नहीं कि अभी की बातें हैं, भारत ने हमेशा इस प्रकार का नेचर रखा है, चाहे नेहरू जी की हम बात करें, इंदिरा जी की बात करें, बीच में हम देखें जो हमारा कोऑपरेशन गवर्नमेंट रही या थोड़ा सा पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी रही, थोड़ा बहुत हम देख सकते हैं उस समय, लेकिन हमेशा हमारा स्टैंड देखेंगे आपको हर पीएम का लगभग लगभग आपको बहुत अच्छा स्टैंड आपको देखने को मिलेगा। चलिए, तो दोस्तों मैंने कहा आपको सॉफ्ट पावर। अगला हम बात करें failed state. Failed state दोस्तों उसको कहा जाता है जो लॉस्ट कंट्रोल, यानी जो अपने कंट्री पर, अपने क्षेत्र पर क्या कंट्रोल लूज कर दे, यानी किसी एरिया पर ऐसा हो जहां पर वो उसको क्या कर दे, एरिया को, इस क्षेत्र पर क्या अपना कंट्रोल लूज कर दे। तो कुछ लोग यहाँ पर कहते हैं Pakistan एक failed state है, Pakistan को दुष्ट राज्य भी कह दिया गया कुछ के द्वारा कि अंतर्राष्ट्रीय शांति के लिए खतरा है। क्यों खतरा है? क्यों भाई डब्ल्यू एम डी का क्या कर रहा है, प्रसार करता है। भाई चीन ने डब्ल्यू एम डी बनाने में, न्यूक्लियर वेपन बनाने में मदद की किसकी? Pakistan की। इंदा मतलब ये अमेरिका के कहने पर कब बनाया Pakistan ने? 71 के बाद। मतलब ये तक जुल्फिकार भुट्टो ने कह दिया था कि हम घास खा लेंगे पर हम क्या करेंगे, वेपन बनाएंगे, हम वेपन बनाएंगे। और अमेरिका तिलमिलाया हुआ था क्योंकि अमेरिका को जिस प्रकार से चुनौती भारत ने 71 में, 71 में अमेरिका को सीधा चुनौती दे दी थी। अमेरिका ने सेवन फीट भेजने की बात करते हम सेवन फीट भेज रहे हैं, और भारत ने कहा जरा यो मत, क्योंकि रशिया के सबमरीन वहां पर तैनात थी, रशिया हमारे साथ खड़ा हुआ था, तो इसको अमेरिका ने सीधे सीधे अपनी चुनौती ली थी। तो अमेरिका खुद तो नहीं कर पाया, लेकिन चीन के द्वारा आगे कर कर चीन से मदद करा दी। और यही फिर आपका देखें तो यही अमेरिका, यही जो Pakistan है, ये Pakistan के बारे में एलिगेशन है कि इसने नॉर्थ कोरिया को पकड़ाया है, न्यूक्लियर वेपन बनाने में मदद की है, या जो कादिर खान था नॉर्थ कोरिया को मदद की है। यहीं से तो डब्ल्यू एम डी का प्रसार करने के बाद आपकी तरह टेररिज्म के बाद, टेररिज्म को तो एपी सेंटर हम लोग बोल रहे हैं, माम चर्चा करें एपी सेंटर क्यों बना टेररिज्म का ही। और दूसरा आपका डिक्टेटरशिप, अधिनायकवादी तो है। देखिएगा कई बार वहां पर कूप हुए हैं, चाहे अयूब खान की बात करें या हक की बात करें या आपका परवेज मुशर्रफ की बात करें, कई बार वहां पर तख्ता पलट हुआ है।
सत्ता मतलब तख्ता पलट। और आप देखें कितना रक्त रंजित इतिहास रहा है Pakistan का पिछले सत्तर सालों का। आप सोचिए कोई देश के प्रधानमंत्री को वहां की गवर्नमेंट क्या करती, फांसी, जुल्फिकार भुट्टो को फांसी दे दी गई थी। आप सबका देखेंगे यानी पहले प्रधानमंत्री की हत्या कर दी गई थी, फर्स्ट पीएम की। जिन्ना की लास्ट में स्थिति क्या हुई अगर आप उसको पढ़ेंगे कि बिल्कुल एकदम यानी कि आप जिन्ना को दो घंटे तक सड़क पे जिन्ना रहे, एम्बुलेंस का पेट्रोल खत्म हो गया था और बहुत ही गर्मी, जिस समय मतलब आप उनकी जो बहन है फातिमा, आ, तो उन्होंने अपनी किताब लिखी, उस किताब में पूरा वर्णन लिखा कि मैं भाई के चेहरे से मक्खियाँ बैठ रही, मक्खियों को उड़ा रही थी, इतनी तेज गर्मी वहाँ पर थी, यानी कि जिन्ना को हॉस्पिटल तक नहीं ले जा पाई थी वो, और कोई सिक्योरिटी का इंतजाम बहुत ज़्यादा नहीं था, सिर्फ एक गाड़ी और साथ में थी। तो इतनी स्थिति उनकी, मतलब आप देखेंगे बड़ा, अभी हम आगे चर्चा करेंगे। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे lack of legitimacy right to the make the collective decision, यानी कि वहाँ पर अगर कोई निर्णय लेना हो, सामूहिक कोई निर्णय लेना हो, तो कोई भी गवर्नमेंट ऐसी ना हो, कोई भी ऐसा सिस्टम वहाँ पे ना हो जो वहाँ पर क्या कर सके, अपने निर्णय को लेजिटिमेट कर सके, यानी कि वैध करा सके कि हम जो बोल रहे हैं, हम जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, ऐसा कुछ ना हो। गवर्नमेंट क्या लोगों से टैक्स लेना ले पा रही हो, उसको failed state कहा जाएगा। जो भी बच्चों वहाँ पे क्या पब्लिक है, पब्लिक को जो यानी कि आपकी पब्लिक सर्विस है, जो भी पब्लिक सर्विसेज हैं उसको मेंटेन ना कर पा रही हो, उसको इस्टेब्लिश ना कर पा रही हो, पब्लिक सर्विस सब कुछ आएगा, चाहे वो पुलिस प्रशासन की बात करें, एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, जो भी आपका, चाहे वो ट्रांसपोर्ट की बात करें, चाहे आपका रेलवे की बात करें, एयरलाइंस की बात करें, सब की बात करें, वो उपलब्ध ना करा पा रही हो। मिलिट्री भी क्या दोस्तों आपका, मिलिट्री यानी कि आउटसाइड एंड द स्टेट, यानी मिलिट्री, हाँ मिलिट्री जो है, जो वहाँ की आर्मी है वो लगातार क्या कर रही हो, हस्तक्षेप कर रही हो मामले में, तो उसको failed state कहा जाता है। लेकिन कुछ मापदंडों में हम देखें तो ऐसा नहीं कि Pakistan एक failed state के दिखता है। कुछ लोग कहना है कि जो खैबर पख्तूनख्वा की बेल्ट है और जब टीपीपी के साथ समझौता कर लिया कि वो ऑटोनॉमी के साथ रहेगा, ये स्थिति गिलगित बाल्टिस्तान में कोई इसकी सुनता नहीं है Pakistan की, तो उसको एक failed state की तरह कहा जाएगा। लेकिन अभी भी पूर्ण रूप से failed state नहीं, मतलब मैं मानने को तैयार इसलिए नहीं हूँ क्योंकि अभी भी लोग टैक्स दे रहे हैं गवर्नमेंट को, अभी वहाँ पर दोस्तों क्या पब्लिक सर्विस उपलब्ध है, दी जा रही है, चाहे वो कैसे भी हो लेकिन दी जा रही है। लोग ऐसे तो नहीं सड़कों पर उतर गए हों, लोगों ने पूरी बात को छोटे मोटे एरिया में इश्यूज हैं वो बात अलग है, लेकिन पूरा failed state में नहीं आएगा। लेकिन ये जरूर है कि नॉर्मल स्टेट भी नहीं है, कुछ बहुत ज़्यादा इश्यूज हैं वो बात सही है। दोस्तों एक आपका ग्लोबल स्विंग स्टेट, ये भी थोड़ा सा जान लीजिए क्योंकि अमेरिका कई बार हमारे लिए शब्द का यूज़ करता है, इसको भी जानना जरूरी है।
स्विंग स्टेट का जो दोस्तों शब्द है, ये 2012 में यूएस के प्रेसिडेंटल इलेक्शन में ये बात दोस्तों बढ़ाया था। इसमें यह था कि जो देश पिछले पाँच छः दशकों से वो शांतिपूर्ण तरीके से रह रहे हों, उन्होंने वर्ल्ड के पीस को क्या किया हो, मेंटेन किया हो, कभी पीस का वायलेंस ना किया हो, लेकिन वो चाहते हैं कि दुनिया में उनका क्या हो, एक बड़ा क्या हो, भूमिका हो, बड़ा एक रोल हो। उनके यहाँ पर अगर हम पॉलिटिकली बात करें तो वहाँ पर क्या मल्टी पार्टी सिस्टम हो, stability हो, मल्टी पार्टी सिस्टम हो, पॉपुलेशन अच्छी हो, और इसके अलावा दोस्तों क्या उसके पास में इकोनॉमिकली यानी वो अपना क्या उत्पादन उसने बढ़ा दिया हो। तो ऐसे रेस्पेक्ट द वर्ल्ड इंस्टीट्यूशन, यानी कि वर्ल्ड के जितने इंस्टीट्यूशंस को रिगार्ड करते हो, उन सब कंट्री को अमेरिका ने कहा कि वे क्या हैं, एक स्विंग स्टेट में भारत को भी रखता है, इसमें टर्की को भी रखता है, इंडोनेशिया को भी रखता है, भारत को भी रखता है, ब्राज़ील को भी रखता है। तो ये स्विंग स्टेट। तो अमेरिका आज भारत को स्विंग स्टेट कहता है। और आप देखें इसी वजह से जब न्यूक्लियर डील हमारे साथ की अमेरिका ने, तो अमेरिका ने भारत को कहा कि अब भारत जो है, दुनिया को कहा कि भारत जो है एक रेस्पॉन्सिबल कंट्री है, एक जिम्मेदार देश है, इसलिए एक जिम्मेदार देश के साथ हम एनपीटी सीटीबीटी पर साइन करे बगैर भी डील कर सकते हैं, क्योंकि भारत ने हमेशा एक जिम्मेदार रवैया दिखाया है, एक रेस्पॉन्सिबल का नजरिया दिखाया है। तो दोस्तों India का हमने देखा रोग स्टेट, तो आज Pakistan को रोग स्टेट कहना तो ठीक नहीं, लेकिन ये जो मैं कह रहा हूँ कि Pakistan को मैं क्या कहूँगा, अब नॉर्मल स्टेट, यानी कि आपका क्या है, एक नॉर्मल स्टेट Pakistan नहीं है। तो नॉर्मल स्टेट किसको कहा जाता है, अब नॉर्मल स्टेट किसको कहा जाएगा, नो, अब नॉर्मल स्टेट किसको कहा जाता है, जो ट्रबलसम नेबर, जो अपने पड़ोसियों के लिए क्या करता हो, हमेशा समस्या उत्पन्न करता हो, उसको कहा जाएगा कि अब नॉर्मल है, अब नॉर्मल है। टेररिज्म को क्या कर चुका हो, अपनी एक स्टेट पॉलिसी बना चुका हो, जैसा Pakistan ने किया, build India by the thousand cut. 71 के बाद जो Pakistan अपनी पॉलिसी लेके चला और जो लो इन, इन लो इंसेंटिव वॉर जो लेके चला, प्रॉक्सी वॉर जो लेके चला, तो वो वॉर का क्या था कारण? कारण ये था टेररिज्म को उसने पैदा किया, चाहे वो मुजाहिदीनों से शुरू किया हो, उसका फिर इधर लेके आपका चला। हाँ, डब्ल्यू एम डी का क्या कर रहा हो, यानी कि जो आपके nuclear weapons का प्रचार प्रसार कर रहा हो। नॉर्मल स्टेट क्या करता है, अपने प्रॉब्लम को रिजोल्व करने के लिए, डिस्प्यूट को सोल्व करने के लिए इंटरनेशनल लॉ को क्या करता है, बेस बनाता है। जैसे हम भारत की बात करें, भारत का नेचर पहले से नॉर्मल स्टेट वाला रहा है। बेरूबारी मामलों को आपको अगर आपने पॉलिटी पढ़ी हो, इंडियन पॉलिटी, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में प्रेम्बल के समय हम लोग चर्चा करते हैं, डिस्कस करते हैं बेरूबारी केस की, तो देखिए बात वार्तालाप के द्वारा। उसके बाद आप देखें तो बांग्लादेश के साथ में हम लोगों ने 2015 में क्या किया, लैंड एग्रीमेंट किया। और उसके बाद हम देखें जब हम ओशन का जो एरिया था उसको हम लोग डिवाइड ठीक से दोनों देश बैठ के नहीं कर पा रहे थे, तो हम कहाँ पर जाते हैं, दोनों भारत और बांग्लादेश पहुँच जाते हैं, कहाँ पर आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन। और 2016 में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो डिसीजन देता है उसको भारत शहर स्वीकार करता है, जबकि उसमें अगर हम फायदा देखें तो एरिया क्षेत्र किसको ज़्यादा मिलता है, बांग्लादेश को ज़्यादा मिलता है, लेकिन भारत तब भी उसको क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, स्वीकार करता है।
तो that is the behaviour of the normal state. But abnormal state dialogue की बात नहीं करेगा, नेगोशिएशन की बात नहीं करेगा। वो किसके, Pakistan क्या है एबनॉर्मल स्टेट, डायलॉग के थ्रू नहीं, नेगोशिएशन के थ्रू नहीं, जिद्दी रवैया। परवेज मुशर्रफ जब भारत आए, आगरा जब सबमिट हुई, तो आप उसको जब मैं हालांकि भारत Pakistan में बताऊंगा, तो भाई मतलब परवेज मुशर्रफ बात तक नहीं की अटल बिहारी वाजपेयी आए क्यों थे भाई तीन दिन के लिए, बस ताजमहल देखने के लिए आए थे, जिसके लिए आए थे जो बात करें वो बात ही नहीं की, एकदम एटीट्यूड किस बात का, I don't know. वो चर्चा हम लोग करेंगे कि क्या किस बात का एटीट्यूड है। एटीट्यूड आप देखिए क्या है इसके पास ऐसा जो एटीट्यूड। दोस्तों India पाक की जो दुश्मनी है उसको कहा जाता है कि इंटरनल दुश्मनी है। कैसी दुश्मनी? जस्ट लाइक जैसे पैलेस्टाइन और ज्यूस के बीच में, तमिल और सिंगालीज के बीच में है, उससे तुलना की जाती है कि India Pakistan की जो दुश्मनी इस प्रकार की दुश्मनी है। यहाँ तक जो आपका स्टेफन पी, पी कोहेन थे, उनका कहना ये था, उनकी जो बुक थी शूटिंग फॉर सेंचुरी, ये पूरी सेंचुरी पूरी सदी के लिए क्या है, अपनी इस बुक के अंदर चर्चा करते हैं कि जो ये दोनों देश हैं, दोनों देश क्या है, अगर प्रॉब्लम रिजोल्व भी कर लेंगे तो भी क्या रहेंगी, इनकी दुश्मनी बनी रहेगी। जितनी प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो सरकी का मामला हो, चाहे वो आपका रण ऑफ कच्छ का मामला, वही रण ऑफ कच्छ का आपका हो गया, सियाचिन का मामला हो, आपका Kashmir का मैटर हो, सोल्ड आउट भी कर लेंगे तब भी क्या होगा, पूरी सेंचुरी क्या होगी, लड़ते रहेंगे। उस प्रकार की क्या राइवलरी है दोनों के बारे में, ये, ये कहा जाता है उनके बारे में। ये Pakistan बिहेवियर का कारण। अब देखिए क्यों इस प्रकार की स्थिति है दोस्तों। एक तो पहले क्या कुछ फंडामेंटल प्रॉब्लम्स हैं। क्या फंडामेंटल प्रॉब्लम क्या है? कॉन्फ्लिक्ट ऑफ आइडेंटिटी, यानी Pakistan के अंदर क्या है कि मेरी आइडेंटिटी को प्रॉब्लम है, जो मैंने आपको कहा था कि दोनों और क्या है आपके hostile country. Deep sense of insecurity in Pak, यानी Pakistan के अंदर क्या है कि एक डीप सेंस है कि मैं इनसिक्योर हूँ और आइडेंटिटी की मेरा वजूद, Pakistan का मानना यह है कि मेरा वजूद भारत ने कभी स्वीकार ही नहीं किया, और मानता है कि भारत में बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो आज भी अखंड भारत की बात करते हैं, तो वो कहीं ना कहीं मेरे को क्या करेंगे, मेरे आइडेंटिटी क्राइसिस है। Pakistan का नेशनलिज्म को हम देखें दोस्तों तो तकरीबन आप देखें 99% क्या है, हेट भरा हुआ है किससे, India से। केवल 1% ऐसा है जो Pakistan से, भारत से प्यार नहीं, Pakistan से प्यार करता है। यानी कि हम देखें तो Pakistan कौन सा देश, मैं एक मूवी मुझे याद है, आ, आ, मूवी थी गदर, तो उसमें जब वो मुख्य कलाकार थी और जो आ, मैं नाम भूल गया, सनी देओल जी और अमीषा पटेल जी का जो किरदार था मुझे वो याद आ गया। तो वो जब कह रहा मैं कबूल कर लूँगा, कबूल करने के बाद कबूल है, कबूल है, कबूल है, लेकिन कहा कि तुम ये कहो हिंदुस्तान मुर्दाबाद, तब हम मानेंगे तुम क्या हो, एक रियल क्या हो, पाकिस्तानी हो। और फिर आपको याद होगा कि वो नलका <laughs> सब चीज़, वो एक विषय अलग था, लेकिन वो बहुत सही चीज़ दिखाई गई थी, क्योंकि Pakistan का पूरा पॉलिसी, पूरा बेस क्या है, India हेटेड है। Pakistan का वजूद दुनिया का जानते Pakistan कौन, अच्छा वो कंट्री जो हमेशा India के ऊपर अग्रेसिव रहता है, India से लड़ने मरने के लिए तैयार रहता है, वो एक Pakistan प्रॉब्लम दोस्तों आपका बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। पाक का दोस्तों क्या है कि पाक कभी भी क्या ना बिलीव नहीं कर पा रहा इस बात को कि यानी उसको लेके नहीं चल पा रहा, और इंडियन मेजोरिटी पॉपुलेशन को मानता है कि don't accept formation of the Pak, और वो अखंड भारत की बात करते हैं। Pakistan इस बात को बहुत ज़्यादा क्या करता है, महसूस करता है, बिलीव करता है कि India की बड़ी पॉपुलेशन ऐसी है। अभी हम चर्चा करेंगे दोस्तों। और पाक है दोस्तों सेकेंड स्टेट, यानी कि आफ्टर इसराइल, तो रीजन के बेस पर ये दूसरा स्टेट है जो इसराइल के बाद बना, और टू नेशन थ्योरी को लेकर बना। लेकिन टू नेशन थ्योरी जो थी Pakistan की, वो दोस्तों क्या हो जाती है, फेल हो जाती है। कब? 1971 बांग्लादेश फॉर्मेशन हो जाता है in the basic of the language, जो मैंने कहा था आपका बंगाल के लेकर कि हम उर्दू नहीं मानेंगे, जिसमें रोल India का माना जाता है। और जैसे जो जब India का रोल माना जाता है तो डीप साइंस में क्या है, अब तो India जब मेरे दो टुकड़े करा दिए, India अब भी टुकड़े करा सकता है। और आपको याद होगा जब प्रधानमंत्री मोदी जी लाल किले के प्राचीर से जब बलूचिस्तान की बात कर देते हैं, चर्चा कर देते हैं, तो ये एक बड़ा इशू बन गया था, बड़ा मुद्दा बन गया था Pakistan के अंदर। क्या आप बलूचिस्तान को भी अलग करने की बात करेंगे? और आपने अगर कुछ मूवीज़ वगैरह देखा हो तो बलूचिस्तान को बोलते भी हैं, यूट्यूब पर वीडियोस भी आप देखते होंगे, जगह जगह इस बात आती भी है, बलूची कहते हैं मदद करो। एक बी एल ए के ऊपर एक मूवी भी आई थी दोस्तों, मैं नाम भूल गया, उसमें इमरान हाशमी थे और वेब सीरीज थी शायद वो, उसमें दिखाया गया साहब फ्लड ऑफ कुछ ऐसा, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, फ्लड ऑफ ब्लड कुछ ऐसा था मूवी का नाम, मुझे याद नहीं आ रहा वेब सीरीज। उसमें दिखाया गया, बहुत अच्छे दिखाया गया, कभी समय मिले देखिएगा, मैं अगली बार जब लेक्चर दूँ बता दूंगा कौन सा मूवी थी वो। चलिए दोस्तों, <clears throat> Pakistan के नेचर ये डीप, तो दोस्तों अब क्या है कि India को जब वो देखता है कि India की इतनी विषमता, और दोस्तों India की इतनी विषमता के बाद भी India अपने आप को लेके चल रहा है। तो बड़ा इंटरेस्टिंग बात यह है कि दुनिया का कहना दोस्तों ये था, सिक्सटीज़ में हम बात करें, सेवेंटीज़ में हम बात करें, तो बहुत सारे पॉलिटिकल स्कॉलर का कहना ये था कि जितनी India के अंदर डाइवर्सिटी है, विविधता है, वो चल ही नहीं सकती, वो पॉसिबल ही नहीं है, संभव ही नहीं है। क्या संभव नहीं है कि India की इतनी बड़ी क्या चल जाए, पूरी आपकी क्या चल जाए, India की इतनी बड़ी विषमता को India लेके चल जाए, प्रॉब्लम ही नहीं है, मतलब टूट जाएगा, बिखर जाएगा India. लेकिन हमने India को एक कामयाब करके दिखा दिया दोस्तों। और ये तो हमारी डेमोक्रेसी की खूबसूरती, इसको कहा जाता है वाइब्रेंट डेमोक्रेसी, जीवंत लोकतंत्र।
टकराव हैं, टेंशन्स हैं, मुद्दे हैं, झगड़े हैं, लेकिन फिर भी हम अपनी डेमोक्रेसी को इतनी कामयाबी तरह से लेके चल रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को लेके चल रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को हम लेके चल रहे हैं। काफ़ी हम लोग आगे तक दोस्तों बढ़ते चले जा रहे हैं। इतनी डाइवर्सिटी, ऐसा नहीं था कि हमारे सामने चैलेंजेस नहीं थे। हमारे यहाँ भी समाज का बंटवारा था, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, वर्ग के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, भाषा के आधार पर। हमने कितने खूबसूरत तरीके से आठवीं अनुसूची 22 लैंग्वेज को शामिल कर लिया, उसके बाद आर्टिकल उनतीस दे दिया कि भारत का प्रत्येक नागरिक अपनी धर्म, वो अपनी लिपि, भाषा, संस्कृति बनाए रखने के लिए आजाद है। समाज के अंदर डिवीजन था कि अपर कास्ट, हम लोअर कास्ट, उसके लिए सब व्यवस्था की, सोशल जस्टिस लाने का प्रयास का संविधान के माध्यम से किया और किया, ला रहे हैं, कर रहे हैं, स्टेब्लिश कर रहे हैं। इश्यूज हैं, समस्याएं हैं, विवाद हैं, लेकिन सब कुछ क्या हो रहा है, एक पॉलिटिकली तरीके से, कॉन्स्टिट्यूशन के तरीके से सॉर्ट आउट कर रहे हैं। झगड़े हो रहे हैं, विवाद हो रहे हैं, डायलॉग्स हो रहे हैं, विवाद कर रहे हैं, हम लोग सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन सॉर्ट आउट कर रहे हैं। इसी वाइब्रेंट डेमोक्रेसी के बारे में दुनिया में कहा जाता है कि भारत ही वर्ल्ड की लीडरशिप देगा। क्यों? क्योंकि भारत इतनी डाइवर्सिटी को जब लेके चल रहा है और बड़ी कामयाबी से लेके चल रहा है, तो वर्ल्ड में भी तो दोस्तों क्या विविधता है। अफ्रीकन है, एशियन है, यूरोपियन है, रशियन है, अमेरिकन है। अफ्रीका में चौवन देश, 54 कंट्री अफ्रीका के अंदर हैं, वो भी आपस में। तो इतनी सारी डाइवर्सिटी जो दुनिया में है, तो India में वो क्षमता है कि जो India खुद अपने आप पर इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी को लेकर चल रहा है और डाइवर्सिटी के बाद क्या कर रहा है, मेंटेन कर रहा है। ये तो दोस्तों हमारी सबसे, मैं, मैं खुद सोचता हूँ कि इतनी डाइवर्सिटी को लेकर चलना, अलग अलग फिरके, अलग अलग सोच, अलग अलग कल्चर, अलग अलग सब चीज़ों के बाद, लेकिन फिर भी हम लोग एक लेकर चलना है, unity in diversity, that is a vibrant democracy. इस दम पर हम कह सकते हैं दुनिया को India लीडरशिप देगा तो वर्ल्ड क्या होगा, बेटर डेमोक्रेटिक होगा। इसी के बाद पर तो हम लोग बोलते हैं यूएनएससी में कि हमको मेंबर बनाओ, क्योंकि India बनेगा तो India एक डेमोक्रेटिक कंट्री, डेमोक्रेसी लाएगा सब इंस्टीट्यूशंस के अंदर, हमें एनएसजी मेंबर बनाओ। इसी दम पर भारत कहता है दोस्तों। तो Pakistan को लगता है कि यार India इतनी डाइवर्सिटी को लेकर चल रहा है, वो चल पा रहा है, उसको कैसे। तो ये सब चीजें जब 1971 में क्या हुआ, Pakistan टूटा, भारत का रोल देखा कि इतनी India लेके चल रहा है, हक मतलब, मतलब बहुत बड़ी मात्रा में विषमता को लेके चल रहा है, और मैंने यहाँ पे खुद विषमता, तो India को हम लोग क्या करेंगे, बदला लेंगे, रिवेंज लेंगे। तो रिवेंज ने दोस्तों दोस्तों हालांकि 47 से थी और बाद में क्या बहुत ज़्यादा अंदर आगे चली गई। तो India ने क्या, Pakistan ने क्या क्या पॉलिसी को अपनाया, Pakistan की जो पूरी पॉलिसी रही दोस्तों क्या रही कि हम India के सामने क्या करेंगे, बहुत सारे क्या थ्रेट्स क्रिएट करेंगे। तो पाक ने क्या किया, बहुत कॉस्टली पॉलिसी को क्या कर लिया, अडॉप्ट कर लिया। और जब कॉस्टली प्रॉफिट पॉलिसी का अडॉप्ट किया तो ये भी देखा कि उससे बेनिफिट कितना हो कितना नहीं। क्योंकि जब हम देखते हैं दोस्तों तो इंटरनेशनल रिलेशन में आप जानेंगे कि कॉस्ट और प्रॉफिट के एनालिसिस के आधार पर हम तय करते हैं दोस्तों रिलेशंस को।
रिलेशन को तय करते हैं। अगर हमारी दोस्तों कॉस्ट ज़्यादा है और प्रॉफिट कम है तो कोई भी देश क्या करता है, diplomacy को बेस बनाता है अपने नेशनल इंटरेस्ट को साधने के लिए। अगर दोनों इक्वलेंट हैं, यानी कि दोनों क्या है, इक्वल हैं, तो भी दोस्तों diplomacy को बेस बनाता है। लेकिन अगर प्रॉफिट ज़्यादा है, कॉस्ट कम है, तो तब वो क्या करेगा, थोड़ा अग्रेसिव मोड में आएगा, वो आक्रामकता रुख अपनाएगा। लेकिन Pakistan इसको पूरा एनालिसिस भी नहीं किया और एनालिसिस करे बगैर India के अगेंस्ट कूद गया। ओनली फीलिंग ऑफ रिवेंज, केवल रिवेंज, रिवेंज की फीलिंग, केवल क्या बदले की भावना। तो इसलिए मैं कहता हूँ mad child with loaded gun, यानी कि एक ऐसा पागल बच्चा और उसके हाथ में क्या दे दी गई, लोडेड गन दे दी गई, ये मार देगा किसी को भी। दैट्स वाई, क्योंकि क्या बदला लेना है, बदला लेना है, क्योंकि भारत ने हमको तोड़ा है, हम भारत की क्या तोड़ेंगे, यूनिटी को तोड़ेंगे। भारत में क्या बहुत सारी है ही विविधता, तो भाई सही बात है। हम, मैं तो हमेशा एक बात को बोलता हूँ, एक मेरे देसी लाइन में बोल देता हूँ, मतलब जो गांव की एक भाषा होती है कि एक माँ के जाए आपस में लड़ सकते हैं, मतलब एक माँ से माँ के बच्चे यानी कि भाई बहन, भाई भाई, बहने बहने आपस में लड़ सकते हैं, तो फिर भाई इतनी डाइवर्सिटी तो लड़ ही सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। तो वहाँ पर कहाँ घुसा जाए, चाहे वो Kashmir का इश्यू हो, चाहे वो खालिस्तान का मामला हो, चाहे नक्सलवाद की बात हो, चाहे आपका पूर्वोत्तर उग्रवाद की बात हो, आपको Pakistan की टांग आईएसआई की हर जगह आपको घुसी दिखेगी, हर जगह आपको Pakistan की टांग दिखाई देगी कि Pakistan घुसा पड़ा है, कुछ ना कुछ कैसे भी करे, क्योंकि रिवेंज, रिवेंज लेना, बदला लेना है। और उसने क्या किया दोस्तों, आपका लो इंटेंसिटी वॉर को स्टार्ट किया, यानी कि एक तरीके से आपका एक प्रॉक्सी वॉर स्टार्ट किया, जिसमें उसने क्या किया, नॉन स्टेट एक्टर को अपना प्रॉक्सी बनाया और क्या किया, bleed India with thousand cuts, यानी कि इस नीति को अपनाया। क्या होता है दोस्तों, अलेक्सिमेट्रिक वॉर जो होता है उसको क्या कहते हैं, एक ऐसा वॉर जो अट्रैक्शन लेके चलता है लंबा, और ये लंबा चल जाने वाला वॉर होता है कि बहुत लंबा चल सकता है। मतलब क्या है कि India को मुझे क्या करना है, साइकोलॉजिकली क्या करना है, थकाना है। और एक ऐसा वॉर कि मैं इससे लंबा लड़ूंगा, लंबा संघर्ष चलता रहेगा और काफ़ी लंबा मैं इसको क्या कर सकता हूँ, लेके चल सकता हूँ, कोई इशू नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ताकि मैं India को क्या करूँ, साइकोलॉजिकल क्या करूँ, थका दूँ, उस तरह की फीलिंग के तहत Pakistan लेके चला। तो दोस्तों इसके लिए Pakistan ने टेररिज्म को एक्सेप्ट किया, टेररिज्म को लेके चला। अब टेररिज्म को लेके चला, क्या लेकर चला, ये हम लोग बात करेंगे बाद में, क्योंकि जब हम अगली वीडियो, जब हम लोग अगला लेक्चर शुरू करेंगे भारत और Pakistan रिलेशन, तो हम उस पर बात करेंगे। लेकिन जो मैंने एक डीप इनसिक्योरिटी का जो उसके अंदर सेंस डेवलप हुआ, वो अब से नहीं दोस्तों, पहले से ही है। जैसे मैंने अभी क्या बोला आपको कि Pakistan एक ऐसा स्टेट दोस्तों है जो पहले नेशन बना, यानी कि जिन्ना ने कहा कि हम दो कौम हैं, और उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, 1947 स्टेट बना, और आज संघर्ष किसका है कि हम नेशन बने रहें, हम कैसे भी नेशन बने रहें, लेकिन नेशन बना नहीं रहा, जैसे आपको 1971 में ही टूट गया, और उसके बाद लगातार वो टूट ही रहा है, बिखर ही रहा है, और जगह भी बिखरने का क्या चल रहा है, उसका पूरा चल रही है, व्यवस्था चल रही है।
क्लियर दोस्तों, मेरी समझ में आ रही? तो चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। अब बेटा हम बात करें Pakistan के निर्माण की, यानी कि जो Pakistan का निर्माण है वो क्यों हुआ, कैसे, उसकी हम लोग बात करेंगे। देखिए दोस्तों, नेशनल बिल्डिंग की जब हम बात करते हैं, किसी भी कंट्री की नेशनल बिल्डिंग जो होती है, जिस आधार पर राष्ट्र का निर्माण हुआ होता है, यानी कि नेशन बिल्डिंग जिस पर हुई होती है, जिस बेस पर हुई होती है, वही क्या होता है बेटा, राष्ट्र के चरित्र का निर्माण करता है। आप चाहे रशिया को देखें, आप चाहे चीन को देखें, आप चाहे अमेरिका को देखें, आप चाहे भारत को देखें, किसी को भी आप देखें, देखना यह है कि राष्ट्र का निर्माण कैसे हुआ, हिंसा से हुआ, आंदोलन से हुआ, किस प्रकार से हुआ। चीन का निर्माण, चीन में कम्युनिस्ट रिवोल्यूशन हुआ, जो आपकी पार्टी थी पीपल्स आर्मी में पहले से थी, यानी कि वो पूरा आपका क्या था कि जो उसके एंटी थे, यानी कि केएमटी से लड़ने के लिए वहाँ पर क्या थी, कम्युनिस्ट क्रांति हुई थी, कम्युनिस्ट रिवोल्यूशन हुआ था, माओ से तुंग ने जो किया था। तो वह जब उस आर्मी ने, यानी कि जो पीपल्स आर्मी बनी थी, जब उसने केएमटी के अगेंस्ट क्या कर दिया, आंदोलन करके पूरा क्रांति करके वहाँ पावर में आ गए, तो उस आर्मी को क्या करना था, आर्मी खाली हो गई। अब आर्मी को पावर से यानी कि पॉलिटिक्स से दूर करने के लिए आर्मी को टारगेट दे दिए कि जाओ तिब्बत पे कब्जा करो, अब तुम्हें ताइवान पे कब्जा करना है। जब मैं चीन पर डिस्कशन करूंगा तो बताऊंगा 2050 तक के टारगेट हैं पीपल्स आर्मी के पास में कि तुम ये करो, तुम ये करो, अब क्या तुम्हें क्या करना है, दक्षिण चीन सागर पर कब्जा करो, अब तुम्हें दुनिया पर कब्जा करना है, चलो बीआरआई के साथ चलो कि जाओ वहाँ पर एक बेस कैंप बनाओ, यहाँ पर आपका सैन्य अड्डे बनाओ, क्योंकि होता भी है। अगर दुनिया में आपको सुपर पावर बनना है तो जैसे अमेरिका ने अपने क्या किया, जगह जगह नेवल बेस कैंप बनाए थे, आज चाइना वही कर रहा है। तो एंगेज करना किसको, अपनी आर्मी को, अपनी मिलिट्री को। लेकिन Pakistan ऐसा एंगेजमेंट नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया वो भी हम चर्चा भी करेंगे। पहले देखें तो Pakistan का निर्माण किस बेस पर हुआ, भारत का निर्माण किस बेस पर हुआ, इससे कहीं ना कहीं हमको पूरे राष्ट्र के चरित्र का पता चलेगा और हम अपनी पॉलिसी को क्या करेंगे, तैयार करेंगे। आइए देखें, India की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों India का जो निर्माण हुआ है वो मिडिल क्लास के द्वारा हुआ है, यानी कि मध्यम वर्ग के द्वारा हुआ है, मिडिल क्लास के द्वारा। और बाकायदा क्या है, पूरा आपका पॉलिटिकल मूवमेंट। मिडिल क्लास क्यों कहा गया दोस्तों, कि जो कांग्रेस पार्टी थी, आज तो खैर एक अलग बात है कांग्रेस पार्टी, लेकिन उस समय जब हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस में तो सभी लोग थे, कांग्रेस में सभी लोग थे, चाहे उसको दक्षिणपंथी कह लो, चाहे वामपंथी कह लो, चाहे मध्यम मार्गी कह लो, कांग्रेस में एक तरह से संगठन थी पूरा जो आज़ादी की लड़ाई लड़ रही थी। बाद में पॉलिटिकल पार्टी की तरह हुई, अलग विषय है, उस पर कभी हम लोग, मैं ये भी चर्चा करूंगा, भारतीय राजनीति पर भी एक चर्चा करेंगे, लेफ्ट पार्टीज़ क्या हैं, राइट पार्टीज़ क्या हैं, सेंट्रल पार्टीज़ क्या हैं, कहाँ से कैसे कैसे बनी। आपको पता होगा जो सुभाष चंद्र बोस और नेहरू के रिश्ते पहले बहुत अच्छे थे, लेकिन बाद में फिर वो वामपंथी दक्षिणपंथी की बातें शुरू हुई, वो एक अलग विषय है, लेफ्टिस्ट किसने कहा गया, राइटिस्ट किसने कहा गया, वो अलग विषय है, उस पर हम लोग ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। लेकिन फिर भी हम देखें जो कांग्रेस पार्टी थी जिसमें पूरा भारत का क्या था, सभी वर्ग शामिल थे, सभी क्षेत्र के लोग शामिल थे, सभी धर्म के, सभी वर्ग के, सभी जाति के, सभी आ, लोग शामिल थे, लैंग्वेज के, सबके लोग शामिल थे। मध्यम वर्गीय आंदोलन था। और दोस्तों क्या था, पॉलिटिकल मूवमेंट, यानी कि हम देखें तो आप देखते हो महात्मा गांधी जब 1915 में शुरू करते हैं सब चीज़ों को, तो आप देखें फिर उसका 1920, 1930 का आप देखें, 1942 का आप देखें, सब पॉलिटिकल मूवमेंट। कैसे घटना के बाद 1920 का जो आपका असहयोग आंदोलन वापस लिया गया, यानी कि आपका क्या था पूरा फोकस था कि वायलेंस नहीं, एक पॉलिटिकल मूवमेंट के माध्यम से। और दोस्तों आज भी आप देखें भारत में कभी भी कोई भी आंदोलन हो, कुछ भी हो, सब लोग क्या बोलते हैं, शांतिपूर्ण, शांतिपूर्ण, हिंसा नहीं कर रहे, हम हिंसा नहीं कर रहे। और सब चीज़ों सब देखें तो पूरा पूरा आपका आंदोलन हमेशा होता रहे। आज भी आंदोलन हो रहे हैं, चाहे वो किसानों का आंदोलन हो, कोई और भी आंदोलन हो, लेकिन आपको वायलेंस नहीं। कुछ एक घटना दोस्तों हर देश में हो जाती है, हर जगह हो जाती है, हर क्षेत्र में हो जाती है, हर बात जगह हो जाती है, लेकिन फिर भी आंदोलन के माध्यम से आपको हमेशा उस कोई भी अगर आंदोलन शुरू होगा, कोई भी मूवमेंट शुरू होगा, तो उसके जो लीडर्स हैं वो आपको हमेशा कहते मिलेंगे, क्या कहते मिलेंगे कि हम शांतिपूर्ण तरीके से करेंगे, हम पीसफुली करेंगे, ये बात कहते हैं आपको मिलेंगे आंदोलन दोस्तों। लेकिन यहाँ तो Pakistan का जो निर्माण हुआ वो एलिट क्लास के द्वारा हुआ, और बाय द वॉलेंस ऐसे नहीं मिलेगा Pakistan, लड़कर लिया जाएगा Pakistan. ये सेंस था किसका, एलिट क्लास का। आपको सर एलिट क्लास ये कहाँ से आ गई, ये Pakistan की एलिट क्लास क्या? आपको आश्चर्य होगा दोस्तों कि अगर हम Pakistan के फॉर्मेशन की बात करें तो रियलिटी बात ये थी कि एक बड़ा तबका Pakistan का फॉर्मेशन चाह ही नहीं रहा था Pakistan का निर्माण हो, मतलब सपोर्ट करने वाले कम और अपोज करने, विरोध करने वाले ज्यादा थे। और फिर इलीट क्लास, इलीट क्लास की वजह से बना। कौन थी वो इलीट क्लास, आइए जानते हैं। अगर हम Pakistan के निर्माण की बात करें तो हाजी साउदुल्ला, फिर आपका अहमद खान, सैयद सर सैयद अहमद खान, फिर चौधरी रहमत अली, फिर आपका मोहम्मद इकबाल, मौलाना इकबाल जिसको बोलते हैं, और फिर जिन्ना। इन तीनों चारों ने, यानी कि पहले हम बात करें तो हाजी सादुल्ला ने क्या शुरुआत की थी कि हमको क्या चाहिए Pakistan की बात, जो मांग शुरुआत की, कैसे शुरुआत की, पहले देखते हैं। लेकिन वहीं विरोध कर रहे थे कौन, विरोधियों के बारे में देखते हैं, पहले देखते हैं सपोर्ट कौन कर रहे थे, किन किन की मांग में क्या वो शुरुआत हुई, किसकी, Pakistan की, यानी कि Pakistan के निर्माण की बातें हुई। नहीं नहीं अभी हाँ कट लो, रोक दो।
तो दोस्तों आप देखेंगे कि जब हम बात करेंगे कि जो मैंने कहा लीडर्स जितने भी थे जिन्होंने शुरुआत की, तो थोड़ा सा समझिएगा और देखिएगा। और यही थी इलीट क्लास जिसने Pakistan की डिमांड की थी और जिसने Pakistan के निर्माण में अपनी बड़ी भूमिका को, बड़े रोल को क्या किया था, अदा किया था। तो हम देखें, पहले बात करें तो हाजी सादुल्ला दोस्तों ये बंगाल से थे और इन्होंने एक बड़ी बात बोली कि इस्लाम को अगर साउथ एशिया में ज़िंदा रखना है या इस्लाम को साउथ एशिया का एक अस्तित्व में रखना है इस्लाम को, तो इस्लाम को अस्तित्व में रखने के लिए दो आपको क्या चाहिए, दो ज़रूरतें हैं। पहला, या तो पॉलिटिकल पावर क्या हो, मुस्लिम के पास में हो, यानी कि जो सत्ता जो है वो किसके पास हो, मुस्लिम के पास में हो, पावर सत्ता आपके पास में हो, या फिर प्रोटेक्शन हो किसका, पॉलिटिकली। और देखो दोस्तों ये होता भी है कि अगर राजा का संरक्षण मिल जाता है किसी भी रिलीजन को तो वो फलता फूलता है। जैसा आप देखें अशोक ने बौद्ध धर्म को दिया तो फला फूला, श्रीलंका गया और जगह आपका अफगान वगैरह सब जगह पहुंचा। तो आप हमेशा देखेंगे जब भी शासक वर्ग ने जिस भी रिलीजन को, जिस भी धर्म को क्या दिया, संरक्षण दिया, वो फला फूला बड़ा ये हुआ। तो हाजी सादुल्ला इस बात को बोल रहे थे। तो कई पॉलिटिकल स्कॉलर का कहना यह है कि जो ये बात शुरुआत हुई यहीं से कि पॉलिटिकल पावर चाहिए, सत्ता चाहिए। जब ये बात बाद के लोगों ने सोची तो कहा कि भाई जिस प्रकार की डेमोक्रेसी की बात ब्रिटिश कर रहे हैं और उस प्रकार की डेमोक्रेसी में कि वोट देने का अधिकार होगा, राइट टू वोट होगा, तो क्या होगा, जिसकी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, जिसकी जनसंख्या ज़्यादा होगी, वो पावर में आ जाएंगे। तो हाजी सादुल्ला जो बात को बोल रहे थे वो कहीं ना कहीं पूरी होती हुई नहीं दिख रही थी। इसी बात को दोस्तों आपका सर सैयद अहमद खान ने कहा। ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से, अलीगढ़ से थे। ये देखिए बंगाल से, ये अलीगढ़ से। अब देखिएगा इंटरेस्टिंग बात मैं आगे बताऊंगा, समझिएगा इस बात को। इन्होंने कहा कि ब्रिटिश जिस प्रकार की डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं उसमें तो क्या होगा, वोट की वैल्यू किसकी होगी, हिंदुओं की होगी। तो उन्होंने ब्रिटिश से कहना शुरू किया कि भाई आप हमको ऐसे मत देखिए, डेमोक्रेसी की तरह से मत देखिए, आप हमें देखिए कि जिन्होंने क्या किया है, रूल किया है, जिनके पास में पावर थी, जिनसे आपने पावर को लिया। अगर आप इस तरह की डेमोक्रेसी को ला दोगे तो हमारे पास तो पावर रहेगी नहीं। हमको आप ऐसा सोचिए, अगर आपको पावर देने की बातें करनी तो आप थोड़ा सा मुस्लिम समाज को लेकर चलिए, मुस्लिम सोसाइटी को लेकर चलिए। और दोस्तों इन्हीं के समय अगर हम बात करें तो कांग्रेस की स्थापना हो चुकी थी, कांग्रेस की स्थापना हो चुकी थी। तो इन्हीं के बाद दोस्तों क्या था, जब ये इस प्रकार की बातें करनी शुरू करते हैं तो फिर बाद में आपका 1906 में क्या होता है दोस्तों, मुस्लिम लीग की स्थापना होती है।
और उसी समय देखें तो चौधरी रहमत अली, ये दोस्तों कैम्ब्रिज से पढ़े थे, इन्होंने एक नई बात बोल दी। क्या बात बोली कि भारत के अंदर यानी कि जो पूरा आप देखें तो इंडियन जो पूरा है, यानी कि जो Pakistan, भारत और अब बांग्लादेश को पूरे के बाद उन्होंने बोली कि तीन बनेंगे, तीन इंडिपेंडेंट स्टेट बनेंगे। एक तो बनेगा Pakistan जो नया नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को लेकर, जम्मू Kashmir को लेकर, ये सारा पंजाब पंजाब का बेल्ट थोड़ा इसमें आ जाएगा। फिर एक मुल्क के बंगाल, जिसमें बंगाल और असम, और आपको याद होगा कि जो आरएसएस के प्रमुख है मोहन भागवत जी, उन्होंने भी एक दो बार इस बात को बोला है कि असम तक नज़र थी Pakistan की, असम हमें मिलना चाहिए। तो ये रहमत अली इसी बात को बोल रहे थे। और तीसरा बनेगा उस्मानिस्तान यानी कि हैदराबाद, यानी कि उस्मान अली खान का जो था, आपको पता हैदराबाद को फिर आपका ऑपरेशन पोलो के द्वारा मिलाया गया था। तो ये इस तरह की बात बोल रहे थे कि तीन बनेंगे, यानी कि कहीं भी India की बात थी नहीं, भारत की बात थी नहीं, इन्होंने तीन partition की बात बोलनी शुरू कर दी। कब? यानी कि अठारह सौ, यानी कि आपका मुस्लिम लीग की स्थापना के समय की बात चल रही है, वो उससे बात करने लगे। उसके बाद देखो जो मौलाना इकबाल है, मोहम्मद इकबाल है, उन्होंने जिन्होंने पहले सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा गाया, और इन्होंने पहले कहा था कि भारत माता की दो आंखें हैं, हिंदू और मुसलमान, भारत माता की दो आंखें इन्होंने बोली थी। लेकिन बाद में ये बड़ा कंट्रोवर्सी वाला व्यक्तित्व है, बाद में फिर ये Pakistan की बात करने लग गया था कि ये दोनों कौम है, ये कभी एक साथ खड़ी नहीं हो सकती, एक साथ रह नहीं सकती, क्योंकि इनकी सोच विचार संस्कृति सब अलग है, एक साथ बैठ ही नहीं सकते। फिर दोस्तों उसके बाद आप देखें तो जिन्ना ने भी इसी बात को क्या क्या दोहराया और जिन्ना उसी बात को आगे लेके चले। जिन्ना ने ये माना जाता है, लेकिन पहले हम बात करें कि जिन्ना शुरुआत में क्या थे, एक अलग कंट्री की इनकी इच्छा नहीं थी, कि एक अलग देश की इनकी इच्छा नहीं थी। ये कहा जाता है कि जब 1940 में लाहौर अधिवेशन के अंदर जिन्ना ने डिमांड की सेपरेट स्टेट की, तो ये कहा जाता है कि जिन्ना वो कांग्रेस को दबाव में लेने के लिए, कांग्रेस के नेता को दबाव में लेने के लिए कर रहे थे, यानी कि पूरा प्रेशर में लेने की बात कर रहे थे। लेकिन 1946 का जब इलेक्शन होता है तो इन्होंने 1946 के इलेक्शन में बैटल ऑफ करबला बोल दिया कि ये क्या है, बैटल ऑफ करबला है और आप इसके लिए फाइट करें, लड़ें, यानी कि डायरेक्ट एक्शन की उन्होंने बात कर दी। दोस्तों मैंने कहा कि इस्लामिक नेशन के रूप में क्या था, यानी कि इस्लामिक नेशन के समर्थन नहीं थे कि हमको क्या कहें कि इस्लामिक नेशन बने, बल्कि क्या था इनका प्रैक्टिकली क्या था, ये पॉसिबल नहीं है, यानी कि ये मानते थे कि ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि Pakistan क्या बने, एक नेशन बने, मतलब आपका इस्लामिक नेशन बने। जिन्ना के बारे में अगर हम बात करें तो जिन्ना के बारे में बहुत सी किताबें लिखी गई, लेकिन उनकी बहन ने जो किताब लिखी और जिन्ना के बारे में जो बोला वो बड़ा मायने करता है।
और उन सभी आधार पर मैं कह सकता हूँ कि जिन्ना जो थे एक रिलीजियस लीडर नहीं थे, बल्कि एक पॉलिटिकल लीडर थे। जिन्ना वो थे जिन्होंने पॉलिटिकल एम्बिशंस के लिए या पॉलिटिकली इंटरेस्ट के लिए रिलीजन को क्या किया था, यूज़ किया था। फातिमा जो उनकी बहन थी वो अपनी किताब में जिक्र करती है इस बात का कि एक बार इनको नमाज पढ़ने के लिए एक मौलवी साहब ने कहा कि आप आइएगा और नमाज पढ़िएगा। तो ये बोलते हैं कि मुझे तो नमाज पढ़नी तक नहीं आती है, नमाज पढ़नी तक नहीं है, मतलब ये किस्सा है जो किताब में मेंशन है, नमाज पढ़नी तक नहीं आती है। तो मौलवी साहब ये कहते हैं कि आपको कोई तनाव नहीं लेना, नहीं आती कोई बात नहीं, वहाँ पर जब और लोग नमाज पढ़ रहे होंगे आप उनको देखा देखी करके करते जैसे वो करेंगे आप भी करते रहिएगा। यानी कि जो बात, यानी कि मुस्लिम के लिए एक अलग देश की मांग कर रहा है, वो मेन प्रैक्टिस नहीं जानता इस्लाम की, यानी कि नमाज अदा करना नहीं जानता है। और <clears throat> बहुत सी किताबों में आपको मिलेगा कि ये जो डिश यानी कि जो आपका नॉनवेज डिश है, उसमें पोक तक की नॉनवेज डिश खा लिया करते थे, उसका भी जिक्र आपको कई किताबों के अंदर मिलेगा, कहीं उसमें मिलेगा कि वो वो खाया करते थे। तो माना जाता है कि जिन्ना जो थे रियलिटी में जो एज ए पर्सन बात करें तो वो सेकुलर थे, और ये पता भी चलता है। जैसे ही आपका क्या होता है partition हो जाता है, partition होने के बाद ये जब पहला स्पीच देते हैं किसको, आपकी Pakistan की असेंबली को, तो उस असेंबली में बोलते हैं कि Pakistan जो है वो एक सेकुलर स्टेट होगा, इसमें आप आज़ाद रहेंगे। मैं वो आपको सुनाता हूँ स्पीच, मैंने हालांकि डाउनलोड करी हुई है सब, मेरे पास सारी स्पीच है, लेकिन वो हो नहीं पाया पॉसिबल। तो वे बोलते हैं कि आप आज़ाद हैं अपने मंदिरों में जाने के लिए, दलील देते हैं आप आज़ाद हैं अपने मंदिरों में जाने के लिए, आप आज़ाद हैं अपनी मस्जिदों में जाने के लिए, ये बोलते हैं। और अपनी उस दलील में कहते हैं, अपनी उस स्पीच में कहते हैं कि यहाँ पर जो Pakistan बनेगा वो सभी रिलीजन के लिए क्या होगा, एकदम क्या होगा, एकदम सेकुलर जैसा होगा, यानी कि सभी के लिए बराबर के हुकूक मिलेंगे, बराबर के हुकूक यानी कि अधिकार मिलेंगे। ये इस तरह की डिमांड बात कर रहे थे। लेकिन यही जिन्ना 1946 में बोल रहे थे, तो इनके एक स्पीच है, मैं आपको बेटा वीडियो का जो हमारा वीडियो का डिस्क्रिप्शन और लिंक डाल दूंगा, मैं आपको, आप उसको सुन लीजिएगा। तो उसमें वो बात कर रहे थे कि हम दो कौम हैं, हम दो सोच हैं, हमारी कल्चर अलग है, हमारी सोच अलग है, हमारे कस्टम अलग है, हमारा खान पीन अलग है, हमारा रहन सहन अलग है, हमारा पहनावा अलग है, हम दोनों अलग कौम हैं। ये कौम की बात कर रहे थे। तो जिन्ना जो था, जो टू नेशन की थ्योरी को, यानी कि हाजी हाजी के साथ जो शुरुआत हुई थी, बाद में उसको आपका सैयद अहमद खान ने या रहमत अली ने या फिर आपका मौलाना इकबाल इकबाल ने या फिर बाद में आपका जिन्ना ने, ये सब जो बात कर रहे थे वो बात एकदम जस्टिफाई नहीं हो पा रही थी। और जिन्ना को आप देखें तो जिन्ना क्या थे, सिया सिया में सिया सिया पॉपुलेशन या सिया थे।
और बाद में देखें तो पूरी पावर किसके पास आ जाती है आपकी? सुन्नियों के पास आ जाती है। और जितना भी आप देख रहे हैं, यानी कि हम देखें बंगाल, बिहार, यूपी, वही तो दोस्तों क्या हो रही थी, लगातार डिमांड हो रही थी, लगातार क्या हो रही थी, मांग हो रही थी। और आप अगर 11 अगस्त की जिन्ना की स्पीच सुनेंगे तो वहाँ पर उन्होंने इस बात को बहुत अच्छे से बोला भी था। अब आगे देखें तो दोस्तों ये तो थे जो Pakistan के सपोर्ट की मांग कर रहे थे। और मेनली आप देखें तो मोस्टली आपके क्या थे, यूपी, बिहार और बंगाल, वहाँ के लोग दोस्तों मांग कर रहे थे किसकी, Pakistan की। लेकिन वहीं यूपी बिहार में हम बात करें तो जो बहावी, बरेलवी और देवबंदी दोस्तों ये क्या कर रहे थे, मना कर रहे थे कि नहीं हमको Pakistan नहीं चाहिए। इनका कहना क्या था कि दार अल हर्ब को दार अल इस्लाम बनाना है, यानी कि जो दार अल हर्ब यानी कि आपका जो काफिरों का देश है, काफिर यानी कि जो नास्तिक हैं, अधर्मी हैं, नास्तिकों के देश को हमको क्या बनना है, इस्लाम का देश बनाना है। ये कह रहे थे कि भाई तुम क्या बात कर रहे हो, इस्लाम में स्टेट की क्या से बात आ गई। इस्लाम वो रिलीजन है जो वन स्टेट मानता है कि पूरा एक ही स्टेट है, पूरा एक ही देश है, पूरा एक ही पूरी पृथ्वी क्या है, अल्लाह की है, एक ही स्टेट है। एक क्या है दोस्तों आपका वन रिलीजन है, वन कास्ट है, वन बुक है। तो इस्लाम तो कहता है कि हम तो एकता की बात कर रहे हैं, यूनिटी की बात करते हैं, आप कह रहे हैं कि अलग स्टेट बनाएंगे, क्यों बनाना अलग स्टेट? चीनो अरब हमारा, इकबाल ये कहते हैं चीनो अरब हमारा, ये सब कुछ हमारा है, हम क्यों बनाए स्टेट? उस तरह की बातें कर रहे थे। और ये तो दोस्तों वो थे जिन्होंने जिन्ना के ऊपर अटैक तक करवा दिया था कि हमको नहीं चाहिए Pakistan, ये Pakistan के विरोध में थे। क्योंकि दोस्तों जो इस्लाम है, इस्लाम देखा जाए तो जो वेस्टफेलिया ट्रीटी हुई थी सोलह सौ अड़तीस फोर्टी एट में, यानी सिक्सटीन फोर्टी एट में, उसको इस्लाम ने कभी माना ही नहीं। Don't accept the state, national state का जो कॉन्सेप्ट है, जो थ्योरी, उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया। ये लोग विरोध कर रहे थे। और केवल विरोध दोस्तों क्या था, यही नहीं चल रहा था जो हम लोग बात करें उत्पत्ति से लेके, यानी कि जब आपका इस निर्माण की बातें शुरू हुई तभी नहीं, लेकिन बाद में जब partition की बातें हुई तो भौगोलिक रूप से जो डिवीजन की बात हो रही थी, यानी कि भौगोलिक रूप से जो बंटवारे की बात हो रही थी, उस समय भी दोस्तों क्या था, सभी लोग तैयार नहीं थे बंटवारे को लेकर। आप देखिए Pakistan के जो फॉर्मेशन की बात करें तो सपोर्टर कौन थे, ये तो मैंने आपको बताया विचारधारा के आधार पर, आइडियोलॉजी के बेस पर। लेकिन हम बात करें ज्योग्राफिकल बेस पर बात करें, minority area, minority united province, united province यानी कि आज का यूपी, बिहार और बॉम्बे, यहाँ से दोस्तों बात हो रही, डिमांड हो रही थी, करीब टेन परसेंट लोग थे जो डिमांड कर रहे थे किसकी, आपकी Pakistan की। और ये पूरा दोस्तों कौन था जो आपका क्या था, पूरा आपका एलिट क्लास, यानी कि जो आपका पूरा जो आपका एलिट क्लास था वो डिमांड कर रहा था दोस्तों आपका। यही जो एलिट क्लास थी, जो टेन परसेंट पॉपुलेशन थी, जो यहाँ से गई थी कहाँ पर, Pakistan में, आज पश्चिमी Pakistan में जब गई तो इनको दोस्तों क्या कहा गया था, मुहाजिर कहा गया था।
और मैं बताया था जो मुहाजिर जो शब्द है, ये जो शब्द है, ये दोस्तों आपका कहाँ से निकला कि जब मोहम्मद साहब जो थे आपका मक्का से जब मदीना गए थे तो उनको मुहाजिरान कहा गया था। और मुहाजिर किनको कहते हैं? जिनका अपना कोई देश ना हो, यानी कि आपके स्टेटलेस पीपल। तो जब ये लोग उधर पहुंचे, Pakistan पहुंचे, पश्चिमी Pakistan जिसको आज Pakistan बोलते हैं, तो उनको मुहाजिर क्या धिक्कार कर देगा, जाओ यहाँ से बाहर निकलो, तुम कौन आ गए यहाँ पर। वो लोग डिमांड कर रहे थे। और यही जो लोग थे दोस्तों ये बोल रहे थे, क्या उर्दू बोलते थे? इकबाल साहब को देखिए, इकबाल साहब जो वो कौमी तराना गा रहे हैं उर्दू में गा रहे हैं, सैयद अहमद खान उर्दू बोलते हैं, रहमत अली उर्दू बोलते हैं, ये सब उर्दू बोल रहे थे। और इन्हीं के लैंग्वेज को क्या कर दिया, थोप दिया। और ये पूरा जो इलीट इलीट पढ़ा लिखा वर्ग, यानी कि पूरा आपका पढ़ा लिखा वर्ग था, एजुकेटेड वर्ग था, ये वाला वर्ग था। लेकिन अब इधर आइए आप जो माइनॉरिटी एरिया, यानी कि जो आपका क्या था, डिमांड नहीं कर रहा था किसकी, यानी कि जो आपका तो माइनॉरिटी एरिया हो गया टेन परसेंट लोग ओनली। और दोस्तों ये 90 परसेंट जो आज Pakistan बना, यानी कि पूर्वी और पश्चिमी Pakistan जो बना, वो 90 परसेंट एरिया था। यहाँ पर क्या था, पोस्ट था स्टार्टिंग में, विरोध था कि हमें नहीं चाहिए Pakistan. क्यों नहीं चाहिए? क्योंकि दोस्तों आप पंजाब प्रोविंस की हम बात करें, पंजाब के शासकों को तो प्रारंभ में बताया ही नहीं जिन्ना ने कि हम किस प्रकार के Pakistan की बात कर रहे हैं, कैसे लाइन खींचेगी, बाउंड्री खींचेगी। ये तो ये सोच रहे थे पंजाब के रूलर तो कि पूरा पंजाब हमें मिलेगा। ये थोड़ी था कि एकदम लाइन खींच दी जाएगी, लाहौर उधर हो जाएगा, अमृतसर इधर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको पंजाब में भेज दिया जाए और आप अमृतसर पहुंच जाएं या लाहौर पहुंच जाएं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि अमृतसर कौन सा है, लाहौर कौन सा है। आपको ऐसा लगेगा एक सा पहनावा, एक सा खान पीन, सब कुछ एक ऐसा लगेगा। तभी तो एक वो है ना हमारे यहाँ पे जो गाते हैं गुरु रंधावा, लग दी लाहौर दिया, तो वो उसी बात है नहीं कि आपको सेम लगेगा कल्चर। ये तो बड़े कंफ्यूज। और दोस्तों इनका कहना, ये जो पंजाब के मुस्लिम रूलर थे, इन्होंने दोस्तों क्या था कि पूरी अपनी गवर्नमेंट बनाई हुई थी, और जो गवर्नमेंट इन्होंने बनाई हुई थी वो हिंदू मुस्लिम यूनिटी के बेस पर, हिंदू मुस्लिम सिख तीनों को मिलाकर उन्होंने एक पूरा वो बनाया हुआ था, अपना एक अलायंस जैसे बना के चला रहे थे, एक गवर्नमेंट बना के चला रहे थे। मैनेज किया होता था सरदारों वगैरह को, जो हिंदू सरदार हों, मुस्लिम सरदार हों, सिख सरदार हों, सबको साथ लेकर उन्होंने क्या चल रहे थे, इनका अपना पावर में थे। इन्हें पता नहीं था, बाद में कहा कि तुमने क्या partition करवा दिया भैया, नहीं तो ये बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं था कि हम पावर में, हम सत्ता में हैं, पंजाब में हम रूलर हैं, मुस्लिम रूलर थे, उनको दिक्कत कोई इशू कुछ नहीं था। बंगाल की हम बात करें दोस्तों, बंगाली जो थे बंगाली कल्चर को लेकर बड़े सेंसिटिव थे कि हमें बंगाली कल्चर, ये कहते हैं कि सिंधी और बंगाली कहाँ मिल जाएंगे, पंजाबी बंगालियों को मुस्लिम नहीं मानते थे। और ये दिखाई भी था सेवेंटी वन में जब आपका क्या था ऑपरेशन सर्च लाइट चलाया गया, कर्नल टिक्का खां वहाँ पे पहुंचा और वहां पर हमसे उसने अत्याचार इस प्रकार से किए, दिखाई दिया। बंगाली कहते थे अमार सोनार बंगला, वहाँ बंगाल रेनेशन से जोड़ रहे थे बंगाली अपने आप को कि हम तो। और आप देखिए जो शुरुआत में आपका अठारह सौ पचासी में कांग्रेस बनी तो कांग्रेस की जो लीडरशिप थी वो किसके पास में थी?
कांग्रेस की लीडरशिप जो थी वो आपका बंगाली हिंदुओं के पास में थी। तो एक बंगाल रिनेशन से जोड़ रहे थे, बंगाली संस्कृति से जोड़ रहे थे। हमारे वो एक कल्चर नहीं दोस्तों, क्या था कल्चर, यानी कि आपकी इतनी सिटी से जोड़ रहे थे बंगाली। वो कहते कहीं से कहीं तक मैच नहीं करता। आप देखिए ना, कोई भी रिलीजन, आप अगर शेख हसीना को देखेंगे जो बांग्लादेश की पीएम है, मैं तो अक्सर बोलता हूं कि उनके अंदर मुझे अपनी नानी, अपनी दादी नजर आती हैं। जिस तरह मेरी नानी पल्लू रखती थी अपने सिर के ऊपर, मेरे दादी पल्लू रखती थी, ऐसे शेख हसीना रखती हैं। साड़ी कहाँ का पहना हुआ है? साड़ी तो पहना हुआ नहीं है, साड़ी तो पहना हुआ आपका भारत का पहना हुआ है, और वो साड़ी पहनते हैं बंगाली लोग। तो यानी कि वहाँ उस साड़ी को लेकर एक खास किस्म की जो साड़ी पहन रहे हैं, साड़ी तो पहना हुआ नहीं है ना। और मैं हमेशा बोलता भी हूँ, आप देखेंगे कहीं भी देखेंगे, कोई भी रिलीजन जब भी किसी क्षेत्र में जाता है तो वहाँ की कुछ विशेषताओं को ले लेता है। आप सऊदी अरब का जो इस्लाम है, वहाँ की जो प्रैक्टिस है, वहाँ के जो चीज़ें हैं, वो बहुत डिफरेंट मिलेंगी। भारत की चीज़ें आपको बहुत डिफरेंट मिलेंगी। बांग्लादेश में आप देखिए साड़ी पहन रही है वहाँ की शेख हसीना। और ये आप इधर देखिए Pakistan की, हम पश्चिम Pakistan की बात करें तो वहाँ सूट का पहना हुआ था, बलूच का पहना हुआ अलग है, पंजाबी पहना हुआ अलग है, तो वो कल्चर आइडेंटिटी से ले रहे थे। सिंधी जो थे वो अपनी लेके बात कर रहे थे, क्योंकि सिंधी कल्चर को उसमें, अब देखो सिंधी कल्चर भी क्या था दोस्तों, सिंध तो पहले किसका मुंबई का पार्ट था ना, 1936 में मुंबई से अलग सिंध को किया गया था। और उस समय क्या जो India सिविलाइजेशन था उसकी खोज हो चुकी थी 1924 में। तो सिंधी तो ये सोच रहे थे हम तो कितने पुराने हैं, हम कितने समृद्ध हैं, हमें क्यों partition की बात कर रहे हैं। वो अपने कल्चर में पूरे मस्त थे, चाहे वो सिंधी हो चाहे वो बंगाली हो। और सिंधियों के साथ सबसे बात क्या थी कि इनके इस प्रकार का उस समय क्या था, जो वहाँ पर व्यापार चलता था, बिजनेस क्लास कम्युनिटी सिंधी में थी, तो इन्होंने बड़े अच्छे क्या थे अपने अलायंस बनाए हुए थे किससे व्यापार करने, बिजनेस करने के लिए। तो जितने आप देखें कि वहाँ पर जो आपके जो हिंदू बिजनेसमैन तो थे, हिंदू आपके थे, लेकिन जो आपके फार्मर थे कौन थे, आपके मुस्लिम थे। तो ये उसके माध्यम से पूरी अपनी इकोनॉमी को, पूरी अर्थव्यवस्था को चला रहे थे और ये India अपनी आपको India सिविलाइजेशन से जोड़ रहे थे। बलूचिस्तान की बात करें, बलूचिस्तान तो दोस्तों ग्यारह अगस्त को ही मैंने बताया कलात के खान, उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस की घोषणा कर दी थी कि हम आज़ाद हैं और आज तक बलूचिस्तान में फंसे हुए हैं। फिर आप देखिए नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर की प्रोविंस की बात करें दोस्तों, यहाँ पर तो खान अब्दुल्ला खान, जिनको सीमांत गांधी भी कहा जाता है, ये पूरे भारत की मूवमेंट के समर्थक थे कि भारत का जो समर्थक ये वहाँ पर उस बॉर्डर पर थे। उधर अफगानिस्तान था कि जो बात कर रहा था कि ये पूरा पूरा एरिया मेरा है, खैबर पख्तूनख्वा, पख्तूनिस्तान की मांग हो रही थी, डिमांड चल रही थी, और ये अब से नहीं उसी समय चल रही थी मांग तो, क्योंकि भाई पख्तूनिस्तान जो आपका पूरा जोड़न लाइन खींची गई थी, तो जब सेकंड वॉर हुआ था इंडो वो सॉरी ब्रिटिश और आपका अफगान के बीच में, तो इंडो अफगान जो वॉर था, ग्रेट गेम कहा गया उसको, तो तब आपकी डूरंड लाइन तो उन्होंने एक्सेप्ट कहाँ की थी। तो कुल मिला के जो 90% एरिया बना वो तो पूरा क्या था, विरोध में था। अब क्वेश्चन क्या था कि इस जिन्ना ने इन सबको समझाया कैसे, चाहे वो पंजाबी रूलर्स हों, इन सबको समझाने का कार्य कैसे किया जिन्ना ने। जिन्ना ने इनको समझाया कि देखो जिन्ना का सोच क्या थी, जिन्ना पहले चाहते थे कि जिन्ना का, देखो बड़ा इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ आपको, जिन्ना की सोच ये नहीं थी कि वो भारत से अलग हों, जिन्ना की सोच ये थी कि भारत क्या बने, एक फेडरेशन बने, फेडरल बने, फेडरल। देखिए दोस्तों फेडरल की बात जिन्ना सोच रहे थे, और कुछ कुछ वैसा फेडरल जैसा अमेरिका का फेडरल है। अमेरिका फेडरल क्या है कि आपका स्टेट और आपका सेंटर, यानी कि सेंटर की हम बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में कुछ एक मामले हों और स्टेट के हों अपने इंडिपेंडेंट हो, पूरी स्वायत्तता लेके चले, उनके पास पूरी क्या हो, फ्रीडम हो। अब देखो बड़ी फ्रीडम तो अमेरिका में ये है कि भाई इनका अपनी व्यवस्था है, इनकी अपनी व्यवस्था है। सेंटर पर तीन चार मामलों को छोड़कर भी आपके फॉरेन रिलेशंस हैं, आपका कम्युनिकेशन है, आपका सिक्योरिटी, उनको छोड़कर बाकी सब स्टेट्स के पास हैं। यानी उस तरह का फेडरेशन चाह रहे थे ताकि, ताकि क्या हो कि जहां पर क्या है जो स्टेट जो प्रोविंस बने वो प्रोविंस में क्या हो कि जो पावरफुल हो, यानी कि मुस्लिम रूलर मुस्लिम जहां पर है वो मुस्लिम रूलर वहां पर रहें, जो हिंदू रूलर है वो हिंदू रूलर रहे, यानी कि जो शासक है वो झुके तो रहे। जिन्ना ये सोच रहे थे। लेकिन कांग्रेस क्या बात कर रही थी, कांग्रेस की सोच ये थी कि इतिहास गवाह रहा है, जब तक भारत में केंद्र कमजोर हुआ है तब तक हमने गुलामी के दंश को झेला है। तो चाहे वो अंबेडकर जी की बात करें, अंबेडकर जी क्या कह रहे थे कि राजनीतिक प्रशासनिक आवश्यकताओं के लिए हमें मजबूत केंद्र चाहिए, लेकिन हमें क्या चाहिए, साथ में राज्यों को स्वायत्तता भी देनी है। तभी हमने सातवीं अनुसूची का निर्माण किया और साथ में जो अवशिष्ट शक्ति थी, जो रिजर्व पावर थी, वो सेंटर के पास रखा, केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची और साथ में अवशिष्ट शक्तियां। कांग्रेस इसकी बात कर रही थी। तो जब जिन्ना को यह लग गया कि भारत जो है निर्माण नहीं करेगा किस बेसिस पर, जैसा मैं चाह रहा हूं फेडरल बेस पर, भारत बना क्या यूनियन ऑफ स्टेट बना, आर्टिकल वन में आप देखिए क्या लिखा है, यूनियन ऑफ स्टेट। तो वही कॉन्सेप्ट था जो अंबेडकर, नेहरू यानी कि कांग्रेस सोच रही थी, उसी कॉन्सेप्ट में उन्होंने यूनियन ऑफ स्टेट बनाया, लेकिन वो क्या चाहते थे, फेडरल बनेगा। और आप देखें कि बाद में उन्होंने फेडरल बनाया भी, आज वो क्या प्रोविंस बोलते हैं कि हम क्या प्रोविंस यानी हमारे प्रांत होंगे, हमने फेडरल लेके चला, वो फेडरल लेके चलने की बात करते हैं। तो जिन्ना ने इनको कहा कि देखो अगर तुम कांग्रेस में जाओगे यानी कि भारत में रहोगे तो भारत क्या करेगा, मजबूत सेंटर बनाएगा, तुम्हारे से पावर छीन लेगा, तुम्हारे पास पावर नहीं रहेगी। पंजाब के रूलर को समझाया।
पावर चाहिए तो आप हमारे साथ आओ, हम आपको क्या करेंगे, इंडिपेंडेंट बनाएंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जो आप देखें लास बेला, मकरान, आ, कालोत, ये जो आपकी थी कारण, इन सबको पहले आपको हम लोग पूरी ऑटोनॉमी देंगे, स्वायत्तता देंगे, अपने आप अपने आप मैनेज करना, बस आपको Pakistan में रहना है। लेकिन बाद में इन सबको मिलाकर बलूचिस्तान बना दिया था। आपको उसका जो भी चीफ कमिश्नर प्रोविंस को लेकर और इन चारों को मिलाकर उसने बलूचिस्तान बना दिया। बलूचिस्तान पहले थोड़ी अस्तित्व में था, बलूचिस्तान तो पहले क्या था, एक क्षेत्र कहते थे, जैसे डोनबास बोलते हैं, जैसे हमारे यहाँ विदर्भ बोलते हैं, हमारे यहाँ सौराष्ट्र बोलते हैं, लेकिन है तो स्टेट गुजरात। गेट पॉइंट उस तरह से था, दिया नहीं। तो इसका पहले कांग्रेस में यूनिटरी गवर्नमेंट की बात कर रही है, लेकिन हम क्या फेडरल बनाएंगे। बंगाल में दोस्तों क्या था, जो रेनेसा था उसमें हिंदू नेशनलिज्म दोस्तों क्या था, उसने समझाया कि जब बंगाल रेनेसा हुआ तो वहां पे दोस्तों क्या उसको हिंदू कल्चर से जोड़ने प्रयास किया, लाल बाल पाल, दुर्गा पूजा की बातें हुई। यहाँ तक आप देखें जब बंग भंग हुआ तो बंग भंग का विरोध कैसे किया गया, बंग भंग का जो विरोध था वो किया गया किसके द्वारा दोस्तों, आपका धार्मिक गतिविधि और सुबह सुबह सब लोग स्नान करने जा रहे हैं, उपवास रख रहे हैं, इसके माध्यम से किया गया। तो कहीं ना कहीं कहा कि जी दोबारा से फिर आपका हिंदुइज्म क्या हुआ, दोबारा से उसको डेवलप किया गया है, दोबारा से उसको स्थापित किया गया है। तो जब वो मूवमेंट शुरू हुए और पूरा हिंदू नेशनलिज्म की ओर चला, उन्नीस सौ पचासी में तो ये तय कह दिया मुस्लिम लीग यानी मुस्लिम नेताओं ने कि जो उन्नीस सौ पचासी में आपका कांग्रेस बनी है ये हिंदुओं की सभा है, जब बंगाली हिंदू उनकी सभा है। और था भी समय प्रभु देखा जाए तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी वगैरह जैसे थे, दादा भाई नौरोजी जैसे लोग थे, उन सबका आप देखते हैं दबदबा था। फिर ये सब रविन्द्रनाथ टैगोर वगैरह सब ईश्वरचंद्र विद्यासागर सब लोग जुड़े उसमें, वो मतलब कांग्रेस से जुड़े, लेकिन वो बंगाल रेनेसा के लेके चले। तो जब क्या था कि जब भारत में हिंदू जब आपका नेशनलिज्म की शुरुआत हुई तो वो हिंदू नेशनलिज्म को लेके चले, गणपति पूजा, दुर्गा पूजा, शिवाजी को लेके चले कि शिवाजी हमारा गौरव है, महाराणा प्रताप को लेके चले। तो फिर इधर क्या हुआ कि मुस्लिमों को लगा कि हम किससे जुड़े, तो उन्होंने अपने को क्या किया, मुस्लिम एंशियंट कल्चर के, हम जो एंशियंट कल्चर चले गए, लेकिन वहाँ पे मुस्लिम ने क्या किया, अपने आप को अरब कल्चर से जोड़ना शुरू किया कि हमारी कल्चर भी क्या रिच है। हमने अपने नेशनलिज्म किससे जोड़ा, एंशियंट हिस्ट्री में लेके गए। मिडेवल में आए तो उन लीडर्स को हमने बनाया कि जो लड़ रहे थे, स्वतंत्रता की बात कर रहे थे, चाहे शिवाजी की बात हो, महाराणा प्रताप की बात हो, हमने उसको जोड़ा। तो उसको कहा कि देखो अगर भारत में तुम रह जाओगे तो यहाँ तो पक्की बात है हिंदू नेशनलिज्म आएगा और फिर तुम्हारा वजूद खत्म हो जाएगा। तो बंगाल को ऐसा समझाने का प्रयास किया। फिर ब्रिटिश की पॉलिसी भी थी दोस्तों डिवाइड एंड रूल, उसका भी क्या क्या फ़ायदा पूरा पूरा उठाया जिन्ना ने कि देखो भाई आपका सेपरेट हमने हमको मिला है, क्यों दिया ब्रिटिश ने, जान के दिया क्योंकि हमारे बिल्कुल कौम अलग है, हमारा रहन सहन खान पीन अलग है, तो ब्रिटिश ने जान उसको भी आधार बनाया जिन्ना ने। और दोस्तों क्या थोड़ी सी पॉलिटिक्स भी, पॉलिटिक्स क्या आपका जो 1937 के चुनाव हुए थे, ये दोस्तों जो चुनाव से बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पर ये है कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग साथ में मिलकर लड़ी थी दोस्तों।
यानी कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग 1937 के चुनाव में साथ मिलकर, यानी कि जब ब्रिटिश यहाँ पर थे तो 1935 के एक्ट के बाद चुनाव हुए थे, तो उस चुनाव में मुस्लिम लीग और आपका कांग्रेस दोनों साथ मिलकर लड़ी, और जब साथ मिलकर लड़ी तो उसमें कांग्रेस ने राम मंदिर का मुद्दा उठाया था, और जैसे ही इलेक्शन पूरा हो गया तो इलेक्शन में कांग्रेस को भारी वोट सीटें मिली, तो भारी सीटें मिला, मुस्लिम लीग को बहुत ही कम सीटें मिली। तो जो वो अलायंस बनाया गया तो चुनाव के बाद कांग्रेस ने वो चुनाव वो अलायंस तोड़ दिया। तो जिन्ना को ये भी लगा, जिन्ना ने ये भी समझाया और खुद भी जिन्ना को लगा कि यानी कि जो कांग्रेस आज़ादी से पहले ही हमारे साथ चीटिंग कर सकती है, धोखा कर सकती है, वो तो बनने के बाद भी कर सकती है, और जब आज़ाद हो जाएंगे फिर तो कोई रोकने वाला ही नहीं है। अब तो ब्रिटिश का रूल है, तब हमारे चीटिंग कर रहे हैं, आज़ादी की लड़ाई को कमज़ोर कर रहे हैं तब भी चीटिंग कर रहे हैं, तो बाद में तो और स्थिति खराब हो जाएगी कांग्रेस की। तो ये बात जिन्ना ने किसको समझाई, जिन्ना ने इन सबको समझाई, चाहे वो आपके सिंधी हो, सबको समझाने का प्रयास किया। तो कुल मिला के जिन्ना ने सबको समझा बुझा के कैसे भी करके मिला लिया। हालांकि बहुत सारी बातें हो तो जूनागढ़, जूनागढ़ की बात करें, जैसलमेर की बात करें, उनको मिलाने की बात कर रहे थे। दोस्तों सबसे बड़ी बात क्या थी कि जो इलीट क्लास थी, हम इलीट क्लास की अगर बात करें तो इलीट क्लास में तो मैंने ये आपका ज्योग्राफी क्लास है बोला। अब थोड़ा सा मेरे बात देखें, जैसा आपको हिंदुइज्म में देखने को मिलता है कि कास्टिज्म देखने को मिलता है कि भाई आपका जो पूरा एक वर्णा सिस्टम आपको दिखता है, कास्ट सिस्टम दिखता है, वैसे ही कास्ट सिस्टम, हालांकि इस्लाम जो है वो इक्वलिटी की बात करता है, कहता है कि ये समानता, यहाँ पे कोई बड़ा छोटा नहीं है। लेकिन जब दक्षिण एशिया में आपका इस्लाम आता है तो ये भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है तीन भागों में। क्या क्या हो जाता है दोस्तों, एक तो दोस्तों अशरफ, और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ दोस्तों, गौस अंसारी की बुक है, उसमें ये बात लिखी हुई है, 1960 में बुक आई थी, और अंबेडकर ने भी इसी को बताया था, इसी को डॉक्टर अंबेडकर ने भी पहले ये बात को बोला था। तो एक तो अशरफ दोस्तों, और दूसरा आपका कौन आपका, हाँ अजलाफ, अशरफ, और दूसरा आपका अर्जल। तीन कैटेगरी दोस्तों हो गई थी, तीन कैटेगरी यहाँ पे बनी हुई थी। जो ये कैटेगरी थी, यानी कि जो आपका अशरफ देखें तो मोस्टली आपका बॉम्बे में और बंगाल में, यानी कि बॉम्बे बंगाल में रहती थी। और ये दोस्तों क्या थी, बहुत कम परसेंटेज थी। ये वो लोग थे जो अपने आप को रियल मुस्लिम मानते थे, कहते हैं कि हम रियल मुस्लिम हैं, जो हम भारत में नहीं, हम बाहर से आए हैं। चाहे इसमें आपका क्या मुगल हो, सैयद हो, और भी कई सारे इसमें, जैसे हम लोग बात करें तो कई सारे लोग इसमें शामिल थे कि कई सारे कैटेगरी, कि आपका चाहे सैयद की बात करें, हम लोग आ, मुग़ल की बात करें, पठान की बात करें, तो हम लोग तो कहाँ, हम बाहर से आए, हम तो रियल सैयद, तो बेटा ये सैयद हुआ, मुग़ल हुआ, पठान हुआ, ये सब वो थे जो आपके हम रियल मुस्लिम हैं, हम बाहर से आए हैं, हम कन्वर्टेड नहीं हैं, हम बाहर से हैं। या सैयद ने अपने आप को अरब से जोड़ा, तो जैसे पठान थे उन्होंने अपने आप को अफगान से जोड़ा, तो सब लोगों ने अपने अपने करके हम लोग बाहर से आए हुए हैं।
तो हमारे पास क्या दोस्तों, ये अपने आप को रियल मुस्लिम मानते थे, बाकी ये मानते थे कन्वर्टेड हुए। कन्वर्टेड हुए दो कैटेगरी बनाई थी उन्होंने, एक तो था अजलाफ वन और एक अजलाफ टू। अजलाफ वन में वो थे जैसे आपका राजपूत, गुज्जर, ये सब जाट जो आए बेटा आपके, सब इनको बोला गया कि ये वो वो कैटेगरी है जो कन्वर्टेड हुई है, लेकिन क्या थी ऊपर की लड़ाका कम्युनिटी। जैसे हम देखेंगे कि सरनेम आप देखेंगे, आपने सरनेम देखे हो कभी, तो जैसे राणा लगा रहे हैं तो राणा तो हमारे यहाँ पे था, मुनव्वर राणा है ना, सैदाब मलिक, कई सारे नाम हैं जिस प्रकार आप देखेंगे सरनेम वो जाटों वाले, गुज्जर वाले, वो देखने को मिलेंगे। तो ये वो कम्युनिटी दोस्तों अजलाफ वन। अजलाफ टू में उनको रखा जो आपके क्या थे, जैसे धोबी, आपका गाड़ी है ना, आ, हजाम यानी कि नाई, दर्जी, जुलाहा, ये सब लोग जो कन्वर्ट हुए थे, इन सबको उन्होंने अजलाफ टू में रखा। तेली वगैरह जो टाइप कम्युनिटी, यानी कि कह सकते हैं कि जो आपका शूद्रा कम्युनिटी है ना, जो शूद्रा हम लोग बोले, उस कैटेगरी उसमें रखा उन्होंने। और तीसरी कैटेगरी दोस्तों क्या थी आपकी, अर्जल। अर्जल यानी कि जो आपके अनटचेबल पीपल थे, यानी कि एकदम से अनटचेबल, जिनको यानी कि किसी तरह का रिलेशन नहीं बनाना है। तो अशरफ जो थे दोस्तों, अशरफ तो यहाँ तक क्या थे, अशरफ ना तो इनके साथ तो खैर बात ही नहीं करते हैं, इनके साथ भी दोस्तों क्या रिलेशन बनाने में ये कई बार इशू रहता है कि नहीं हमको इनसे कैटेगरी, जैसे हम लोग देखते हैं ना कि, तो वो ही कैटेगरी यहाँ पर डिवीजन देखने को मिलता है। अब यहाँ पर क्या था कि जो अशरफ थे ये दोस्तों किसमें थे, पावर में थे, चाहे वो पॉलिटिक्स में हो, चाहे वो पढ़ाई लिखाई में हो, पैसे में, हर चीज़ में थे। इनको लगा कि अगर भारत बनेगा और भारत में डेमोक्रेसी आएगी तो हम तो रूलर रहे हैं, हम तो पावर में रहे हैं, क्योंकि हम लोग ब्रिटिश के पहले ही पावर में थे, अब भी हमारे कई सारे क्या रूलर हैं, कई सारी रियासतें हैं, लेकिन अगर डेमोक्रेसी आ गई तो हमारे पास से पावर चल जाएगी, शक्ति चल जाएगी। तो उन्होंने कहा कि हम क्या लेंगे, अलग से स्वतंत्र क्या लेंगे, एक देश लेंगे, स्वतंत्र क्या बनाएंगे, मुल्क बनाएंगे। और यही कैटेगरी दोस्तों क्या थी, इनके साथ थोड़े बहुत कैटेगरी जब वहाँ पर पहुंची, कहाँ पर, Pakistan में, तो उनको मुजाहिद मुहाजिर कहा गया कि तुम तो मुहाजिर हो। तो कहने की बात ये थी कि अगर देखें तो Pakistan का निर्माण जो था वो एलीट क्लास के द्वारा किया गया, यानी कि जो संपन्न क्लास थी उसके द्वारा किया गया। नीचे की क्लास की तो इच्छा नहीं थी कि हमको क्या बने। और आप आज वर्तमान में देखते होंगे, वर्तमान में जब भारत में बात होती है तो कई बार आपने देखा होगा कि इंडियन जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो इनको बोलती हैं कि इनको अपने साथ जोड़िए। जैसे कई बार नरेंद्र मोदी जी का आपने सुना होगा, प्रधानमंत्री उन्होंने कहा कि इनको बीजेपी इनको जोड़ेगी अपने साथ में, अपने साथ लेके चलेगी, तो बीजेपी इसको जोड़ने की बात करती है। वो वाली बात में हल्का सा, अभी मैं पॉलिटिक्स से बात ज़्यादा नहीं करूँगा, लेकिन वो एक अलग चर्चा हम करेंगे, उसी मुस्लिम की बात करती है।
तो कुल मिलाकर दोस्तों क्या था, आप समझे कि धर्म को आधार बनाया गया, इलीट क्लास के द्वारा क्या था, Pakistan का निर्माण किया गया, क्योंकि उनके अपने इंटरेस्ट थे, अपने फ़ायदे थे, क्योंकि उनको अपने फ़ायदे के लिए क्या करना था, Pakistan का निर्माण करना था, क्योंकि हमको क्या पावर में रहना, हमको क्या रहना, सत्ता में रहना है। partition हो जाता है दोस्तों। partition के बाद, यानी partition से पहले भी अंतर्विरोध थे, partition के बाद भी अंतर्विरोध हैं। कैसे अंतर्विरोध देखिए दोस्तों, पहला, Pakistan में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी, नेशन कैसे बनाएं, यानी कि Pakistan को हम नेशन कैसे बनाएं, नेशन बनाने की बात दोस्तों। पहला निर्जातीय और आपका क्षेत्रीय पहचान, ये दो मामले चल रहे थे, निर्जातीय और क्षेत्रीय, यानी कि एक इथिकल आइडेंटिटी और एक आपका क्षेत्र आधारित आइडेंटिटी। निर्जातीय अगर हम बात करते हैं, इथनिक आइडेंटिटी, पंजाबी चाहते थे कि हम पावर में रहे, हम सत्ता में रहें, हमको पावर में रहना, हमको सत्ता में रहना है। अन्य और किसी इथनिक ग्रुप को साथ में लेना नहीं चाहते थे। बलूचियों को तो आज भी नहीं मानते हैं, सेना में देखो, आर्मी में देखो, पॉलिटिक्स में देखो, पुलिस में देखो, कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं, बहुत ही माइनर सा। यही दोस्तों आप खैबर पख्तूनख्वा के देखेंगे, सिंधी को तो बाद में आकर नहीं, सिंधी के साथ भी उनका ऐसे ही व्यवहार था। सेवेंटी तक भी, एट्टी तक भी आप देखेंगे तो सिंधियों के आज भी बहुत सारे लीडर ऐसे हैं जो बाहर जा जाके बाहर रह रहकर अपनी मूवमेंट चला रहे हैं कि हमको सिंधी सिंधु को क्या करना, अलग करना, अब भी हैं, लेकिन हालांकि वो थोड़ा सा कमजोर हो गए, सिंधियों को उन्होंने थोड़ा partition दे दिया है तो सिंधी थोड़े शामिल हो गए हैं, नहीं तो सिंधियों के साथ भी स्थिति ऐसी थी। तो निर्जातीय पहचान, अब उस निर्जातीय पहचान को समाप्त कैसे करें, क्योंकि नेशन बनाने के लिए देखो क्या है कि राष्ट्र बनाने के लिए क्या चाहिए होता है, लोग हैं, लेकिन लोग को एक पहचान से जोड़ना है, एक आइडेंटिटी से जोड़ना है। तो मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर नेशन को समझना है तो नेशन समझिए लोग ईंट के समान हैं, इन ईंटों को जोड़कर बनानी है बिल्डिंग, नेशनल बिल्डिंग करनी है। तो इन इन, इन ईंटों को जोड़ने वाला गायरा कहाँ से लाए, सीमेंट कहाँ से लाए, वो सीमेंट कहाँ से आएगा, वो सीमेंट क्या होगा, सीमेंट क्या इथनिक पहचान होगी, उसके लिए सब रेजी नहीं है कि सब पंजाबी बन जाए, सब सिंधी बन जाए, सब बंगाली बन जाए, पॉसिबल नहीं है। अब आप क्षेत्र की बात करें, पश्चिम में Pakistan, पूर्वी Pakistan, पूर्वी Pakistan की जनसंख्या ज़्यादा, लेकिन पश्चिमी Pakistan के लोग पूर्वी Pakistan को पाकिस्तानी नहीं मान रहे हैं, कहते हैं ये पावर में कैसे आ जाएंगे और यहाँ सत्ता में, यानी कि हमको पावर में रहना है, पश्चिमी Pakistan को पावर में रहना है, जबकि जनसंख्या किसकी ज़्यादा, पूर्वी Pakistan की ज़्यादा। ये एक अंतर विरोध आपको देखने को मिलेगा वहाँ पर, सत्ता में कैसे ला दें, तो ये एक बड़ी समस्या। तो बड़ा, और दूसरा दोस्तों क्या था कि इस्लामिक राष्ट्र बनाए या पंथ निरपेक्ष बनाए, यानी कि इस्लामिक राष्ट्र या आपका सेकुलर स्टेट, इसको लेकर जरूरी था। अब यहाँ तक कि निर्जाति पहचान और क्षेत्रीय पहचान को एक आधार पर खत्म कर सकते हैं, वो क्या कि हम इस्लाम कह दें कि भाई सब भूल जाओ, हमारी जो भी पहचान है वो बाद की पहचान है या पहली जो पहचान है, लेकिन इस्लाम वो बने, क्या बने, वो सीमेंट बने जिससे हम क्या बने, नेशन बनाए। तो जिन्ना ने सोचा कि हम इस्लाम को क्या बनाएंगे, सीमेंट बनाएंगे।
कौन से आइडेंटिटी खत्म करने के लिए? जो इथनिक आइडेंटिटी है, जो आपकी रीजन बेस्ड आइडेंटिटी है, उसको खत्म करने इस्लाम को लेकर चलेंगे। लेकिन बात यह थी कि इस्लाम को बेस पे बनाएंगे लेकिन इस्लामिक नेशन डिक्लेयर नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसे इस्लामिक नेशन डिक्लेयर करते तो क्या होता, फिर वही थ्योरी आ जाती कि इस्लाम के बीच में तो कोई बाउंड्री नहीं है, तो दुनिया के जितने भी मुस्लिम थे अगर कहीं भी कोई बात होती वो Pakistan में जा सकते, वो चाहे Pakistan में ऐसा कोई और कम्युनिटी आए नहीं, Pakistan में कोई कम्युनिटी आए। और दक्षिण एशिया की जो स्थिति थी उसमें डर भी था कि और भी लोग आ सकते हैं, चाहे कहीं से भी आ जाएं, चाहे म्यांमार की बात करें, चाहे हम लोग और जगह की बात करें, इंडोनेशिया की बात करें, कहीं से मुस्लिम आ सकते थे। तो इसको लेकर जिन्ना बड़े कंफ्यूज, कंफ्यूजन की स्थिति थी कि हम सेकुलर बने या क्या बने, इस्लामिक नेशन बने, और बाद में इस्लामिक नेशन बना भी दिया गया। आज भी कि Pakistan में इस्लामिक नेशन है। तो जिन्ना जो पहला ही भाषण देते हैं आपका अगस्त 1947 जो आपका जिन्ना का भाषण है, उसमें वो सेकुलर स्टेट की दलील दे रहे थे कि Pakistan एक ऐसा देश बनेगा जहां पर चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, कोई भी रिलीजन हो, सबके बराबर के हुकूक होंगे, बराबर के अधिकार होंगे। जिन्ना वो दलील दे रहे थे, लेकिन बाद में जिन्ना क्या हो गए, जिन्ना के जाने के बाद हम चर्चा करेंगे ऐसे संविधान का बना, कौन चुनाव का बना। दोस्तों ये फिर दूसरा क्या था कि लैंग्वेज के बेस पर हम नेशन बना लें। लैंग्वेज के बेस पर हम क्या करें दोस्तों, नेशन बनाने। अब लैंग्वेज के बेस पर नेशन कैसे बनाए, जैसे मैंने कहा पंजाबी, सिंधी, इनका डोमेन था, करीब 40% पंजाबी बोल रहे हैं, तो उर्दू को रखा गया। अब उर्दू किन की भाषा थी, मुहाजिर जो थे उनकी भाषा थी। तो आप सोचेंगे सर उर्दू क्यों रखा गया, कि उर्दू इसलिए रखा गया कि क्योंकि पंजाब में थोड़ा बहुत उर्दू का चलन था, शेर व शायरी के माध्यम से कैसे भी हो, सिंध में थोड़ा बहुत उर्दू बोलते थे लोग। अब क्या था, बिल्कुल विपरीत थी, पंजाबी अलग, सिंधी अलग, इधर आपका बंगाली अलग, ये तो बिल्कुल विपरीत, सिंधी छोड़ने को तैयार नहीं, बंगाली अपनी बंगाली को छोड़ने को तैयार नहीं। तो कोई ऐसी लैंग्वेज लाओ ना जो इनमें मैच ना करती हो किसी में भी, एक नई लैंग्वेज दे दी जाए ताकि उस लैंग्वेज से सब लोग जुड़ जाए। भारत की तरह थोड़ी ना किया कि 22 लैंग्वेज को मान्यता दी संविधान के आठवीं अनुसूची के अंदर, कुछ ऐसा काम करना चाहिए, लेकिन वो करा नहीं इन्होंने। इन्होंने यूरोप के राष्ट्र वाले कॉन्सेप्ट को उठा लिया, हमने राष्ट्र का कॉन्सेप्ट को नहीं बनाया। हमने देखा जाए तो राष्ट्र का कॉन्सेप्ट कल्चर को बनाया। कल्चर क्या, जो हमारी पूरी एक भारत की संस्कृति, चाहे वो कोई भी रिलीजन हो, कोई भी क्षेत्र हो, कुछ सिमिलरिटी मिलती है कल्चर की जो वैल्यूज़ हैं, बल्कि उससे भी नहीं लिया। हमने कहा नेशन का अर्थ क्या है कि एक क्षेत्र या क्षेत्र से बाहर में रहने वाले लोग जो ये समझते हैं कि हमारा इतिहास एक सा रहा है, हमारे हित साझे हैं और हम भविष्य में नियति एक समझते हैं, that is the nation. India is not the base of the language, not the base of the religion, not the base of the caste, लेकिन क्या कहा कि हमारे हित एक से हैं। भारत के विकास में भारत के हर वर्ग का विकास है, हर हुकूम का, हर तबके का, हर अलग अलग जो फिरके उनका विकास है।
गेट माय पॉइंट? तो भारत उस तरह की दलील दी, भारत उस तरह की बातें बोली। दोस्तों दूसरा क्या था आपका? <clears throat> अभिजात वर्ग या डेमोक्रेसी। अब जो एलिट क्लास थी, एलिट क्लास डेमोक्रेसी के समर्थन में नहीं थी, वो चाहते थे पावर हमारे पास रहे और डेमोक्रेसी आएगी तो पावर कहाँ हमारे से निकल जाएगा, और हमने क्यों बनाया फिर Pakistan? एलिट क्लास चाह रही थी कि हम टैक्स भी नहीं देंगे, लेकिन हमको क्या चाहिए? हम टैक्स नहीं देंगे लेकिन हमको क्या चाहिए? Pakistan चाहिए, Pakistan को पावर चाहिए, शक्ति चाहिए। तो यही एक बड़ा विषय रहा दोस्तों कि जिसकी वजह से Pakistan का संविधान कभी सफल ही नहीं हो पाया। ना तो डेमोक्रेसी आ पाई और ना सही तरीके से एलिट क्लास के पास में पावर आ पाई। भारत का आंदोलन, भारत का पूरा नेशन बिल्डिंग मध्यम वर्ग आंदोलन के द्वारा हुई, इसलिए भारत में डेमोक्रेसी आ गई, मध्यम वर्ग की पॉपुलेशन ज़्यादा। लेकिन यहाँ पे एलिट क्लास क्या चाह रही है? पावर हमारे पास रहे, हम टैक्स भी नहीं देंगे, सत्ता में हमेशा हम लोग रहेंगे। ठीक है दोस्तों। और यही था दोस्तों आपका सिविल सरकार या सैनिक सरकार, ये भी बड़ा कंफ्यूजन कि पावर किसके पास रहे, सिविल गवर्नमेंट के पास रहे या सैनिक गवर्नमेंट के पास रहे। इतने कूप होना, और कूप होने के बाद भी अगर डेमोक्रेसी आई भी तो in the pressure of army आई है या in the support of army आई। चाहे इमरान खान पीएम बने थे वो आर्मी के समर्थन में बने, इमरान खान हटे तो वो आर्मी का समर्थन ना मिलने के कारण हटे। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे अभी हम लोग चर्चा करेंगे Pakistan पूरे हिस्ट्री को देखेंगे, बैकग्राउंड को देखेंगे, आप कहेंगे किस प्रकार का इतिहास Pakistan का रहा है। तो यहाँ पर था कि सिविल गवर्नमेंट लाएँ या आपका सैनिक सरकार लाएँ। अब सिविल गवर्नमेंट आ, आ नहीं पा रही थी क्योंकि देखो दो तीन चार रीजन थे। क्या रीजन थे? पहले तो बात ये, इसको देखो बात समझने की बच्चों, एक तो जो अभिजात वर्ग था ये नहीं चाहता था कि आपका क्या हो, पावर क्या हो, शिफ्टिंग हो, तो इसका पूरा समर्थन किसको था दोस्तों? सेना को था कि सेना पावर में रहनी चाहिए और सेना हमारे पास रहनी चाहिए, सेना पे हमारा कंट्रोल रहना चाहिए। तो ये नहीं चाहते थे कि सेना कमज़ोर हो, सेना वीक हो, एक तो ये बड़ा रीजन। दूसरा क्या था कि जब हम लोग बहुत सारे रीजन को देखें, Pakistan बना तो कैसे बना? हिंसा के बेस पर बना। और हिंसा में यानी कि जो लड़ाके बने, जो सपोर्ट करने वाले बने हिंसा को, उसमें क्या है, जो Pakistan की आर्मी के लोग थे वो भी समर्थन में थे, वो भी Pakistan की आर्मी में आए। क्या हमको Pakistan की आर्मी, तो ज़ाहिर सी बात है कि जब वो अपने पास से पावर की थोड़ी सी पावर आई। फिर आप देखें जो Kashmir के अंदर हम बात करें तो Kashmir में जब अटैक हुआ तो इन्होंने क्या बोला था उसको, Pakistan ने कहा था, Pakistan के पीएम ने कहा था कि जो ये लोग आए हुए हैं जिन्होंने आक्रमण किया है वो तो ट्राइबल अटैक है, कबलियाई आक्रमण है, मुजाहिदीन है, ये कहा। जबकि वहाँ पे कौन मर रहे थे? Pakistan की आर्मी थे उनके कपड़ों के वेश में। Pakistan की आर्मी को लगा ये सरकार तो बड़ी कमज़ोर सरकार है, हम बलिदान दे रहे हैं Kashmir पाने के लिए, हम लोग लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि वो मुजाहिदीन हैं, हमारा कोई रोल नहीं है।
तो Pakistan की आर्मी को लगा कि भाई ये सरकार जो अगर सिविल गवर्नमेंट आ गई तो बड़ी कमज़ोर सरकार रहेगी, बहुत ही कमज़ोर क्या रहेगी सरकार रहेगी, तो हमको तो दिक्कत हो जाएगी। तो सेना को क्या मजबूत रखना है, सेना को ताकत रखना है, तो सिविल गवर्नमेंट कमज़ोर रहनी चाहिए और सेना तो ताकत रहनी चाहिए। और भी बहुत सारे रीजन। सेना ने इस प्रकार के कमिटमेंट करे कि अगर हमारे पास पावर होते हम Kashmir लेके दिखा देते, Kashmir को ले लिए होते। ये तो पूरा जो था यानी कि जो पॉलिटिकली हमको सपोर्ट नहीं मिला, नहीं तो हम Kashmir को ले लिए होते। इस तरह का उन्होंने माहौल वहाँ पे बनाया। और दूसरा क्या था, दूसरा क्या कि पंजाब को डोमिनेंस रखना था, पंजाबी कम्युनिटी चाहती सेना में ज़्यादा थी। पंजाब को यह था कि अगर सेना हमारे पास रहेगी, सेना हमारे कंट्रोल में रहेगी, तो हम क्या पूर्वी Pakistan को रोके रखेंगे, हम पश्तूनिस्तान की मांग को रोके रखेंगे। ये भी एक बात थी। तो सेना मजबूत होनी चाहिए, सेना ज़्यादा ताकतवर होनी चाहिए, हम बलूचियों को रोके रखेंगे। तो ये सब बातें लेकर ना तो उन्होंने सेना पर दोस्तों क्या किया, फोकस किया। और इसी वजह से आप देखेंगे सेना का जो बजट है वो तकरीबन आपको दोस्तों आप देखेंगे पच्चीस प्रतिशत तक वहाँ पर क्या है, सेना के ऊपर क्या होता है, खर्च होता है। पच्चीस प्रतिशत सेना पर खर्च होता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखिए बच्चे, ये <laughs> बड़ा अच्छा, आ, मैं मैं इस बात को नहीं बोलता, लेकिन आप मोस्टली देखेंगे कि Pakistan को कौन चला रहा है, तो कहते हैं ट्रिपल ए चला रहा है। ट्रिपल ए कौन कौन आपका, अल्लाह, अमेरिका और आर्मी। अमेरिका के साथ मैं इसमें चाइना भी जोड़ देता हूँ, चाइना भी जोड़ देता हूँ दोस्तों। अल्लाह समझ के, अल्लाह से मतलब मेरे इस्लाम से मतलब है, इस्लाम कि इस्लाम हम क्या बनेगा, सीमेंट बनाएंगे, जिससे क्या होगा, पूरा जो Pakistan है वो क्या बने, नेशन बनेगा, वो उसको लेकर चले। यानी कि इस्लाम के आधार पर निर्जातीय पहचान को समाप्त करने का प्रयास किया गया, क्षेत्रीय पहचान को समाप्त करने का प्रयास किया गया। इस्लाम के आधार पर ही पश्तूनिस्तान की जो मांग थी उसको भी दबाने का प्रयास किया गया था। क्या कि आप देखें जब पश्तूनिस्तान की मांग हुई तो Pakistan के द्वारा ही अफगानिस्तान के अंदर जो रेडिकल उसका डेवलपमेंट किया गया, यानी कि जो आपके अतिवादी, रूढ़िवादी या आपके कट्टरपंथियों को जो वहाँ बढ़ावा दिया गया अफगानिस्तान के अंदर, वो Pakistan के द्वारा दिया गया। यानी कि इस्लाम के आधार पर भी उन्होंने क्या था, काफ़ी काम करने का प्रयास किया कि कैसे करके हमारा नेशन बना रहे। आर्मी का दोस्तों हम डिस्कस कर चुके हैं। अमेरिका की बात करें, अभी मैंने आपको बताया कि भाई अमेरिका कोल्ड वॉर स्टार्ट हो चुका था। अमेरिका यूके तो पहले समझ चुके थे कि आपका Pakistan क्या है, Pakistan वो जगह बनेगी जहाँ से हम लोग एशिया पर कंट्रोल कर सकते हैं, नियंत्रण कर सकते हैं। और ये बात उनकी बाद में सही भी साबित हुई, जब दो हज़ार एक की घटना के बाद हुआ, Pakistan कुछ बोल ही नहीं पाया।
और ये परवेज़ मुशर्रफ ने अपनी किताब के अंदर भी बताया कि भाई हम कुछ बोल ही नहीं पाए, हमारे पास we are do we don't any any option. और आज भी अमेरिका उसी तरह से Pakistan को देखता है। अब कोल्ड वॉर स्टार्ट हो चुका था, भारत ने कहा हम तो कोल्ड वॉर में जाएंगे नहीं, हम तो क्या करेंगे, न्यूट्रल रहेंगे, यानी कि नैम में जाएंगे। भारत ही हो चुका था। उधर यूएसएसआर को रोकना था क्योंकि यूएसएसआर की नज़र आपका अफगानिस्तान के अंदर थी। और ये हुआ सेवेंटी नाइन में जब अफगानिस्तान के अंदर बैठा के रशिया, तो यूएसएसआर बैठा तो अमेरिका ने उसको माध्यम से रोकने का प्रयास किया। Pakistan को भी चाहिए था अमेरिका। क्यों चाहिए था? कि अमेरिका इसलिए चाहिए था कि जब भारत ने चीन के साथ अच्छे रिलेशन बना लिए, चीन के साथ अच्छे रिलेशन बनाए, तो जाहिर सी बात है रशिया से उस समय अच्छे रिलेशन बने। वो तो बाद में क्या था, जब 1969 में यूएसएसआर और आपका चाइना के बीच में बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट होता है, उसके बाद संबंध खराब हुए थे दोनों के बीच में। तब 71 में Pakistan, अमेरिका, चाइना एक अलायंस हो गए थे, एक गुट में आ गए थे। 71 की बातें हैं, लेकिन भारत 1954 में तो भारत और चाइना एक दिखने लगे थे, हिंदी चीनी भाई भाई के नारे लग रहे थे। 47 का वॉर भारत Pakistan के बीच में हो चुका था, इसमें Pakistan हार चुका था, मुद्दे तब भी चल ही रहे थे। तो हुआ क्या, भारत साम्यवादी खेमे की ओर दिखने लगा, तो उसने क्या, इधर अफगानिस्तान लगातार बोल रहा था कि हम क्या, जाहिर शाह ने बोल दिया था 1950 में पख्तूनिस्तान की मांग को भी कहा कि हम ये हमारा है। उन्नीस सौ बावन में अफगानिस्तान ने मानचित्र दिखा दिया, और मानचित्र जब बनाया उसमें आपका पूरा पूरा जो खैबर पख्तूनख्वा जो पख्तूनिस्तान को दिखाया, बलूच के कुछ इलाकों को दिखा दिया था अफगानिस्तान ने। तो ये इसकी भी जरूरत थी। और दूसरा सबसे बात क्या थी कि अमेरिका से चाहिए था एड, पैसा चाहिए था, पैसा चाहिए था। क्यों? क्योंकि देश चलाना है, जो इलीट क्लास हो पैसे देने को तैयार नहीं हो, टैक्स देने को तैयार नहीं हो, हम टैक्स नहीं देंगे, लेकिन हमें पावर चाहिए, सत्ता चाहिए। हम टैक्स क्यों देंगे, हम तो इलीट क्लास है, इलीट क्लास तो औरों से टैक्स लेती है, औरों से पैसा लेती है, हमसे पैसा लोगे तुम, वो उस तरह की बातें कर रही थी। तो कुल मिला के Pakistan की स्थिति ये हमने देखा कि ट्रिपल, अब चाइना की स्थिति वही है, चाइना उसी तरह से लेके चल रहा है, चाइना तो उसको एकदम अपना कॉलोनी जैसा बना लिया है। तो दोस्तों पूरा वहाँ पर शरीयत के अकॉर्डिंग, यानी कि शरीयत के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, कानून चलाएंगे, नियम चलाएंगे, शरीयत को लेके चलेंगे। इस्लाम को बेस बनाया गया। शरीयत क्या है दोस्तों, बस सिंपली अभी तो उतना ही समझ लीजिए, क्योंकि मैं पूरा इस पर एक अलग से लेक्चर लूँगा। शिया सुन्नी कॉन्फ्लिक्ट है, शरीयत क्या है, ये पूरा एक विषय हम लोग अलग से एक लेक्चर लेंगे, अभी इस पर चर्चा नहीं करेंगे। तो शरीयत को इतना समझ लीजिए, हालांकि मैंने लिख दिया है इसके ऊपर शॉर्ट में सारा सारा बना दिया है, कर दिया है, ये आपको मिल जाएंगे नोट्स मेरे सारे सारे। शरीयत का समीर समझिए कि यानी कि जो आपका मुस्लिम जो भी रूलर जो आपका शरीयत लो, तो जो मुस्लिम का जो आपके नियम कानून हैं वो शरीयत के अकॉर्डिंग चलते हैं। और शरीयत को हम देखें तो इसमें दो दोस्तों क्या है कि इसके दो स्रोत इसके शामिल हैं। जो इस्लामी कानून है वो शरिया कानून यानी शरीयत से चलता है। पहला धर्मग्रंथ कुरान है और दूसरा है आपका इस्लाम, जो मोहम्मद साहब थे, मोहम्मद साहब की जो मिसालें जिसको सुन्ना कहा जाता है।
तो दोनों इस इस्लामिक कानून को बनाने की जो प्रक्रिया उसको फ़िक्ह कहा जाता है। और फ़िक्ह की हम बात करें तो उसमें दो समुदाय, सुन्नी समुदाय के चार भिन्न क्या हैं, फ़िक्र हैं, और सिया के बेटा दो हैं। तो अलग अलग हम जगह देखते हैं तो अलग अलग थोड़े नॉर्म्स अलग मिलते हैं, लेकिन कुल मिला के शरीयत यानी कि जो इस्लामिक कानून है, और जैसे मैंने कहा है कि इस्लाम नेशनल स्टेट को तो मानता ही नहीं है, तो जब नेशनल स्टेट को नहीं मानेगा तो कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानेगा, कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं तो मानेगा, वो शरीयत को मानेगा। अब ये जो बात है इसको थोड़ा सा हम लोग फिर कभी चर्चा करेंगे अलग किसी लेक्चर में। और उन्नीस सौ चौवन दोस्तों इसलिए था, Pakistan ने क्या किया था, क्योंकि <clears throat> वेस्ट Pakistan जो था दोस्तों बगदाद पैक्ट और आपका सेंट्रल ट्रीटी, ये जो सेंट्रो और सीटो दोनों का पार्ट बन चुका था 1954 में, बगदाद पैक्ट पैक्ट कर चुका था Pakistan. लेकिन जो आपका ईस्ट Pakistan था वो नाम और इस्लामिक कंट्री का क्या था समर्थक था कि हम नाम को भी लेके चलेंगे, साथ में इस्लामिक देश भी बनाएंगे, वो उस टाइप की बात कर रहा था। लेकिन कुल मिला के तो ये सब फिक्र ने किया। <clears throat> चौदह अगस्त को दोस्तों ये अपनी आज़ादी घोषणा करता है और पहला संविधान जो बनाता है इस्लामिक रिपब्लिक 1956 में बनाता है। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं जोगेंद्र नाथ मंडल की है दोस्तों। जैसे हमारे यहाँ पर अंबेडकर जी थे तो ऐसे ही जोगेंद्र नाथ मंडल का जो स्थान है वहाँ पर Pakistan के अंदर, और जोगनाथ जोगेंद्र नाथ मंडल को Pakistan लेकर गए थे यहाँ से, जिन्ना लेकर गए और कहा कि भाई आप हमारा संविधान बनाएंगे। और दोस्तों ये उसी तबके से थे जिससे अंबेडकर जी थे। तो जोगेंद्र नाथ मंडल वहाँ पर जाते हैं, संविधान बनाने की प्रक्रिया प्रारंभ करते हैं, लेकिन इनके साथ इतना मिसबिहेव दोस्तों वहाँ पर होता है कि ये बाद में वापस आ जाते हैं और वापस आने के बाद भारत में गुमनामी की ज़िंदगी जीते हैं। नहीं तो अगर जोगने जोगे जोगेंद्र नाथ मंडल को स्थान दिया, जैसे आपका अंबेडकर जी को स्थान भारत में दिया गया था कि आप संविधान बनाएं, और आपको देखो गांधी जी ने जिनके साथ टकराव था, मतलब आप ये भी जानते हो कि गांधी अंबेडकर के बीच में टकराव भी हुआ था, लेकिन गांधी जी ने ही कहा था कि भाई अंबेडकर जी को संविधान बनाने का मौका मिलना चाहिए, संविधान वही बनाए। लेकिन ऐसी स्थिति वहाँ पे अगर जोगेंद्र जोगेंद्र नाथ मंडल वहाँ पर रुकते, संविधान बनाते, तो शायद Pakistan की स्थिति ऐसी ना होती। चलिए कुल मिला के हमारा संविधान दोस्तों बन चुका था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लागू 1950 में हो चुका था। हम अपना रिपब्लिक डे सेलिब्रेट कर रहे थे, लेकिन ये लोग संविधान निर्माण की प्रक्रिया में चल रहे थे, संविधान बना रहे थे। इनका दोस्तों पहला संविधान देखिए लिखा गया पहला संविधान है कि कई बार संविधान बने हैं। पहला संविधान उन्नीस सौ छप्पन में अपनाया गया, लेकिन उन्नीस सौ अट्ठावन में ही इस संविधान को अयूब खान ने निलंबित कर दिया कि हम इस संविधान को नहीं मानेंगे। अयूब खान ने उसको रद्द कर दिया।
उन्नीस सौ बासठ में दूसरा संविधान बदल दिया गया, फिर एक पूर्ण और व्यापक संविधान उन्नीस सौ तिहत्तर में बनाया गया, और फिर आपका 77 में जियाउल हक ने के द्वारा निलंबित कर दिया गया था, लेकिन उन्नीस सौ पचासी में फिर दोबारा से बहाल कर दिया गया। यानी कि 56 में बना, 58 में उसको क्या कर दिया गया, निलंबित कर दिया गया, 62 में दूसरा संविधान बना, फिर तीसरा आपका 73 में बना आपका संविधान, यानी कि आफ्टर द partition. और 77 में उसको जियाउल हक की जब वहाँ पे गवर्नमेंट आई उसने क्या किया, उसको निलंबित कर दिया। फिर बाद में उन्नीस सौ पचासी में बहाल किया गया, अभी भी वही चल रहा है। लेकिन आप देखेंगे वहाँ संविधान रियलिटी में है ही नहीं। अभी जब इमरान खान की बात हुई थी हटाने की बात, तो इमरान खान की पूरी पार्टी हाउस के अंदर नहीं थी, स्पीकर भी नहीं था, तो अपोजिशन ने अपने स्पीकर बना के वो क्या कर रहे थे, असेंबली को चला रहे थे। जो जैसी चाहे, जो जैसा चाहे वो चलता है। मतलब कहते हैं ना मेरी मर्जी, तो वो मेरे वाले कॉन्सेप्ट है, मेरी मर्जी, हम चाहे जो करें हम चाहे। मतलब आप सोचिए इमरान खान को जब हटाने की बात चल रही थी तो इमरान खान असेंबली में नहीं गए, स्पीकर ने वो कर दिया कि अस्थायी समय के लिए निलंबित की जाती है। उसके बाद अपोजिशन वहाँ से गया नहीं असेंबली से, और <laughs> जाए बगैर अपने में से ही बिठा के एक को स्पीकर बना दे कि तुम हो, और अपना भी कह दिया कि सरकार बर्खास्त की जाती है, उसमें बहुमत नहीं है, बताइए। तो संविधान कहाँ पे संविधान है दोस्तों? हमारे यहाँ पे तो देख के उनको चक्कर आ जाएंगे क्या चल रहा है हमारे यहाँ पर। चलिए आगे देखिए। अब दोस्तों बड़ा इंटरेस्टिंग बात देखिएगा, जिन्ना चाह रहे हैं कि इस्लामिक नेशन ना बने, और जो लोग पहले जिन्ना का विरोध कर रहे थे, बरेलवी, देवबंदी, बहावी, वो विरोध कर रहे थे, और जब Pakistan दिग्गज के अस्तित्व में आ गया है तो ये सारे लोग आ गए। क्या हम बताएंगे Pakistan कैसा बनेगा, Pakistan कॉन्स्टिट्यूशन कैसा बनेगा, Pakistan का जो ऑब्जेक्टिव रेवोल्यूशन कैसा होगा। हमारा ऑब्जेक्टिव रेवोल्यूशन कौन ला रहे थे? नेहरू जी ला रहे थे, एक लिबरल, उदारवादी, समाजवादी सब मिला के ला रहे थे। लेकिन यहाँ पर क्या आया देखिएगा, तो जमात इस्लामी दोस्तों एक संगठन, उलेमा के प्रयासों से 1949 में एक उद्देश्य प्रस्ताव पारित हुआ, जिसको बाद में संविधान की प्रस्ताव में शामिल किया गया। अब उद्देश्य प्रस्ताव को आप देखिए एक बार, वो संकल्प को देखिए। संकल्प क्या था दोस्तों? पूरी दुनिया पर संप्रभुता केवल सर्वशक्तिमान अल्लाह की है, के पास है। उसके, उसने Pakistan राज्य में अपने लोगों के माध्यम से अपने द्वारा निर्धारित सीमाओं के भीतर प्रयोग करने के लिए जो अधिकार दिया है वह एक पवित्र ट्रस्ट है। यानी कि Pakistan को जो सरकार बन रही है, जो राज्य बन रहा है, वो एक ट्रस्ट की तरह से है और सर्वशक्तिमान अल्लाह के द्वारा लाया गया है। दोस्तों हमारे यहाँ भी क्या था, जब हमारी प्रेम्बल थी तो हमारे प्रेम्बल में भी कुछ इस प्रकार की बात हुई थी संविधान सभा के अंदर, कि जो संविधान सभा में हमारा जो प्रेम्बल, प्रेम्बल की पहली लाइन क्या है, we the people of India, हम भारत के लोग।
तो इसको एक दो लोगों ने ऐसा कहा था संविधान सभा के अंदर कि इसमें जोड़ा जाए कि हम भारत के लोग ईश्वर के नाम पर, लेकिन मना कर दिया गया था कि नहीं, on the name of God नहीं जोड़ा जाएगा, क्योंकि हम सेकुलर स्टेट हैं और सेकुलर स्टेट। लेकिन वहाँ पर क्या हुआ, स्टार्ट ही उस दिन संकल्प ही क्या हुआ, एक इस्लाम के द्वारा इस्लाम की शुरुआत की गई और ये वही उलेमा थे जो विरोध कर रहे थे। फिर वो आ गए मैदान में कि नहीं, और हम हम बताएंगे कैसे चलेगा। फिर तो जो मेन फीचर्स थे जो रेजोल्यूशन पास हुआ, ये सब फीचर्स क्या गए स्वीकार किए गए और इसके माध्यम से क्या Pakistan का बना। दोस्तों 1956 में क्या हुआ, Pakistan ने अपने को गणतंत्र घोषित किया और राष्ट्रपति का चुनाव जो हुआ दोस्तों वैसे हुआ जैसे अमेरिका इलेक्टोरल कॉलेज के माध्यम से क्या हुआ, अमेरिका के सॉरी जैसे अमेरिका के प्रेसिडेंट का चुनाव होता है उसी प्रकार दोस्तों क्या हुआ आपका Pakistan के पहले प्रेसिडेंट का चुनाव हुआ। 2010 में क्या था दोस्तों कि 18वां संविधान संशोधन करने के बाद जो ये Pakistan को अर्ध राष्ट्रपति पद के वापस लेकर संसदीय लोकतांत्रिक गणराज्य बना देंगे, यानी कि जो 2010 में चेंजेस हुआ है कि वहाँ पर अब क्या होगा, एक डेमोक्रेटिक यानी कि आपका संसदीय यानी कि लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेटिक और दूसरा आपका रिपब्लिक बनाया गया। नहीं तो वहाँ पर क्या था, उसी प्रकार से जैसे अमेरिका में प्रेसिडेंट का चुनाव होता उसी प्रकार से शुरुआत की गई थी। जब दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात देखिएगा दोस्तों, वेस्ट Pakistan और ईस्ट Pakistan दोनों को अलग अलग यूनिट मान लिया गया, यानी कि वन यूनिट स्कीम बनाई गई दोस्तों। जो वन यूनिट स्कीम थी इसमें पीएके को और फाटा को छोड़कर बाकी को क्या किया गया, वन यूनिट स्कीम से जोड़ा गया, जिसमें क्या किया गया, वेस्ट Pakistan को एक सिंगल यूनिट माना और ईस्ट Pakistan को एक सिंगल यूनिट माना। इनका मानना यह था कि अगर हम दोनों को मर्ज कर देंगे, सिंगल यूनिट नहीं मानेंगे, तो क्या होगा कि जो पूर्वी Pakistan के लोग हैं वो पावर में आ जाएंगे, वो सत्ता में आ जाएंगे। जैसा हुआ भी, चुनाव जब हुए तो पूरी मुजीबुर रहमान की जो पार्टी अवामी लीग थी 70 में पूरा, जब पहला चुनाव 70 में हुआ था और 1970 में पहला चुनाव डेमोक्रेटिक इलेक्शन, यानी कि जब हम लोग बिल्कुल अच्छे से अपना मेंटेन कर चुके थे, नेहरू जी, शास्त्री जी, इंदिरा जी, ये पीएम बन चुकी थी। ठीक है दोस्तों, तो आपका 1970 आप देखेंगे 1970 की स्थिति वहाँ पे आपकी बनी। तो इन्होंने क्या किया, आपका सिंगल यूनिट बना देंगे, यानी कि अगर हम एक बनाएंगे, एक बनाएंगे तो पावर में आ जाएंगे, सत्ता में आ जाएंगे, तो सिंगल सिंगल यूनिट बना दिया, यानी कि बराबर कर दिया। जितनी सीटें वेस्ट Pakistan की होगी असेंबली में, उतनी सीटें क्या होंगी, ईस्ट Pakistan की होंगी। दोनों की एक एक सीट कर दी गई, दोनों की अलग अलग सीटों को हटा दिया गया, अलग अलग नहीं होंगी बल्कि एक ही सीट होगी, अलग अलग मतलब सॉरी आपका डिफरेंट मतलब आपके क्या होंगे, समान सीटें होंगी। तो दोस्तों ये तो एक अन्याय हो गया ना, क्योंकि पॉपुलेशन किसकी ज़्यादा थी, ईस्ट Pakistan की ज़्यादा थी, तो ईस्ट Pakistan को साथ सीटें ज़्यादा मिलनी चाहिए ना। बात कुछ वैसी है जैसे नेपाल के संविधान 2015 में हुई है।
वहाँ पर जो मधेशियों की पॉपुलेशन ज़्यादा तो उनको सीट भी ज़्यादा मिलनी चाहिए थी, बराबर मिलनी चाहिए थी कम से कम 51 परसेंट मधेसी और 49 परसेंट आपके जो पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाले नेपाली भाई जो हैं। लेकिन जब सीटों का बंटवारा होता है तो जो पहाड़ी नेपाली भाई जो हैं उनको ज़्यादा सीटें दे दी गई और मधेशियों कम। इसी वजह से एक वजह ये भी थी कि 2015 में जब नेपाल का संविधान बनकर तैयार हुआ तो नेपाल वहाँ पर क्या था, मधेशियों ने आंदोलन किया था, तो वही बात उससे यहाँ पर हुई। तो देखा जाए तो एक तरह से ईस्ट Pakistan के साथ संविधान में क्या हुआ, अन्याय हुआ, जस्टिस हुआ। तो ये तो भाई गलत है ना, जब आप किस तरह की चीज़ें करेंगे तो फिर दिक्कत होगी। दोस्तों 47 में Pakistan के जो जिन्ना थे वो गवर्नर जनरल बने, लियाकत अली खान को प्रधानमंत्री बनाया गया। लेकिन 51 में रावलपिंडी में जो लियाकत अली खान थे उनकी हत्या कर दी गई, उनको मर्डर कर दिया गया। शुरुआत में ही हत्या होनी शुरू हो गई थी यहाँ पर। उन्नीस सौ छप्पन में Pakistan को पहला संविधान मिला, लेकिन राजनीतिक खींचतान के बीच उन्नीस सौ अट्ठावन में Pakistan के राष्ट्रपति इस्कंदर मिर्जा ने क्या किया, संविधान को निलंबित कर दिया, फिर और मार्शल लॉ लगा दिया। जो मार्शल लॉ दोस्तों लगाया गया था तो इस्कंदर मिर्जा द्वारा लागू किए गए मार्शल लॉ को लोकतंत्र को कर दिया गया भंग, और सेना प्रमुख अयूब खान ने क्या किया, प्रतिस्थापित कर दिया गया कि अयूब खान ने कहा अब तुम साइड हो जाओ, हम देख लेंगे, हम पूरा मैटर देखेंगे। और अयूब खान क्या हुए, पावर में आ गए। यानी कि पहले प्रेसिडेंट ने हटाया, फिर प्रेसिडेंट को अयूब खान ने हटा दिया। अयूब खान ने दोस्तों क्या किया, कूप किया, तख्ता पलट किया। और जब अयूब खान दोस्तों पावर में आए तो कई चीज़ों समस्या बातें हुई जो की पॉइंट मैं आपको बता दे रहा हूँ। एक तो दोस्तों जीडीपी उस समय क्या थी, बहुत अच्छी चल रही थी। मैंने कहा ना कि जीडीपी Pakistan की स्टार्टिंग बहुत अच्छी थी, क्योंकि वहाँ ग्रीन रेवोल्यूशन हो चुका था दोस्तों। और दोस्तों जब ग्रीन रेवोल्यूशन वहाँ पे हो चुका था तो ईस्ट Pakistan और पूरी आपका वेस्ट Pakistan दोनों की जीडीपी को जोड़ दें भारत से ज़्यादा थी। और मैंने बताया था आपको ग्रीन रेवोल्यूशन के कारण यानी कि बांग्लादेश में तो बहुत इससे बहुत जूट पर्सन की खेती हुई, पैकिंग वगैरह में खूब यूज़ हुआ, खूब पैसा आया। उसका पैसे का इस्तेमाल मोस्टली इस्लामाबाद को डेवलप करने में किया गया था दोस्तों। इससे भी नाराजगी थी बंगाल के अंदर कि कहा मेहनत हम कर रहे हैं, कमाम कर ला हम रहे हैं, कमाम रहे हैं और तुम क्या इस्लामाबाद को डेवलप कर रहे हो, इंटरनेशनल कैपिटल बनाना है, सुंदर कैपिटल बनाना है। 1962 में दोस्तों क्या था, नया संविधान को इंट्रोड्यूस किया गया जिसमें उन्होंने क्या पीएम की पावर को कम कर दिया, प्रेसिडेंट की पावर को ज़्यादा, जैसे हम लोग देखें ना 1942 का, जब से आपका 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो आपका यहाँ पे आया था 1976 में इंदिरा गांधी जी का, तो 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो 1976 में आया था उसमें क्या था कि इंदिरा जी ने पावर हम पास में लेने का प्रयास किया था और देखिए कितने सारे अनुच्छेदों में परिवर्तन किया गया था। तो ऐसी स्थिति दोस्तों यहाँ पर थी, इन्होंने प्रेसिडेंट और आर्मी को क्या किया, स्ट्रॉन्ग किया, ज़्यादा पावर दी। 1965 में दोस्तों इलेक्शन कराया और फिर 65 में दोस्तों क्या था आपका, इनका क्या हुआ, वॉर, भारत के साथ वॉर हुआ 65 में।
65 में दोस्तों जो चुनाव हुआ है राष्ट्रपति शासन प्रणाली को लागू करने के लिए, तो उन्होंने अमेरिका जैसी पद्धति को अपनाया और वो जो पहले चली आ रही थी, जिसमें इनके सामने जो खड़ी हुई दोस्तों आपकी कौन थी, यानी कि जिन्ना की जो बहन थी, यानी कि मुस्लिम लीग के तो खुद उम्मीदवार बने और सामने फातिमा जिन्ना जो थी, जो मोहम्मद अली जिन्ना की बहन थी, वो सामने खड़ी हुई। माना जाता है कि जब वोट मिले तो फातिमा जिन्ना को बहुत अच्छे वोट मिले, लेकिन बाद में जब इलेक्टोरल हुआ तो इलेक्टोरल में आपको क्या हुआ, अयूब खान जीत गए। कुछ वैसा ही जैसा डोनाल्ड ट्रंप का चुनाव हुआ था 2017 में, ऐसा एक एलिगेशन आई, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन कहते हैं कि भाई जो डोनाल्ड ट्रंप के सामने जो खड़े थे तो उनको ज़्यादा वोट मिले थे, लेकिन बाद में जब इलेक्ट्रोल हुआ तो जैसे इलेक्ट्रोल अभी दिल्ली का जो एमसीडी का मेयर का चुनाव है वो उस तरह से ही बात है। तो ये भी दोस्तों कभी एक बार एक लेक्चर में से स्पेशल लूँगा आपको, इस पर भी एक स्पेशल लेक्चर ले लेंगे, अमेरिका का चुनाव राष्ट्रपति कैसा होता है और Pakistan में कैसा होता था, वो उसमें आपस में इंटरलिंक समझ जाएंगे। तो कुल मिला के चुनाव कराया, चुनाव करा के उन्होंने आपको पावर में लिया है कि मैं पावर में हूँ। पैंसठ का दोस्तों क्या था, पैंसठ के युद्ध के समय था कि Pakistan जो था उस समय असाधारण डेवलपमेंट, मतलब एकदम पीक पे था Pakistan, जीडीपी प्रति व्यक्ति आय, खूब पैसा आ रहा था। भारत की स्थिति इसमें क्या थी, बड़ी कमजोर थी, भारत की स्थिति उसमें मजबूत नहीं थी। भैया 62 का हम वॉर हार चुके थे, सेना का मनोबल बहुत ही डाउन था। उसी गम में दोस्तों आपके नेहरू जी की डेथ हो चुकी थी। नेहरू जी के बाद शास्त्री जी पीएम बने थे। शास्त्री जी को अयूब खान जैसे लीडर जो थे ये पीएम मानते थे कि बड़े कमजोर से पीएम हैं। उसी समय जब शास्त्री पीएम बने तो खाने का संकट दोस्तों हमारे यहाँ पे आ गया था, अन्न का संकट हमारे यहाँ पे हो गया था। तो शास्त्री जी के कहने पर पूरे देश ने दोस्तों एक समय भोजन नहीं किया था, आपको पता होगा। यहाँ तक कि जो अपने घरों में बगीचे हैं, पेड़ पौधे, उनको हटाकर उनके साथ अन्न उगाने का प्रयास अन्न हुआ था, अन्न उगाने का कार्य हुआ था। और खुद बताया जाता है शास्त्री जी खुद सुबह को उठकर जल्दी खेत में जो बगीचे थे उसके अंदर खेती करते थे और फिर अपना जाते ऑफिस में जाया करते थे। और उस समय का एक गाना भी है, मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती मेरे देश की धरती, बैलों के गले में, ये गाने उस समय के गाने हैं। तो उस समय और उसी समय इसने क्या किया Pakistan ने, हालांकि ये चर्चा का विषय नहीं था पर हल्का सा बता दूं, तो जो सरकीक का क्षेत्र है रन ऑफ कच्छ का, वहाँ पर इसने अपनी घुसपैठ कराई और एक बड़े क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। मैटर गया दोस्तों हमारे साथी लेके मामले को यूएनओ लेके पहुंचे युद्ध करने के बजाय। तो Pakistan को लगा है तो बहुत सही समय है कि एक तो नेहरू जी रहे नहीं है, सेना का मनोबल डाउन है, देश का मनोबल डाउन है, कमजोर पीएम है कि हमने हल्की सी घुसपैठ करी और ये मामले को कहाँ लेकर पहुंच गए, यूएनओ लेकर पहुंच गए। तो ये सही समय उसने Kashmir पर अटैक कर दिया। और यही समय था बेटा जब वो बोला कि हम चहल कदमी करते हुए घूमते हुए कहाँ पहुंच जाएंगे, नहीं, दिल्ली पहुँच जाएंगे, दिल्ली पहुँच जाएंगे। तो फिर शास्त्री जी का दम देखा था पूरी दुनिया ने। शास्त्री ने कहा था कि हम ही लाहौर चले चलते हैं। हम लाहौर पहुँच गए थे। तो लाहौर तक हम पहुँच गए थे। पहला जो लाहौर का पुलिस स्टेशन था उसमें हमारा कब्जा हो चुका था, तो हमारे कंट्रोल में था। आइए देखें दोस्तों। और दोस्तों जब 1965 की जब हार हुई Pakistan की, तो अयूब खान के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा आंदोलन हुए कि तुम तो इतनी मजबूत स्थिति, क्योंकि उस समय देख रहे थे कि भाई भारत यहाँ पर है, Pakistan, तब भी तुम हार गए। तो ये पूरी इनकी आलोचना हुई। तो फिर दोस्तों क्या था, पावर में आए आपका याह्या खान, यानी कि Pakistan के अयूब खान को हटाकर फिर खुद कुर्सी छोड़ी, कोई कोप नहीं हुआ, कुर्सी छोड़ी, अयूब खान पावर में आए। ये पूरा जो दोस्तों मैं पॉलिटिकल हिस्ट्री बता रहा हूँ Pakistan की, मकसद यही आप देखिएगा कि किस तरह से वहाँ पर क्या था, पावर स्ट्रगल चल रहा था, सत्ता का संघर्ष, जो आज भी क्या है Pakistan के अंदर सबसे बड़ी समस्या यही है कि इमरान खान को कैसे हटाएगा वो देखिए। और इमरान खान हटने के बाद मानने को तैयार नहीं कि मैं हट गया हूँ, लगातार एकदम टांग अड़ाने की स्थिति में कि मुझे ही चाहिए पावर, कुछ भी कर लीजिए, कैसे भी कर लीजिए, कुछ भी करेंगे, चाहे गोली खुद पे, मतलब जो भी जैसे भी चल रहा है। आप देखिए क्या स्थिति है। आइए अयूब खान, अयूब खान ने पहले तो वन यूनिट स्कीम को क्या किया, रद्द कर दिया कि हम वन यूनिट स्कीम को नहीं मानेंगे जो बनाई गई थी वेस्ट और ईस्ट Pakistan, ईस्टर्न Pakistan बहुत विरोध हो रहा था। दोस्तों उन्होंने क्या किया, सेंटर और प्रोविंस असेंबली को बनाया कि हम सेंटर प्रोविंस असेंबली को दोनों को लेकर चलेंगे। उसी समय दोस्तों के समय साइक्लोन आया ईस्ट Pakistan के अंदर, पाँच लाख लोगों की क्या हो गई दोस्तों, डेथ हो गई। और तब ये बहुत ज़्यादा उसमें हेल्प नहीं कर पाए, मदद नहीं कर पाए, तो उससे ईस्ट Pakistan के लोगों में बड़ा गुस्सा था कि भाई हमारी इतनी मदद क्यों नहीं हुई। उस समय दोस्तों उन्होंने क्या फर्स्ट इलेक्शन कराया, जो पहला आपका डेमोक्रेटिक चुनाव था उन्नीस सौ सत्तर में आपका अवामी लीग का हुआ पहला चुनाव। जब दोस्तों अवामी लीग का पहला चुनाव आपका हुआ तो ये देखिए इन्होंने मार्शल लॉ लगा के असेंबली भंग कर दी थी। ये दोस्तों आपका पहला डेमोक्रेटिक आपका क्या इलेक्शन हुआ। जब इलेक्शन आपका हुआ तो अवामी लीग को 300 सीट में से जो नेशनल असेंबली थी, जो आपका याह्या खान ने असेंबली को भंग, यानी कि जो आपके नेशनल और आपका जो स्टेट असेंबली को भंग करके चुनाव कराए थे, तो उस चुनाव में जो हुआ तो इनको जो नेशनल असेंबली 300 सीटों में से 160, 160 सीटें किसको मिली, अवामी लीग को, यानी कि अवामी लीग मुजीबुर रहमान को। अब मुजीबुर रहमान को कितनी सीटें मिली है दोस्तों, 160। लेकिन याह्या खान ने पावर ट्रांसफ़र करने को मना कर दिया, क्योंकि जब अवामी लीग पावर में आते यानी कि बंगालियों का कंट्रोल हो जाता, बंगाली पावर में आ जाते, और ये बात आपका पश्चिमी Pakistan मानने को तैयार नहीं था।
तो चुनाव जो तो कैंसिल कर दिए गए और साथ में आपका मुजीबुर रहमान को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करने के बाद दोस्तों मुक्ति वाहिनी बनी, मुक्ति वाहिनी ने अपना आंदोलन प्रारंभ किया। Pakistan के द्वारा ऑपरेशन सर्च लाइट प्रारंभ किया गया और वहाँ पर कर्नल टीका खां को भेजा गया, जिसको बूचर ऑफ बंगाल कहा जाता है, बंगाल का कसाई कहा जाता है। तीन लाख लोग मारे गए, महिलाओं के साथ रेप हुआ, जो मैंने आपको बताया था, ये सब दोस्तों वहाँ पर स्थिति हुई। तब इसमें बेटा भारत में, भारत इसके अंदर जब किया, भारत इसके अंदर इन्वॉल्व किया। भारत जब इसके अंदर दोस्तों इन्वॉल्व हुआ तो वो थी दोस्तों आपको तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर। दोस्तों हम इन्वॉल्व कब हुए? जब हम पर अटैक हुआ। तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर की सुबह सुबह हमारे जो आर्मी एयरफोर्स के जो बेस कैंप थे उनके ऊपर अटैक हुए Pakistan के। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या हुए, एंट्री हमने की। और देखिएगा ज्योग्राफी कितने मायने करती है, यानी कि जियो स्ट्रैटेजिक और जियो जियो पॉलिटिक्स कितने मायने करती है। Pakistan के हमने दो टुकड़े करा दिए और हमने स्थिति बना दी थी जो मैं आपको कह रहा था कि Pakistan एक जेल जैसा है। कैसे दोस्तों, ये देखिए, अगर ये Pakistan इस तरह से Pakistan दोस्तों, इधर आपका ये पश्चिमी Pakistan कुछ ऐसा, और इधर ये आपका बेटा पूर्वी Pakistan. जैसे उसने डिक्लेयर किया, हमने भी कहा ठीक है भाई, अब तुम वॉर में आ गए तो हम भी वॉर में आ जाते हैं, कोई इशू नहीं है। इधर हमारी फोर्सेस पहुंची, इधर दोस्तों आपको याद होगी मूवी बनी थी बॉर्डर मूवी, बहुत कम सिपाहियों ने इनकी पूरी फोर्स रोक दिया था दोस्तों। ये फिर कभी चर्चा करूंगा क्या स्थिति थी, वो वॉर की अलग स्थिति। लेकिन यहाँ पर दोस्तों हमारी फोर्स पहुंच गई, इसकी हेल्प के लिए इनकी फोर्स चली, तो यहाँ पर दोस्तों हमारा इंडियन नेवी, यहाँ पर हमने क्या कर दिया था, अपना नेवी का बेड़ा लगा दिया कि कोई भी अगर आए तो उसको रोक लेना, सप्लाई नहीं होने दी, इनको सरेंडर करना पड़ गया। तभी फिर इन्होंने Pakistan ने जो सेवेंटी वन संधि हुई थी, अमेरिका का मलक्का स्टेट से होते हुए सातवां बेड़ा था वो आने लगा। हमने रशिया की मदद से, यूएसआर की मदद से उसको रोका कि नहीं आना है, तब ये सरेंडर हुआ। तो यानी कि भारत की लोकेशन इन अप्राकृतिक, इधर भी अननेचुरल बना हुआ बॉर्डर है, कैसे हो जाएगा एक? हमें नॉर्थ ईस्ट को अपने अपने साथ जोड़े रखने के लिए कितनी मशक्कत करनी पड़ती है। नॉर्थ ईस्ट का विकास अवरुद्ध हो गया, किस कारण? क्योंकि हमारी कनेक्टिविटी ठीक से नहीं थी। आज तुमने कनेक्टिविटी कई सारी की है ताकि क्या हो, कई कनेक्टिविटी बनाई भाई। अब तक तो क्या था कि सिलीगुड़ी कॉरिडोर था, अब हमने कालादान मल्टी ट्रांजिट रूट बनाया, हमने आपका जो आपका इंडो म्यांमार फ्रेंडशिप रोड था इसको थाईलैंड तक लेकर गए, आगे वियतनाम तक ले जाने की हम बात कर रहे हैं। फिर साथ में हम लोग एक अलग से पूरा एक कनेक्टिविटी बात करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, अगरतला से ढाका, ढाका से आप क्या करेंगे कलकत्ता, ये पूरे कनेक्टिविटी रोड बनाएंगे। तो चार चार कनेक्टिविटी हो जाएगी, नॉर्थ ईस्ट अच्छे से डेवलपमेंट हो जाएगा, विकास हो जाएगा। अब इनके लिए तो बिल्कुल कहीं से कोई मतलब ही नहीं है, कहाँ ये कहाँ, अनप्रैक्टिकल बातें थी।
ये दोस्तों में सेवेंटी वन में किया था। कराची पोर्ट जो था इतने अटैक किया कि इनकी हालत ख़राब हो गई। जिन्ना उस समय दोस्तों यूएनओ गए थे, यूएनओ में जाके उन्होंने यूएनओ बहुत कुछ सीधा कहा कि हम नहीं सुनेंगे, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ। अब भुट्टो दोस्तों क्या हो गए, पावर में आ गए। <clears throat> और भुट्टो कौन थे दोस्तों, सिया। जिन्ना के बाद दूसरा सिया पावर में आया। अब ये बात सुन्नियों को बर्दाश्त नहीं होगी, क्योंकि सुन्नी तो वो है जो ना अहमदिया को मान रहे हैं ना सिया को मान रहे हैं, दोनों के अगेंस्ट खड़े हुए हैं। और भुट्टो ने क्या किया, पूरा का पूरा जो युद्ध का या हार का जो पूरा ठीकरा था वो याह्या खान पे फोड़ दिया कि याह्या खान की वजह से आ रहे हैं, नहीं तो मैं नहीं तो पावर में खुद आ गए। इन्होंने याह्या खान को हटा के प्रेसिडेंट बने, प्रेसिडेंट से फिर क्या बने, पीएम बने, फिर पावर में आ गए। इन्होंने नया प्रयोग किया वहाँ पर दोस्तों, इस्लाम के साथ सोशलिज्म को जोड़ दिया। और इस्लाम के साथ, इस्लाम को कैसे लेके चले, इस्लाम एक तो पख्तूनिस्तान को कंट्रोल करने के लिए, और दूसरा जो वहाँ पर Pakistan के अंदर जो रेडिकल ग्रुप्स थे उनको अपने समर्थन में लेने के लिए कि उनको अपने साथ में जोड़ लेंगे तो हम इस्लाम और सोशलिज्म, सोशलिज्म किसको, पुअर लोगों के लिए कि हम तुम्हारे लिए क्या करेंगे, विकास की बात करेंगे, तुम्हारे डेवलपमेंट की बात करेंगे। तो एक नया प्रयोग क्या कर दिया, इस्लाम प्लस सोशलिज्म, ये भुट्टो ने किया। तो इससे मुझे रेडिकल लोगों को समर्थन मिल जाए और जो Pakistan के अंदर पावर पुअर पब्लिक है, पीपल हैं, उनका भी समर्थन मिल जाए, ताकि मैं पावर मजबूती से खड़ा हो जाऊँ। अपने लिए इसने क्या किया, इसका प्रयोग कर दिया। दोस्तों 73 में नया कॉन्स्टिट्यूशन क्या इंट्रोड्यूस कर दिया और तभी इसने अपना एटॉमिक पावर प्रोग्राम भी क्या किया, प्रारंभ किया, स्टार्ट किया। अभी एक वो मूवी आई है, अभी आई है रिसेंटली, मजनू, मजनू मूवी का नाम है, उसमें दिखाया गया दोस्तों, ये चीज़ आप देख लीजिए, मूवी अगर समय मिले तो देख लीजिएगा, उसमें दिखाया गया है। 73 में दोस्तों क्या था कि आपका 73 74 में बलूचिस्तान का दोस्तों क्या था, मूवमेंट शुरू हुआ। उसी में बलूचिस्तान का फिर दोबारा से आपका इंसर्जेंसी स्टार्ट हो गई थी, बलूचिस्तान के अंदर फिर दोबारा से मूवमेंट स्टार्ट हो गया था। 76 में इन्होंने दोस्तों एक बड़ी गलती हो गई इनसे, इनके समय की हम बात करें तो 76 में बड़ी गलती क्या हुई, इन्होंने जिया उल हक को क्या किया, आर्मी चीफ बना दिया। और जो जिया उल हक है इसके बारे में बहुत ही कॉन्फिडेंट रहते थे भुट्टो, लेकिन ये जिया उल हक ने फिर बाद में भुट्टो को फांसी दिलाई थी। मतलब ये मुझे एक दो किस्सा याद आ गया कि क्यों जिया उल हक को उन्होंने आर्मी चीफ बनाया था, कि एक बार ये जिया उल हक बैठे हुए थे और सिगरेट पी रहे थे, तो तब यहाँ भुट्टो आए तो भुट्टो गाते उन्होंने सिगरेट थी अपनी जेब में डाल ली, हाँ अपनी जेब में डाल ली। तो इन्होंने बाद में कहा जो अपने साथ कि देखो जो व्यक्ति मेरे से इतना डरता हो कि सिगरेट भी मेरे सामने नहीं पी पा रहा हो, तो इससे अच्छा और चीफ कौन बनेगा।
और जब जनरल बना दिया गया इसको आर्मी चीफ, तो बोलते थे ऐसे, जियाउल हक को बोलते थे, कहाँ है मेरा जनरल बंदर। मतलब इसको कई <laughs> किताबों में मैंने पढ़ा, एक दो आर्टिकल में मैंने पढ़ा कि जनरल बंदर बोलते थे कि कहाँ है मेरा जनरल बंदर, जब जनरल बना दिया था। तो ये जियाउल हक बड़े पोलाइटली बोलता था, thank you sir for your kindly attention, मतलब थैंक यू सर। मतलब इतना चापलूस तरीके से इन्होंने जियाउल हक वहाँ पावर में है। अब देखिए बड़ा इंटरेस्टिंग देखिएगा, सेवेंटी सेवन दोस्तों उन्होंने इलेक्शन कराए वहाँ पर Pakistan के अंदर, चुनाव जीते, लेकिन अपोजिशन ने क्या किया, एलिगेशन लगाए कि तुमने क्या किया, चुनाव में धांधली की है। हालाँकि जियाउल हक ने क्या किया, वो सॉरी भुट्टो ने क्या किया, पूरा समझाने का प्रयास किया अपोजिशन को। अपोजिशन को ये तक कहा कि तुम जिन सीटों से चुनाव लड़ना चाहो, जो नेता थे उनको जीतने की बात की, हम अपना अपने लोग भी खड़े नहीं करेंगे, तुम चुनाव जीत जाओ, तुम आ जाओ पावर में आ जाओ, पावर शेयरिंग कर लेंगे, लेकिन नहीं माने। बहुत व्यापक रूप से क्या होता वहाँ पर मूवमेंट हुए, आंदोलन हुए। तो उसी दिन जिस दिन आपका तख्ता पलट कूप होता है, तो सुबह ही सुबह भुट्टो सब लोगों को बोलते हैं कि देखो मैंने सही किया था ना जियाउल हक को पावर में लाने का, चीफ बनाने का, कोई और आर्मी चीफ होता तब तो कूप कर दिया होता। तो उसी दिन शाम को जुल्फ़िकार भुट्टो को अरेस्ट कर लिया गया था, गिरफ्तार कर लिया गया था जियाउल हक के द्वारा। और दो सेवेंटी नाइन में इनको इनको डेथ सेंटेंस यानी कि इनको फांसी दी गई थी। अब दोस्तों आपका जो भुट्टो, ये तो मैं बता चुका हूँ, ठीक है, हम्म, अच्छा ये तो बता दिया ना। और करप्शन के आरोप लगाकर, इनके चुनाव हो गए, करप्शन की बात सब लगाकर, वहाँ पर दोस्तों क्या था आपका, जियाउल हक क्या पावर में आ गए ये सेवेंटी सेवन में कूप में, और सेवेंटी सेवन एट में राष्ट्रपति बन गए। और राष्ट्रपति दोस्तों जियाउल हक बनने के बाद इन्होंने क्या किया, एक तो इन्होंने क्या किया, पहले इस्लाम, इस्लाम में जो शरीयत था, शरीयत को क्या किया आपका लागू कर दिया, यानी कि जो शरीयत लो था उसको लागू कर दिया। हालाँकि पहले से ही आपका इस्लामिक कंट्री बना दिया गया था, लेकिन शरीयत को और ज़्यादा लागू कर दिया गया। तो जो माइनॉरिटी थी, यानी कि माइनॉरिटी को बिल्कुल दरकिनार, इवन जो अहमदिया था, अहमदिया के खिलाफ जारी कर दिया उसके अंदर कि अहमदिया को हम लोग अगर अहमदिया प्रैक्टिस नहीं करेंगे, बहुत सारे नियम बनाए गए, तीन साल की सज़ा, कुछ मामलों में मृत्युदंड तक की सज़ा अहमदिया के लिए डिक्लेयर कर दी गई, ये सब किया गया। साथ में इकोनॉमी में उन्होंने एक नया तरह का टैक्स लगाया, जकात। और जकात एक तरह से टैक्स दोस्तों था, इसका शिया ने और अहमदिया ने विरोध किया। अहमदिया को तो उन्होंने खूब मारा, शिया क्यों विरोध कर रहे थे? एक्चुअली जो मैं शरीयत की बात कर रहा था, तो शरीयत मैंने कहा ना कि चार प्रैक्टिस हैं जो सुन्नी की हैं, दो फ़िक्र जो है वो आप किसके हैं, शिया के हैं। तो शिया कहते हैं इनकी मान्यता अलग ही, इन्होंने जकात का विरोध किया।
दूसरा दोस्तों क्या था कि इन्होंने आर्मी को बैलेंस करने के लिए कि ताकि आर्मी में मेरा ज़्यादा विरोध ना हो और कल को मेरे खिलाफ कोई खड़ा ना हो, तो आईएसआई को उन्होंने क्या क्या ताकतवर बनाया। ताकतवर इसलिए बनाया क्योंकि क्या था कि जब भुट्टो ने अपना ऑपरेशन शुरू किया, मतलब हम लोग एटम वेपन वगैरह बनाएंगे, तो रो ने बहुत चैलेंज दिया था, जो भारत की रो थी। और आप देखिए मजनू मूवी को देखेंगे आप तो उसमें दिखाया गया इस बात को, बहुत अच्छे दिखाया गया है। तो जियाउल हक के समय में भी क्या था दोस्तों, हमें पूरी जानकारी हमने दे दी थी। और इसराइल क्या बताया जाता है, इसराइल की जो एयरफोर्स थी वो Pakistan के परमाणु कार्यक्रम जहाँ पे चल रहा था उस पर स्ट्राइक करने वाली थी भारत की इन्फॉर्मेशन के बाद। उस मूवी को देखें आप सब समझ में आ जाएगा। तो हमारे उसमें मोरारजी देसाई पावर में आ चुके थे। मोरारजी देसाई क्योंकि इमरजेंसी समाप्त हो चुकी थी और इमरजेंसी समाप्त चुनाव हुए थे, चुनाव में जनता पार्टी मोरारजी देसाई। तो मोरारजी देसाई ने फ़ोन करके बोला था, इंदिरा गांधी जी की पॉलिसी बहुत सख्त थी Pakistan के प्रति, लेकिन मोरारजी देसाई की पॉलिसी सख्त तो नहीं थी, लेकिन ये भी नहीं थी कि भाई बिल्कुल ही मुलायम थी, बिल्कुल सॉफ्ट कह दे। तो उन्होंने Pakistan को, मतलब आप देखिए उस मूवी को, तो इन्होंने वार्न भी किया कि अगर आपने अपना परमाणु कार्यक्रम नहीं रोका तो हम आप पर क्या करेंगे, एयर स्ट्राइक करेंगे, भारत ने बोल दिया था। तो उस वजह से क्या था दोस्तों, 20 साल बाद फिर 98 में जाके इन्होंने क्या किया था, अपना टेस्ट किया था। 78 में डाटा गया था, 98 में जाके टेस्ट किया था। तो इन्होंने रो से बड़ा हुई थी कि रो ने हमको क्या किया, धत्ता बिठा दिया, यानी कुछ मुट्ठी भर एजेंटों ने हमारे हालत ख़राब कर दिए। और 62 के बाद ही बनी थी रो। 71 में Pakistan के दो टुकड़े में रो करने, दो टुकड़े करने में रो का बहुत बड़ा हाथ है। परमाणु कार्यक्रम उनका रोक दिया पूरा पूरा रो ने, तो उन्होंने आईएसआई को मजबूत किया। दूसरा वजह थी आर्मी में अगर कुछ भी बात हो तो आईएसआई मेरे को सपोर्ट करे ताकि मैं पावर में रहूँ। कंडीशन क्या थी, ईरान के अंदर इस्लामिक रिवोल्यूशन हो चुका था, संबंध खराब हो चुके हैं अमेरिका के। इवन अमेरिका के जो दूतावास था उसमें दूतावास में जो अधिकारी थे उन सबको एक साल तक बंदी बना लिया था, ये स्थिति थी। यूएसएसआर के अंदर दोस्तों क्या था, यूएसएसआर के अंदर आपका आ, रशिया आ चुका था। मेरा अफगान वाले वीडियो देखिएगा, पीडीपी वहाँ पे जो गवर्नमेंट बनी थी तो उस गवर्नमेंट के सपोर्ट में रशिया आ चुका था। उस गवर्नमेंट ने दोस्तों अमेरिका के एम्बेसडर को मार दिया था, उसको हत्या कर दी थी। तो यूएसआर के अंदर स्थिति, तो तब उसने दोस्तों मुजाहिदीनों को सपोर्ट करना शुरू किया था अमेरिका ने और जियाउल हक ने। तो दोस्तों इन्होंने नॉर्थ वेस्ट को बेस बनाया और वहाँ पर देवबंदी उलेमा ने जाके क्या किया था, पूरा वहाँ पर कि हम लोग क्या कर रहे हैं, एक जिहाद शुरू कर रहे हैं, जिहाद शुरू की गई, उसको होली वॉर तक करार दे दिया गया। खुद अमेरिका के जो, सॉरी आपके Pakistan के जो डिफेंस सेक्रेटरी थे वो खैबर पास जाते हैं और खैबर पास जाकर एक हाथ में कुरान और एक हाथ में ए के फोर्टी सेवन ले खड़े होते हैं कि ये वॉर शुरू हो गया, होली वॉर है। तो जैसे इसको होली वॉर डिक्लेयर डिक्लेयर किया, जिहाद डिक्लेयर किया, तो पूरी दुनिया के जो रेडिकल लोग थे, चाहे वो ओसामा बिन लादेन हो या और भी, वो सब इस होली वॉर के अंदर शामिल हो गए। मुजाहिदीन, मुजाहिदीन का अर्थ क्या है कि अधर्मियों से लड़ने वाला योद्धा, धार्मिक योद्धा, उसको मुजाहिदीन कहा गया। खैबर पास शुरू। और फिर जब आपका जब सेवेंटी नाइन से लेके 89 तक दोस्तों, जब 89 में यानी कि जिनेवा कन्वेंशन के अंदर रशिया, यूएसआर और अमेरिका के बीच में सहमति होती है, तब क्या होता है 88 में क्या होता है, रशियन फोर्सेज वहाँ से हटती हैं अफगानिस्तान से। और जब अफगानिस्तान से हट जाती हैं तो इसको सेलिब्रेशन करता है Pakistan, कहता है देखो हमने सुपर पावर को हटा दिया। और ये तक कहा कि सुपर पावर को हटाया नहीं, यूएसआर को हटाया नहीं, बल्कि यूएसआर के टुकड़े भी कर दिए, क्योंकि उसी घटना के बाद जब यूएसआर वहाँ से जाता है, उसी के बाद उससे क्या होता है वहाँ पर आपका जो पूर्वी यूरोप के आसपास के जो क्षेत्र थे या ये जितने तान थे, इन सब का आंदोलन शुरू हो जाता है। ये कहते हैं जब अफगानिस्तान से रशिया भाग सकता है, यूएसआर भाग सकता है, जा सकता है, तो हम भी भगाएंगे। बाद में पंद्रह टुकड़े हो गए। तो ये स्थिति दोस्तों आपकी बनी, यानी कि हम लोग बहुत, हम तो बहुत मजबूत हैं, बहुत स्ट्रोंग हैं। तब उसने इन मुजाहिदीनों का प्रयोग यूज़ किया कि हम इसको भारत के अगेंस्ट यूज़ करने सोचेंगे बाद में, यानी कि 89 के बाद। तभी दोस्तों हम देखें 79 में ही जम्मू Kashmir के अंदर एक जेकेएलएफ बना था, जम्मू Kashmir लिबरेशन फ्रंट। उसको दोस्तों उसने क्या क्या सपोर्ट किया और लो इंटेंसिटी वॉर। हालांकि जेकेएलएफ जो था शुरुआत में Pakistan सपोर्ट लिया, लेकिन बाद में ये कहने लगा था कि जो Pakistan के हिस्से का भी जो Kashmir है वो हमें वापस चाहिए। तो बाद में फिर जेकेएलएफ के नेताओं को मरवाना शुरू कर दिया था इन्होंने, आईएसआई ने। वो एक अलग कहानी बोले, अलग विषय अलग में लेके चलेंगे। ऑटोमिक वेपन का दोस्तों ने प्रयास किया और मुझे <laughs> घटना याद आ गई जियाउल हक के बारे में। जियाउल हक ने मोरारजी देसाई के साथ भी अच्छे संबंध बनाने के प्रयास किए थे, फ़ोन वगैरह कर कर कि अच्छे रिलेशन बनाएं। ये तक मूवी वो तो दिखाया गया है कि मजनू मूवी दिखाया गया कि मोरारजी देसाई मिठाई तक भेजते थे, इस तरह की चीज़ थी। लेकिन चलो वो बात अलग है। मुझे याद आई उसमें राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह हमारे हुआ करते थे, तो जियाउल हक और ज्ञानी जैल सिंह सब बैठे हुए थे। तो जियाउल हक ने बोला कि प्रेसिडेंट साहब, राष्ट्रपति जी, हम चाहते हैं कि भारत और Pakistan के संबंध अच्छे हों। तो ज्ञानी जैल सिंह जी ने अपनी पंजाबी लैंग्वेज में कहा था कि ये नहीं हो सकता। तो जियाउल हक ने कहा क्यों नहीं हो सकता? कि एक तो तुम खालिस्तान मूवमेंट को बढ़ावा दे रहे हो, ऊपर से तुम क्या कर रहे हो, न्यूक्लियर प्रोग्राम बना रहे हो, जम्मू Kashmir में तुम जेकेएलएफ को सपोर्ट कर रहे हो, वहाँ पे लगा हुआ सोच रहे हो, तो ये कैसे हो सकता है? तो उन्होंने अपनी <laughs> लैंग्वेज में बोला था कि ये नहीं हो सकता कि जनानी आँख भी मारे और घुट भी करे। <laughs> मतलब ये तुम एक तो, तो आँख <laughs> मतलब एक पंजाबी लैंग्वेज में कि ये नहीं हो सकता कि जनानी आँख भी मारे और घुट भी करे, तो यानी <laughs> ये नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है। तो मतलब इस तरह की भी चीज़ें इनके बारे में थी। तो चलिए ऑटोमिक वेपन का प्रयास किया। दोस्तों उन्होंने क्या किया कि आपका 84 में इस्लाम को लेकर क्या था, इन्होंने एक ओपिनियन पोल कराया कि हमने इस्लामिक कंट्री डिक्लेयर कर दिया है, तो बताइए आप कितने लोग समर्थन में हैं कि Pakistan एक इस्लामिक कंट्री हो। तो दोस्तों जब ओपिनियन पोल हुआ, जनमत संग्रह हुआ, तो 95% पॉपुलेशन ने कि हाँ आपने इस्लामिक कंट्री कराया, बड़ा अच्छा काम किया। फिर 85 में दोस्तों उन्होंने इलेक्शन कराए और पार्लियामेंट को फिर क्या था 88 में डिसमिस कर दिया। बाद में डिसमिस करने के बाद उन्होंने कहा था कि हम 90 दिन के अंदर चुनाव कराएंगे, लेकिन फिर एक विमान दुर्घटना में इनकी डेथ हो गई। लेकिन विमान दुर्घटना ऐसे हादसे Pakistan में बहुत हुए हैं, बेनज़ीर भुट्टो की हत्या होना, बहुत सारे ऐसे हादसे हुए हैं जो आप देखेंगे कि किस प्रकार की, और ये हादसे जो हैं ये बगैर किसी बाहर के समर्थन के नहीं हो सकते। भुट्टो को दोस्तों फांसी दे दी गई थी कि हत्या का साजिश का लगाया कि जो हत्या की साजिश की थी उस कारण को क्या कर दी गई, फांसी दे दी गई। तो ये दोस्तों मैंने बताई दी आपको। इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्या था, आ, जब इन्होंने सेवेंटी जियाउल हक ने देश में इस्लामीकरण की नीति अपनाई तो एक विवादित हुदूद ऑर्डिनेंस इन्होंने लाए थे जिसमें कुरान के मुताबिक सजा देने का प्रावधान था कि कुरान के मुताबिक हम क्या करेंगे, सजा देंगे। और बाद में जनमत संग्रह कराया, जनता को फिर ये बताई दिया मैंने आपको। दोस्तों फिर बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को उन्होंने सपोर्ट, Pakistan के अलाइड बने, जैसे आपका अलकायदा, लश्कर उमर, लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद, आपका जैसे जैसे अदल, अल बदर मुजाहिदीन है ना, हकात उल मुजाहिदीन, I S I S K P, ये सब क्या हुआ Pakistan के समर्थक बने और Pakistan के जो मूवमेंट था उसको आगे इन्होंने बढ़ाया। अब हम देखें दोस्तों तो आपका आफ्टर 88, आफ्टर 88 Pakistan की स्थिति क्या थी? मुद्रा स्फीति बहुत ज़्यादा थी, अस्थिरता वहाँ पे हो चुकी थी, शुरू हो चुकी थी, करप्शन बहुत ज़्यादा था, नेशनलिज्म इस्लाम के बेस पर था, भारत के साथ भू राजनीतिक परियोजना चल रही थी, वामपंथी दक्षिणपंथी विचारधाराओं के साथ संघर्ष चल रहा था। ये स्थिति दोस्तों क्या थी Pakistan के अंदर थी, यानी कि आफ्टर 88। उस समय दोस्तों क्या होता है, बेनजीर भुट्टो वहाँ पे क्या बनती है, फर्स्ट ह्यूमन लेडी बनती है जो कि पीएम बनती है। दोस्तों बेनजीर भुट्टो के ऊपर क्या होता है कि जब चुनाव हुए और पार्टी जीती तो फिर नाइन्टी में दो साल के अंदर बेनजीर भुट्टो के ऊपर क्या हुआ, भ्रष्टाचार के आरोप लगे और इनको सत्ता से क्या धोना पड़ा, हाथ धोना पड़ा। तो जो वहाँ प्रेसिडेंट थे उन्होंने क्या संसद को भंग कर दिया, भुट्टो को क्या बर्खास्त कर दिया। नाइन्टी में दोस्तों क्या था, जब दोबारा चुनाव का समय आया तो भुट्टो ने बहुत ही ज़्यादा क्या किए, भाषण दिए। और एक भाषण तो इनका आप देखिएगा, मैं सब लिंक डालूंगा, आ, आप मेरे डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में उसमें देख लीजिएगा, सब लिंक हम डालेंगे, आप देख सकते हैं चाहे तो। तो पूरा जम्मू Kashmir का जो मूवमेंट था उसको भड़काने के लिए पूरा इनकी स्पीच है वो आप सुन लेंगे तो आपको पता चलेगा किस प्रकार की स्पीच उन्होंने दी थी, वो मैं जान के लिखा है। फिर दोस्तों आपका चुनाव में आपके नवाज शरीफ पावर में आए, यानी कि आपका जो चुनाव हुए और आपके जिया नवाज शरीफ क्या हुए, पावर में आए, सत्ता में बने, पहली बार पीएम बने। संसद में शरिया बिल को क्या की मंजूरी दी गई और इस्लामी कानून लाया गया। 93 में इनको भी क्या था, प्रेसिडेंट ने भ्रष्टाचार के आरोप में नकार दिया, हटा दिया। फिर दोबारा भुट्टो आपकी क्या भी पावर में आई, यानी कि स्विचिंग आपका क्या चल रही है, स्विचिंग चल रही है। फिर बैनर्जी को फिर दोबारा से भ्रष्टाचार के आरोप में क्या हुआ, फिर इनको आरोप लगा के हटा दिया गया। फिर नवाज शरीफ पावर में आए और जब नवाज शरीफ चौथी बार आम चुनाव हुए, यानी कि चौथी बार आम चुनाव, दस साल के अंदर चौथी बार आम चुनाव। लेकिन दोस्तों ये दौर हमारे यहाँ भी ऐसे ही था। हमारे यहाँ बहुत सारे पीएम आए कि गुजराल, वीपी सिंह, नरसिंहा राव, हाँ, देवगौड़ा, चंद चौधरी चरण सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी, ये दौर वही Pakistan में वही चल रहा था। नवाज शरीफ पावर में आए, फिर जीते। उस समय दोस्तों आपका नाइनटी एट्टी एट में क्या था दोस्तों आपका, इन्होंने आ, जो चगाई की पहाड़ियाँ थी वहाँ परमाणु परीक्षण किया, एटम पावर हमने आपको डिक्लेयर किया। जब हमने किया तो उसके बाद इन्होंने मई में किया। फिर दोस्तों 99 का कारगिल वॉर हुआ और आप जानते हैं कि कारगिल वॉर की इनको जानकारी भी नहीं थी नवाज शरीफ को कि कारगिल में घुसपैठ कर दिया परवेज मुशर्रफ के कहने पर। बाद में फिर मैं भारत Pakistan के रिलेशन में बताऊंगा, पर ये मैं इंटरनल पॉलिटिक्स की बात कर रहा हूँ। तो जब पता चला कारगिल वॉर ख़त्म हो गया तो नवाज शरीफ ने परवेज़ मुशर्रफ को हटाना चाहा। परवेज़ मुशर्रफ उस समय देश में नहीं थे, ये बाहर गए हुए थे। लेकिन जैसे इनको जानकारी मिली तो इन्होंने क्या किया था कि ख्वाजा जियाउद्दीन अब्बासी को क्या बना दिया था, सेना का प्रमुख बना दिया था। और जैसे इनको जानकारी मिली परवेज़ मुशर्रफ को कि नवाजुद्दीन को क्या बना दिया गया, सेना प्रमुख बना दिया गया है, ये वहाँ से रवाना हो गया। देखो इंटरेस्टिंग बात समझिएगा, नवाजुद्दीन ऑर्डर दे रहे हैं सेना को, लेकिन सेना नवाजुद्दीन का ऑर्डर ही नहीं मान रही है। हो ये रहा था कि बताया जाता है कि परवेज मुशर्रफ जो थे वो क्या थे, मतलब हवाई जहाज के अंदर ही थे, एयर में ही थे, हवा में ही थे। तो उसी समय से क्या इंस्ट्रक्शन दे रहे थे और पूरे Pakistan को क्या कर लिया गया था, मतलब परवेज मुशर्रफ के एयरपोर्ट पर उतरने से पहले ही वहाँ पर कूप हो चुका, तख्ता पलट हो चुका था। यानी कि परवेज मुशर्रफ जो थे आपके धरती पर उतरे भी, Pakistan आए भी उतरे भी थे, उससे पहले दोस्तों वहाँ पे क्या हो चुका, कूप हो चुका था। ठीक है दोस्तों, और परवेज मुशर्रफ के फिर उन्होंने आपका पावर में आ गए, यानी कि कूप हो गया, तो दोबारा फिर अगली बार फिर फिर कूप हुआ। और जब इस कूप को होने के बाद, यानी कि तख्ता पलट होने के बाद, इन्होंने अपनी पावर को लेजिटिमेसी दिलाने के लिए, कहते हैं ना कि शक्ति सत्ता वैधता, पावर अथॉरिटी और आपका लेजिटिमेसी, लेजिटिमेसी दिलाने के लिए चुनाव कराए। और चुनाव कराने के बाद अपना आप खुद का क्या प्रेसिडेंट चुनाया, कि अपना आपको प्रेसिडेंट बनाया। नवाज शरीफ के ऊपर इन्होंने मुकदमा चलवाया और उनको डेथ सेंटेंस दिलवाया, लेकिन सऊदी के हस्तक्षेप के बाद नवाज शरीफ वहाँ से क्या हुए, देश निकाला मिला और देश से बाहर आ गए। और फिर दोस्तों उसी समय आपका Pakistan ने अमेरिका की मदद की, नाइन इलेवन का इंसिडेंट हो चुका था। तो अभी इसके हम दोस्तों आगे बात करते हैं।
वो यार पीपीटी खत्म हो गई ना। तो परवेज मुशर्रफ जब उसको जब पावर में आते हैं तो आप देखते हैं कि 2001 से लेकर 2018 तक आप इनको देखेंगे पावर में, सत्ता में देखेंगे। तो दोस्तों होता ये है कि जब पावर में आ जाते हैं परवेज मुशर्रफ तो ये अपने आप में कई सारे क्या करते हैं, परिवर्तन करते हैं, चेंजेस करते हैं। और वो चेंजेस क्या थे, क्या परिवर्तन किए गए, उसको हम लोग एक बार देखते हैं कि क्या क्या परिवर्तन उस समय किए गए। एक तो दोस्तों अयूब खान की पॉलिसी को कॉपी किया, यानी कि पूरा फोकस उनका अयूब खान की जो पॉलिसीज रही थी उन सबको उन्होंने क्या किया दोस्तों, रिपीट किया। आर्मी को स्ट्रॉन्ग किया, सोशल लिबरलिज्म और इकोनॉमिकल रिफॉर्म्स लेकर आए, और साथ में दोस्तों क्या था आपका, अमेरिका के साथ वॉर में साथ में खड़े हो गए। दोस्तों ये वही दौर था कि जब इन्होंने Pakistan की आर्मी ने लाल मार्च की घटना घटित हुई और उसे में देखें आप जो 200 बच्चे क्या थे आपके तालिबान के द्वारा मार दिए गए थे, पेशावर में 200 बच्चे मारे गए थे। तो ये जो स्थिति दोस्तों इन्हीं के समय आपकी हुई। नवाज शरीफ को मैं बताइए दोस्तों अरेस्ट कर लिया था 2001 में प्रेसिडेंट। अब क्या था कि जैसे मैंने कहा ना कि पावर में आने के लिए आपको क्या चाहिए, आपको पावर के माध्यम सत्ता में तो आ गए, लेकिन आपकी पावर को लेजिटिमेसी नहीं मिली कि आपके जो आप सत्ता में जो आए हैं उस सत्ता को लेजिटिमेसी कब मिलेगी, जब आपका चुनाव होंगे, इलेक्शन होंगे। तो 2001 में दोस्तों क्या चुनाव हुए, चुनाव के माध्यम से अपना को प्रेसिडेंट बनाया। 2007 में दोस्तों एक बड़ी घटना होती है कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे, यानी कि जो मोहम्मद चौधरी जो थे, इनसे दोस्तों उनकी अनबन होती है, ये उनको अरेस्ट करते हैं, लेकिन पब्लिक क्या करते हैं, विरोध करती है, तो उसको दोबारा से बहाल करते हैं। तो जब मोहम्मद चौधरी को दोबारा से बहाल करते हैं तो मोहम्मद चौधरी क्या करते हैं, नया सिद्धांत देते हैं Pakistan के अंदर। और वो सिद्धांत क्या देते हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ एक्सर्जेंसी, यानी कि Pakistan के अंदर नया सिद्धांत वहाँ सुप्रीम कोर्ट देता है। और सुप्रीम कोर्ट क्या देता है कि जब तक सब मैटर ठीक चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, कोई इशू नहीं है, तो बेवजह जुडिशरी जो है वो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के मैटर में हस्तक्षेप नहीं करेगी। हमारे यहाँ जुडिशियल रिव्यू है दोस्तों, जुडिशियल रिव्यू से जुडिशियल एक्टिविटीज़ में है, जुडिशियल रेस्टेंट की थोड़ी है, जुडिशियल ओवररीच की बातें हैं, जुडिशियल रिव्यू की बातें हैं, लेकिन यहाँ पर उसको रोक दिया गया कि हम खुद ही और कौन कौन थे न्यायपालिका ही। अब क्या हुआ कैसे हुआ अलग विषय है, बहुत सारी चीज़ों समझ में वो आपको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। फिर दोस्तों क्या होती है, घटना होती है जब परवेज मुशर्रफ 2001 में साथ दिया था, लेकिन बाद में देखा गया कि Pakistan के ऊपर जब तालिबान ने हमले करने शुरू किए तो परवेज मुशर्रफ का जो नज़रिया था वो थोड़ा सा अमेरिका के अगेंस्ट बदलने लगा कि ये तो अमेरिका की लड़ाई थी, तो लड़ाई हम लोग लड़ने लग रहे हैं, और अमेरिका क्या कर रहा है हमारी धरती पर, हमारी वो Pakistan के अंदर बड़ा इश्यूज कर रहा है। तो यहाँ Pakistan यानी परवेज मुशर्रफ अमेरिका के रिश्ते खराब होने लगे।
तब ये था कि नवाज शरीफ और जुल्फ़िकार भुट्टो की बेटी जो थी बेनज़ीर भुट्टो, इन दोनों के बीच में अमेरिका क्या करवाता है, समझौता कराता है दोनों बार। और होता यह है कि 2007 में जब अमेरिका दोनों में समझौता कराता है तो बेनज़ीर भुट्टो के ऊपर जितने भी करप्शन के एलिगेशन थे वो हटवा दिए जाते हैं और नवाज शरीफ के साथ इनकी संबंध अच्छे कराकर, यानी कि एक आपस में अंडरस्टैंडिंग बनाकर, अब समझौता क्या हुआ था क्या नहीं वो पब्लिक में नहीं है, लेकिन एक समझौता होता है कि हम मिलकर क्या करेंगे, वहाँ पर रोल में आएंगे। दोस्तों ये वापस आ जाती है। वापस आने के बाद 2007 में जो आम चुनाव में हिस्सा लेने के लिए बेनज़ीर भुट्टो Pakistan लौटी और भ्रष्टाचार के मुकदमे वापस ले लिए गए थे। लेकिन दोस्तों क्या था कि उसी समय आ, उनके कंपनी बाग में दोस्तों क्या थी, हत्या कर दी गई थी। और ये जो है ना, जब Pakistan के पहले प्रधानमंत्री लियाकत अली की जहाँ पे हत्या हुई थी, वहीं क्या थी बेनज़ीर भुट्टो की क्या कर हत्या कर दी गई थी दोस्तों। उसके बाद दोस्तों इनके जो पति थे जरदारी और गिलानी क्या बने, पीएम बने। फ़ायदा हुआ बेनज़ीर भुट्टो की पार्टी को, एक सहानुभूति की लहर दौड़ी और उस लहर में क्या हुआ कि आपका जो पीपीपी पार्टी थी वो क्या है दोस्तों पावर में आई। पाँच साल तक ये सरकार चली, पाँच साल तक आरोप लगे, एलिगेशन लगे, लेकिन कुल मिला के इन्होंने जैसे तैसे करके अपनी सरकार को चलाया, अपनी गवर्नमेंट को चलाया। 2013 में दोस्तों वहाँ पे चुनाव हुए, हम चुनाव हुए और फिर पीएमएल यानी कि एन ये पावर में आई, ये वाली पार्टी पावर में आई। दोस्तों ये पार्टी वो नवाज शरीफ वाली पार्टी पावर में आई। तीसरी बार नवाज शरीफ क्या बने, पावर में आए, सत्ता में आए। इनको दोस्तों जो चुनौती दी गई वो इमरान खान के द्वारा दी गई। तीसरी सबसे बड़ी पार्टी 2013 के चुनाव में उभरी थी और 17% उन्होंने क्या की थी, वोटें ली थी, इमरान खान ने सीटें ली थी। फिर दोस्तों क्या हुआ कि 2017 में इन पर करप्शन के एलिगेशंस लगे, इनको अपनी कुर्सी गंवानी पड़ी और इनको सार्वजनिक पद पर चुनाव लड़ने के लिए भी अयोग्य घोषित कर दिया गया। बहुत सारे जो टकराव चलते रहे। इसके बाद दोस्तों क्या होता है कि वहाँ पर फिर आपका दोबारा से क्या होता है चुनाव इलेक्शन, और 2018 में जब चुनाव हुए तो आपका इमरान खान क्या होता है दोस्तों पावर में आते हैं। इमरान खान भी जो पावर में आए थे वो सेना के समर्थन से ही आए थे, यानी कि बगैर सेना के समर्थन के नहीं आए थे। आप देखें नवाज शरीफ जो पावर में आए वो <laughs> अमेरिका के समझौते के बाद आए, इमरान खान सेना के द्वारा आए। तो जो चल रहा है ना बार बार, यानी कि ट्रिपल ए पे चल रही है। कुछ लोग तो बोलते हैं ट्रिपल ए में आप एटम और जोड़ दीजिए, यानी कि एटम के कारण भी, एटम बम के कारण भी। पूरे वर्ल्ड में केवल एक ही कंट्री है जो इस्लामिक नेशन है, इसके पास में क्या आपका एटॉमिक वेपन है, वो आपका Pakistan. तो Pakistan के एटम बम बनाने का भी दोस्तों क्या पूरा, जब हम एक एटॉमिक पॉलिसी की बात करेंगे, India Pakistan पॉलिसी, तो मैं इसको पूरा आपको डिस्कस करूंगा किस तरह पॉलिसी बनाई। इमरान खान का भी नजरिया दोस्तों क्या था, भारत के साथ बहुत बेटर नहीं, बहुत अच्छा नहीं। और आप जानते हैं कि भारत के साथ में स्थिति कैसी इमरान खान की, हमेशा भारत के ऊपर एलिगेशन, इस्लामोफोबिया की एलिगेशन। चलिए कुल मिला के इमरान खान पावर से जाते हैं, वो भी पूरा एक नाटकीय घटनाक्रम था इसके थ्रू गए। शहबाज शरीफ आज पावर में है।
स्थिति ये है कि चाहे आपका इकोनॉमिकल कंडीशंस की बात करें, बहुत ही स्थिति ख़राब है, थोड़ा बहुत बचा है, वो इसको हमेशा कभी सऊदी के सपोर्ट मिल जाता है, कभी इसको सपोर्ट मिलता है कि इसका आपका चीन का सपोर्ट मिलता है, कभी अमेरिका का मिल जाता है। यहाँ तक कि अमेरिका ने अब इसको एफ ए टी एफ में जिसमें था उससे बाहर निकलवाया है, जो ग्रे लिस्ट में था उसको बाहर निकलवाया है। सऊदी का सपोर्ट मिलने का दोस्तों जो कारण था वही कारण है कि यानी कि ईरान में और सऊदी के अंदर एक अपने कॉन्फ्लिक्ट होना, अपना एक क्या ना इस पूरे क्षेत्र में प्रभुत्व की स्थापना, इस्लाम का इसलिए अपने आप को क्या मानना, उत्तराधिकारी मानना कि हम लीडर हैं इस्लाम के, उसके कारण भी क्या था। और ईरान क्या है, बॉर्डर पर है, किसके, Pakistan के, तो ये भी एक बड़ा विषय सऊदी का सपोर्ट का रहता है। सऊदी अमेरिका एक खेमे में है तो वो सपोर्ट भी विषय बनता है, यानी कि सऊदी का Pakistan को सपोर्ट करने का। और सुन्निज्म का, और सुन्निज्म यानी कि बहाविज्म का, और बहाविज्म वही आइडियोलॉजी है जो आपका कहाँ पर सऊदी में है, तो सुन्नी में जो बहाविज्म है वो सऊदी और वही आपका Pakistan, इस वजह से बनता है। कुल मिला के अब शहबाज शरीफ आपके क्या है, पावर में है, सत्ता में है। अब हम बात वर्तमान की बात करें, प्रेजेंट की बात करें, तो दोस्तों तीन पार्टियां और दोस्तों पावर में जो चलता है, स्विचिंग चलता रहता है। एक तो आपका पी एम एल नवाज शरीफ वाली, पी टी पी टी आई ये वाली पावर, और आपका पी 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 ये वाली पार्टी। पी टी आई बेटा ये वही इमरान खान वाली है, और ये बेटा आपका अशरफ अली जरदारी वाली पार्टी, बेनजीर भुट्टो वाली पार्टी, ये नवाज शरीफ वाली पार्टी। इन तीनों ही पार्टी में क्या वहाँ पे सत्ता का संघर्ष चल रहा है पॉलिटिकल पार्टी में। Pakistan की अगर दोस्तों Possibilities की बात करें, यानी कि Pakistan में Possibilities क्या हैं कि Pakistan एक नॉर्मल स्टेट बन जाए, हम Possibilities, यानी कि अब इस पूरे लेक्चर का हम लोग कह रहे हैं क्रक्स ले बात कर लेते हैं कि क्या Possibilities हो सकती हैं Pakistan में। पहले तो क्या दोस्तों, सिविल गवर्नमेंट क्या हो, बहाल हो, ज़्यादा मजबूत हो, स्ट्रांग हो। लेकिन ये बड़ा मुश्किल है दोस्तों, क्योंकि आर्मी क्यों अपनी पावर को छोड़ेगी, और आर्मी की जो स्थिति यानी कि जो स्टार्टिंग वाली स्थिति थी आर्मी की, वही स्थिति आर्मी की आज भी है कि अगर डायरेक्ट अब कूप नहीं कर रही है, मतलब परवेज़ मुशर्रफ के बाद से, तो लगातार क्या आपका, नहीं तो इमरान खान के समय चल रहा था, लग रहा था कि शायद कूप होगा या आर्मी अपने हाथ में पावर ले लेगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। लेकिन आर्मी अब ऐसा लग रहा है कि पर्दे के पीछे रहेगी, बैक में रहेगी, और वो ही क्या करेगी, पॉलिटिकल पार्टीज़ को, यानी कि उसको क्या रखेगी, कंट्रोल में रखेगी। सिविल गवर्नमेंट का अगर कंट्रोल आता है दोस्तों, तो Pakistan की स्थिति ऐसी है कि वहाँ पर स्थिति क्या होगी, चाहे आपका बलूचिस्तान की बात करें, चाहे हम लोग गिलगित बाल्टिस्तान की बात करें, सब क्या एकदम से आ, स्थिति बहुत, खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो सिविल गवर्नमेंट बहाल हो, लेकिन वो लगता नहीं है क्योंकि नेचर में ही सिविल गवर्नमेंट नहीं है। एक तो ये एक्सटर्नल पावर का, यानी कि जो आपकी सुपर पावर, ग्लोबल पावर्स हैं, उनका इन्वॉल्वमेंट कम हो, वो भी नहीं होगा, क्योंकि Pakistan आज भी क्या इंपॉर्टेंट है भाई। आज भी हम देखें तो ईरान और रशिया के रिलेशन अच्छे हैं, तो कैसे छोड़ देगा अमेरिका? और दूसरा, चीन कैसे छोड़ देगा? चीन भी अपना इंटरेस्ट नहीं छोड़ेगा। अब अमेरिका की स्थिति आज ये है कि भारत ने तो अपना साथ नहीं दिया जब रशिया का मैटर हुआ। तो जो आप देखते हैं आज की तारीख में, आप देखें तो भारत में अमेरिका के एम्बेसडर तक नहीं है। माना जाए कि जैसे डोनाल्ड ट्रंप, बराक ओबामा के समय भारत के रिलेशन थे, जो जॉर्ज बुश या बिल क्लिंटन की यात्रा शुरू हुए थे, यानी कि बिल क्लिंटन अटल जी 2000 में जो संबंध शुरू हुए थे, वो डोनाल्ड ट्रंप तक तो अच्छे रहे। थोड़ा बहुत डोनाल्ड ट्रंप के समय आपको क्या दिखाई दिया, थोड़ा बहुत कुछ मुद्दों पर कॉन्फ्लिक्ट दिखाई दिया, लेकिन बराक ओबामा के समय तो बड़ा शानदार रिलेशन देखे गए थे। लेकिन जब से बाइडेन साहब हैं तब से संबंधों में उतना गर्माहट नहीं है, टकराव दिख रहे हैं। तो अब अमेरिका को फिर चाहिए क्योंकि ऐसा कंट्री जहाँ पर हम लोग बैठ सकें, जहाँ से हम वॉच कर सकें, जहाँ से अगर हम इसको फ्री करते हैं तो क्या होगा, ईरान, Pakistan, रशिया, चाइना ये एक अलायंस हो जाएंगे। और जो रशिया बहुत पहले से चाहता है कि सेंट्रल एशिया से होते हुए मैं सीधा कहाँ पर आ जाऊँ, अरब सी में आ जाऊँ, और अगर अरब सी में आके बैठ जाता है तो ये पूरा रीजन क्या होगा, अमेरिका से दूर हो जाएगा, अमेरिका क्या से जाएगा। और उधर चीन आके बैठ जाता है पूर्ण रूप से तो भी जाएगा, क्योंकि भारत तो क्या है, भारत ना तो अमेरिका का साथ चीन के लिए तो दे रहा है कि चलो आपका क्वाड में आ गया, लेकिन क्वाड में भी कितना आएगा ये बड़ी बात है, चीन के मुद्दे के साथ, लेकिन रशिया के मुद्दे के साथ आने को तैयार नहीं भारत। तो यानी कि चीन के मुद्दे को लेकर अमेरिका भारत साथ में खड़े हैं, लेकिन रशिया के मुद्दे पर दोनों दूर खड़े हो जाते हैं। तो अमेरिका के साथ भी स्थिति क्या है, बड़ी आ, कहते हैं ना एकदम आईआर के अंदर कहा जाता है, संबंधों में कहा जाता है, nothing is permanent in in the international relation. जो कल किसी और का वो आज आपका है, और जो आज आपका है कल किसी किसी और का भी हो सकता है। और अभी जैसे कुछ सर्वे हुए उसमें कहा गया कि अमेरिका ज़्यादा हमारे लिए क्या करे, करेगा, स्थिति अमेरिका की अलग है भारत के प्रति, चीन से भी ज़्यादा। भारत भी इस बात को समझता है कि अमेरिका जो है सेल्फिश है, कैपिटलिस्ट कंट्री है, अपने मतलब को लेकर आया आ जाता है। जो कल किसी और का था वो आपका बन रहा है, इस बात की क्या गारंटी कल वो आपका रहेगा। और हम लोग इसी वजह से रशिया की फ्रेंडशिप तोड़ने को तैयार नहीं, क्योंकि रशिया की फ्रेंडशिप भारत के साथ टाइम टेस्टिंग फ्रेंडशिप है, चाहे 71 की वॉर की बात करें या यूएनएससी में हमारे लिए वीटो करने की बात करें, अनेकों मुद्दों पर रशिया ने हमारा साथ दिया है, तो हम रशिया को कैसे छोड़ दें। तो कई बार आईआर वैसे बहुत अच्छा दिखता भी है, मतलब आईआर में दिखता है, संबंधों को देखें तो बहुत साफ सुथरे दिखते हैं, एकदम समझ में आ जाता है। लेकिन कई बार इतने ज़्यादा क्या होते हैं ये आ, मतलब इतने ज़्यादा जटिल होते हैं कि समझना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
लेकिन ये एक एक्सटर्नल पावर का कि वहाँ पर वो इन्वॉल्वमेंट ख़त्म हो, लेकिन वो संभावना नहीं लग रही, बल्कि अब तो क्या हो गया है कि Pakistan एक तरह चाइना की कॉलोनी बन गया है। Pakistan पूर्ण रूप से चाइना की कॉलोनी ना बने या पूरा कंट्रोल चाइना का ना हो जाए, इसके लिए अमेरिका परेशान है। अमेरिका जाए Pakistan में हमारा भी थोड़ा बहुत क्या इन्वॉल्वमेंट रहे, ताकि हम उसको बैलेंस बनाए रखें भारत के साथ में। दूसरा टेररिज्म। अब टेररिज्म तो दोस्तों एक ऐसी स्थिति हो गई है Pakistan के अंदर कि एक तरह से एक ऐसे मोनिस्टर हैं टेररिज्म को सपोर्ट किया कि जिसने औरों के लिए खड़ा किया था कि भारत के खिलाफ हम यूज़ करेंगे, आज वही टेररिज्म क्या कर रहा है, Pakistan को खा रहा है। तालिबान टीटीपी जो Pakistan तालिबान है वो एकदम खड़ा हो गया, हमको अलग होना है, बीएलए लगा हुआ है। तो स्थिति बड़ी नाजुक है टेररिज्म को, और भारत के अगेंस्ट टेररिज्म को रोके कैसे कि जिनको खड़ा किया वो कैसे उनको रोक दे, रोक नहीं पा रहा है। भारत ने कोशिश की, भारत की पॉलिसीज क्या रहे हम बात करेंगे, एफ ए टी एफ की पॉलिसी की बात करें, कैसे हमने बैन करवाया, या हमने इंटरनेशनल टेररिज्म के अगेंस्ट जो बात करी कि टेररिस्ट को डिक्लेयर किया जाए, उन्होंने सब कुछ किया, वो हम बात करेंगे। फिर दोस्तों डूरंड लाइन का मैटर सॉर्ट आउट हो, वो भी पॉसिबल नहीं दिख रहा है। तो कुल मिला के Pakistan की स्थिति आज भी क्या है दोस्तों, एक बड़ी चिंताजनक है। Pakistan अपनी ही अंतर्विरोध में उलझा हुआ है, लेकिन शुरुआत कहीं से हो वो दिखाई नहीं देती Pakistan में। होप जो है, कहते हैं ना कि जो लाइट होती है वो लाइट बहुत कम दिखाई देती है। और Pakistan एक तरह से क्या कर दिया है कि हमने आपको कॉलोनी जैसे ही बना लिया है। तो मैं पूर्ण रूप से तो नहीं कह सकता कि Pakistan क्या है, एक फेलियर स्टेट है या रोग स्टेट है, लेकिन कुछ कुछ, चाहे वो पैरियर स्टेट की बात करें, चाहे हम लोग रोग स्टेट की बात करें, चाहे हम लोग बात करें आपका आ, ये failed state की बात करें, तीनों के फीचर दिखते हैं। तो कुल मिला कहा जाएगा Pakistan is a normal state, is not the normal state, is a normal abnormal state, क्योंकि इसका बिहेवियर भी वैसा ही है। भारत के देखो एक वीकर पार्टी की तरह बिहेवियर करता है, और जो कमजोर होता है जैसे हमेशा चारों वॉर में इनिशिएटिव लेना, और फिर India के अगेंस्ट लो इंटेंसिटी वॉर शुरू करना है। प्रॉक्सी वॉर, प्रॉक्सी वॉर का मतलब यही है कि जब एक कमजोर देश ताकतवर देश के साथ लड़ने के लिए, उसको क्षति पहुंचाने के लिए, उसको नुकसान पहुंचाने के लिए इस वॉर का एडॉप्ट करने कहीं ना कहीं अपने आपको वीकर पार्टी बना चुका है पहले से ही। तो बात यह है कि Pakistan के साथ सबसे बड़ा क्राइसिस क्या है, आइडेंटिटी क्राइसिस, कि जो बार बार जिन्ना भी हो या क्या नाम है इमरान खान तक भी बोलते थे, इमरान खान ने कई बार बोला कि जो आज भारत में हो रहा है मुस्लिम के अगेंस्ट ये हो रहा है वो हो रहा है, तो कायदे आजम सही कहते थे कि अगर हम लोग अलग नहीं हुए तो हमारा अत्याचार होगा, ये होगा, भारत में ये होगा, आरएसएस की गवर्नमेंट आ जाएगी, वो आ जाएगी। तो वो उसी तरह का फोबिया बना बनाकर, उस तरह का माहौल बना बनाकर कोशिश करता रहता है कैसे भी करके Pakistan का वजूद रहे, Pakistan की क्या रहे, Pakistan का वजूद बना रहे।
ठीक है दोस्तों, तो हमने एक Pakistan को पूरा जाना, पूरा समझा। तो Pakistan के बारे में आप थोड़ा सा चिंतन कीजिएगा, विचार कीजिएगा। अभी Pakistan का लेक्चर ख़त्म नहीं हुआ है दोस्तों, इसका एक अलग वीडियो एक और आएगा, लेक्चर और आएगा, जिसमें हम लोग बात करेंगे इंडो Pakistan रिलेशन की, और फिर हम और भी कुछ निष्कर्ष निकालेंगे। अभी तो मैंने एक Pakistan की Possibilities, India का क्या रोल हो सकता है, India के साथ किस प्रकार के वॉर रहे, वॉर में स्थिति क्या रही, India क्या सोचता है, India की पॉलिसी Pakistan को लेकर क्या है, Pakistan की पॉलिसी India को लेकर क्या है, वो भी हम बात करेंगे। पहले क्या थी, अब क्या कुछ चेंजेस आने की संभावना है, उन सब पे हम बात करेंगे। वॉर कब हुए थे, उनमें क्या कारण रहे थे वॉर होने के, वो पूरा डिटेल में एनालिसिस होगा। Kashmir के मुद्दे पर बात होगी, जितने भी इशूज़ हैं, जो इंडस वाटर का इशू है, उन सब पर हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। मैंने इस पीपीटी को दोस्तों जब मिलेगी आपको ये पीपीटी मिल जाएगी, आप हमारे उस पर जाएंगे तो दो तीन मैंने इसमें क्वेश्चन डाले हैं, इनको आप देख लीजिएगा। और मैंने पूरी एक लिस्ट भी डाली हुई है कि गवर्नर जनरल कौन कौन रहे, Pakistan के प्रेसिडेंट कौन कौन रहे, ये मैं इसमें डाला हुआ है। प्राइम मिनिस्टर कौन कौन है Pakistan की, ये मैंने पीपीटी डाला हुआ है, ये आप इसको देख लीजिएगा आराम से। और मैंने ये सब डाला हुआ है इसमें कौन कौन। तो चलिए, तो आज का दोस्तों लेक्चर यहीं तक रखते हैं और नेक्स्ट लेक्चर में हम इंडो Pakistan में बात करेंगे, वहाँ भी पूरी डिटेल चर्चा होगी, वो भी काफ़ी बड़ा होगा। तो मुझे तो ये आपके लिए Pakistan का एक इंट्रोडक्शन आपको देना था, तो एक वीडियो में कर दे तो काफ़ी लंबा हो जाता। तो बताइएगा ज़रूर आपको ये लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं, और अच्छा लग रहा है तो मुझे भी उत्साह मिलेगा कि और मैं ऐसे लेक्चर्स आपके लिए लाऊं। पर यह है कि बहुत ही नॉलेजेबल हैं और ज़्यादा इसको ये नहीं सोचना है कि सारा चीज़ें याद हो जाएँ, वो पॉसिबल भी नहीं है। बस एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियरिटी हुई, सब चीज़ों को आपने जाना, तो एक माइंड खुलता है कि Pakistan का इतिहास ही जो रहा है पॉलिटिकल, यानी देखिए इतिहास तो 47 से पहले एक ही था भारत और Pakistan का, लेकिन इन सत्तर सालों में, सत्तर पचहत्तर सालों में Pakistan की पॉलिटिकल हिस्ट्री कैसी रही, वही क्या करती है। तो कहा जाता है कि राष्ट्र का निर्माण जिस बेस पर होता है, जिस नींव पर होता है, वही राष्ट्र के चरित्र को क्या करता है, तय करता है, चाहे वो चीन हो, चाहे भारत हो, चाहे Pakistan हो। चीन का चरित्र भी अग्रेसिव, Pakistan का चरित्र भी अग्रेसिव, भारत में उस प्रकार की अग्रेसिवनेस नहीं। अब अपने हितों को लेकर अगर हम लोग अग्रेसिव होते हैं कि हम पर अटैक करते हैं तो वो अग्रेसिवनेस नहीं, वो सेल्फ डिफेंस है। अंतर हो जाता है आक्रामक और सेल्फ डिफेंस में। ठीक है दोस्तों, तो ये लेक्चर आज यहीं रखते हैं और बताइएगा ज़रूर। बाकी आपको पीपीटी मिल जाएगी और हमारे जो कोर्स हमारे चलते हैं उन पर आप ज्वाइन कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।